चलिए, स्वागत है सभी बच्चों का इस महाकुंभ में, एक तरह से कहिए। क्यों? क्योंकि ncert के आधार पर मेरे द्वारा तैयार किया गया सौ महत्वपूर्ण प्रश्न अलग अलग विषयों के। बच्चे, ये टेस्ट अपने आप में एक मील का पत्थर साबित होगा आप बच्चों के लिए। जो बच्चे इस टेस्ट में भाग नहीं ले रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि निश्चित रूप से इस टेस्ट को पहले मारिए और then after इसका डिस्कशन कंप्लीट देखिए। यकीन मानिए ये टेस्ट आपके एग्जाम में आपकी सफलता को निश्चित रूप से सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। बच्चे, science and tech के अलग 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 विषयों के कुल मिलाकर के सौ प्रश्न मैं लेके आया हूं और सब डिफरेंट प्रश्न हैं बच्चे, सब ncert आधारित हैं। जो आपका एग्जाम्पलर और जो आपका ncert जो बुक्स है उस पर आधारित सौ प्रश्न मैंने लिए हैं और कंप्यूटर के भी प्रश्न मैंने ncert से लेने का प्रयास किया है। कंप्यूटर का जो ncert की बुक आती है उससे मैंने लिया है। तो बच्चे, मैं प्रयास करूंगा कि आप सभी बच्चे इसमें शामिल हों, इस महाकुंभ को सफल बनाएं और आप बच्चों के ही विशेष कहने पर मैंने ये टेस्ट शुरू किया है। चलिए, हम ज़्यादा बात ना करके सीधे इस टेस्ट पर आते हैं। देखिए, वीकली टेस्ट एवरी फ्राइडे। इस बार थोड़ा सा टाइमिंग में कुछ प्रॉब्लम हुआ है, इसलिए ये लाइव डिस्कशन होगा। आज केवल रिकॉर्डेड आप इसको सुनिए, अच्छे से नोट डाउन कीजिए, लेकिन अगले टेस्ट से इसका टाइमिंग जो है एकदम फिक्स कर दिया है मैंने और लाइव डिस्कशन ही मैं करवाऊंगा। बच्चे, चलते हैं इस टेस्ट पर। Science and tech fully based on N C E R T pattern, live discussion, hundred questions बच्चे। तो ये आपने अभी तक अगर rukmini prakashan का ऐप नहीं डाउनलोड किया होगा तो डाउनलोड कर लीजिए आप इससे, जो रुक्मिणी एग्जाम प्रिपरेशन ऐप है वहां से। और आप ये, ठीक है, पांच रुपए पर वीक ये टेस्ट चलता है बेटा, तो उसको भी परचेज कर लीजिए। बच्चे, पहले ही टेस्ट से आप इसमें शामिल होइए। मैं यकीन दिलाता हूं कि देखिएगा हूबहू इसी तरह के प्रश्न आपके जितने भी आगामी एग्जामिनेशन है, जो भी एग्जामिनेशन है, चाहे वो भारत के किसी भी कोने का एग्जामिनेशन है, उसी आ, इसी पैटर्न पर आपको क्वेश्चन रहेंगे। ये बाइलिंगुअल टेस्ट होगा, तो बच्चे बहुत महत्वपूर्ण है आपको जानना ये। चलिए आगे बढ़ते हैं, पहला क्वेश्चन लेते हैं। ये देखिए कितना मस्त क्वेश्चन है। कह रहा कैश मेमोरी कहाँ स्थित होता है? Where is the cache memory located? अच्छा क्वेश्चन है बेटा।
कैचे मेमोरी होता क्या है पहले ये जान लेते हैं। कैचे मेमोरी सबसे पहले सी पी यू में स्थित होता है। यह एक पूरक मेमोरी सिस्टम है जो कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसर द्वारा त्वरित प्रोसेसिंग के लिए ठीक अक्सर उपयोग किया जाता है। तो बच्चे ये तो पहले आप इसका आंसर क्लियर कर लीजिए कि ये जो कैचे मेमोरी है वह सी पी यू में स्थित होता है और यह सबसे फास्टेस्ट मेमोरी है। बच्चे कैश मेमोरी एकदम ध्यान में रखिएगा, कैश मेमोरी ये क्या है? तो भाई साहब ये फास्टेस्ट मेमोरी है। कैश मेमोरी क्या है? फास्टेस्ट मेमोरी है, एकदम ध्यान में रखिएगा, फास्टेस्ट मेमोरी होता है। चलिए अच्छी बात है। अब और भी थोड़ी सी बातें देख लेते हैं बच्चे। मैंने कहा कि यह पूरक मेमोरी है, सेकेंडरी मेमोरी है। बच्चे आपको पता है सी पी यू, सी पी यू ठीक है, और आपको मेन मेमोरी के बीच जो ठीक है, मेन मेमोरी के बीच जो ठीक है आपको लिंकेज का काम करता है। ये देखिए ये आपका सी पी यू हो गया और ये आपका क्या हुआ, मेन मेमोरी हो गया। ये पहले कैचे मेमोरी ले लीजिए बच्चे, कैचे मेमोरी, और फिर जाकर के मेन मेमोरी है, मेन मेमोरी है। तो यहाँ जो है ठीक है आपको मेन मेमोरी है, तो इसके बीच जो लिंक का काम कर किया वो कौन काम किया, तो बेटा आपको कैचे मेमोरी काम करता है। ध्यान में रखिएगा, कैचे मेमोरी काम करता है। यह प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी की तुलना में बहुत तेज होता है। मैंने कह दिया है कि इसे सी पी यू या प्राथमिक मेमोरी की तुलना में अधिक तेजी से एक्सेस किया जा सकता है। बच्चे यह क्या होता है, इसको इसको एसेस कर सकते हैं, आपको इसको एसेस एसेस ठीक है काफी तीव्र गति से किया जा सकता है, काफी तीव्र गति से कर सकते हैं, तीव्र गति से किया जा सकता है, गति से कर सकते हैं, एकदम ध्यान में रखिएगा, कर सकते हैं। यानी ये आपको एक्सेस इसको क्या करेंगे, काफी फास्टेस्ट होता है बच्चे। कैच मेमोरी रैम के तरह अस्थायी उपयोग के लिए डाटा संग्रहित करता है। बच्चा एकदम ध्यान में रखिएगा, कैच मेमोरी रैम के तरह ही, ये देखिए रैम जो है रैम के तरह ही अस्थायी डाटा क्या करेगा, कलेक्ट करेगा। तो कैचे मेमोरी, कैचे मेमोरी बच्चे कैचे मेमोरी जो है वह क्या करेगा, तो ठीक है टेम्पररी मेमोरी को कलेक्ट करता है, टेम्पोररी ठीक है मेमोरी मेमोरी को क्या करेगा, कलेक्ट करता है, टेम्पोररी मेमोरी या डाटा को कलेक्ट करता है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, डाटा को कलेक्ट करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। यहाँ देखिए सी पी यू का मतलब क्या होता है, सी पी यू का मतलब होता है बेटा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, और रैम तो आपको पता ही है, रैम और रोम आप बच्चे सभी को पता होगा। रैम का मतलब होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, और यह वोलाटाइल मेमोरी है बेटा, रैंडम एक्सेस मेमोरी, और रैंडम एक्सेस मेमोरी है ये, और ये क्या है, मैंने कहा वोलाटाइल मेमोरी। बच्चे जैसे ही सिस्टम बंद कर देंगे, ये कौन सा मेमोरी है, तो वोलाटाइल मेमोरी है, एकदम ध्यान में रखिएगा, वोलाटाइल मेमोरी है, वोलाटाइल मेमोरी होता है। और एकदम ध्यान में रखिएगा कि आपको रोम जो है, रोम आर ओ एम रोम जो है यह क्या होता है, तो नॉन वोलाटाइल मेमोरी होता है, नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है। एकदम ध्यान में रखिएगा, यह अवाष्पशील मेमोरी होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, where is the cache memory located, तो सी पी यू में। बच्चे एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब हुई थी? देखिए लाजवाब प्रश्न है। मैं आपको बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक के साथ साथ आपको एकदम ऊपर लेवल तक ले जाऊंगा बच्चे, इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि इस टेस्ट में निश्चित रूप से भाग आप लीजिए। देखिए भारत में इंटरनेट की शुरुआत कहते कब हुई थी, तो पहले तो इस क्वेश्चन का आंसर जानते हैं। ध्यान में रखिएगा, भारत में इंटरनेट पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त आपको उन्नीस सौ पंचानवे में लाया गया। देखिए कहाँ का है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे एकदम नोट डाउन कर लीजिए बेटा। भारत में इंटरनेट, भारत में इंटरनेट कब आया, तो भाई साहब इंटरनेट आ गया, इंटरनेट आ गया भारत में। इंटरनेट पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को लाया गया, उन्नीस सौ पंचानवे को लाया गया, एकदम याद रखिए इसको, लाया गया बेटा। When was internet started in India, एकदम ध्यान में रखिएगा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को भारत में इंटरनेट आया। अब आपको इंटरनेट है क्या, तो इंफॉर्मेशन का हाईवे है। मैं बार बार आपको बोल रहा हूं, हर बच्चे अभी जानते होंगे कि इंटरनेट क्या है। तो इंटरनेट जो है वह है आपको, ठीक है, इंटरनेट जो है वह है आपका हाईवे ऑफ इंफॉर्मेशन। एकदम ध्यान में रखिए बच्चे, हाईवे ऑफ इंफॉर्मेशन है बच्चे, ध्यान में रखना है। और आप सभी बच्चों को पता होगा कि इनिशियल स्टेज में इंटरनेट के जन्मदाता की बात अगर करेंगे, इंटरनेट का जन्मदाता, फादर ऑफ इंटरनेट, जन्मदाता, ठीक है, जन्मदाता कौन है, तो इंटरनेट का जन्मदाता है, ध्यान में रखिएगा, बार बार आपको आएगा, विंट सर्फ, विंट सर्फ को कहा जाता है, विंट सर्फ। लेकिन पहला इंटरनेट किसने प्रारंभ किया था बेटा, तो एकदम ध्यान में रखिएगा, पहला इंटरनेट का प्रारंभ किया था, ठीक है, आपको अर्पानेट, याद रखिए पहला इंटरनेट कौन था, तो पहला इंटरनेट, ठीक है, इंटरनेट था अर्पानेट। क्या था बेटा, अर्पानेट, ए आर पी ए, ये डिफेंस विभाग के लिए, ठीक है, यू एस ए के डिफेंस विभाग के लिए बनाया गया था। किसके लिए बनाया गया था, तो यू एस ए के डिफेंस विभाग के लिए यह बनाया गया था, डिफेंस, ठीक है, विभाग के लिए यह बनाया गया था। और ठीक है, इसको अर्पानेट कहा गया बच्चे, और इसका निर्माण किया था लिकलाइडर ने, लिकलाइडर ने इसका निर्माण किया था। तो बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा लिकलाइडर। तो अब एक तरफ से बात कीजिए बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये क्वेश्चन, क्यों कि भारत में इंटरनेट, ठीक है, कब लाया गया, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। इंटरनेट क्या है, तो हाईवे ऑफ इंफॉर्मेशन है। इंटरनेट का जन्मदाता वेंट सर्फ को कहा जाता है और पहला इंटरनेट जो है वह अर्पानेट है। बच्चे एकदम लाजवाब लाजवाब प्रश्न है इस सेशन में। चलिए, चुंबकीय डिस्क की शक्ति निर्भर करती है। देखिए आपको पता होगा कि हम लोग यूज जो करते हैं, the power of magnetic disc depends on. बच्चे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यानी पावर, यानी आप आपने जो मैग्नेटिक डिस्क यूज करना है, ये देखिए इस तरह का होता है मैग्नेटिक डिस्क बेटा, ठीक है, चाहे वो कंपैक्ट डिस्क हो चाहे आपका क्या हो, तो आपका सी डी हो, डी वी डी हो, ये सब क्या है, तो those are known as magnetic disc. ध्यान दीजिए बच्चे, मैग्नेटिक डिस्क ये आपको होता है। और मैग्नेटिक डिस्क में क्या होता है, सबसे पहले तो ट्रैक ट्रैक होते हैं बच्चे। मैग्नेटिक डिस्क मैंने क्या कहा बेटा, एकदम ध्यान में रखिएगा, मैं what is magnetic disc, तो मैग्नेटिक डिस्क जो है सबसे इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, तो आपको आ, आपको ये है स्टोरेज, ठीक है, स्टोरेज डिवाइस है बेटा, स्टोरेज डिवाइस है, एकदम ध्यान में रखिएगा। कौन सा डिवाइस है, स्टोरेज डिवाइस है। और ये एक तरह से एक तरह से यह क्या है, सी डी डी वी डी ही है बच्चे, और यह मेमोरी डिवाइस है। ये क्या है, स्टोरेज मेमोरी डिवाइस है। और बेटा ये किस पर किस पर निर्भर करता है, तो पहले तो यह निर्भर करेगा भुजाओं की संख्या पर, दूसरा निर्भर करेगा रिकॉर्डिंग, ठीक है, घनत्व पर, और तीसरा निर्भर करेगा पथ की संख्या पर। देखिए, ठीक है, रिकॉर्डिंग घनत्व, भुजाओं की संख्या और ट्रैक या पथों की संख्या, यानी एवरीथिंग पर यह निर्भर करता है। तो याद रखिए बच्चे, बेटे क्या मैं कह रहा हूं कि सी डी, अब थोड़ा सा और स्पष्ट करें, सी डी, डी वी डी, ठीक है, या जो भी मैग्नेटिक डिस्क आप यूज कर रहे हैं सब किस पर निर्भर करता है, तो एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा, ठीक है, ये सब निर्भर करेगा इसका जो इंफॉर्मेशन है या ये जो इसका, ठीक है, क्या कह रहे हैं, शक्ति, the power of the power of, ठीक है, power of magnetic disc depend on, बच्चे एकदम ध्यान में रखिएगा, मैग्नेटिक डिस्क, ठीक है, depends on, disc depends on, किस पर निर्भर करेगा बेटा, डिपेंड्स ऑन, तो ये निर्भर करेगा, सबसे पहले निर्भर करेगा नंबर ऑफ साइट्स पर, कितना इसमें, ठीक है, आपको साइट्स है या भुजाओं की संख्या है। दूसरा निर्भर करेगा नंबर ऑफ साइट्स पर निर्भर करेगा। दूसरा निर्भर करेगा किस पर बेटा, तो दूसरा निर्भर करेगा रिकॉर्डिंग घनत्व पर, एकदम याद रखिए, यानी ठीक है डेंसिटी, रिकॉर्डिंग डेंसिटी पर निर्भर करेगा, रिकॉर्डिंग डेंसिटी पर यह निर्भर करेगा, एकदम याद रखना है। और तीसरा निर्भर करेगा नंबर ऑफ ट्रैक्स पर, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, नंबर ऑफ ट्रैक्स, याद रखना बेटा, नंबर ऑफ ट्रैक्स पर निर्भर करेगा। तो एकदम नोट डाउन कर लीजिए इसको, number of sites, recording density, number of tracks. बच्चे आंसर हो जाएगा ए, बी और सी, तीनों आपको निर्भर करेगा चुंबकीय डिस्क। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये भी क्वेश्चन लाजवाब है बच्चे, एकदम ध्यान में रखना है इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर निम्नलिखित में से वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में विकसित सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर कौन था? ठीक है बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following is the first super computer developed in the year nineteen seventy six? ध्यान में रखिए बेटा, आपको पता होगा कि एक वैज्ञानिक थे, नाम था उनका सेमन क्रे, और क्रे नामक कंप्यूटर कंपनी द्वारा आपको पहला सुपर कंप्यूटर क्रे वन का विकास किया गया था, याद रखना बच्चे। तो अब देखिए सुपर कंप्यूटर आपको पता है होगा बच्चे, सुपर कंप्यूटर ये क्या है, तो इसकी क्षमता बहुत अधिक होती है। याद रखना बच्चे, बार बार आपको क्वेश्चन पूछेगा कि सुपर कंप्यूटर की क्षमता क्या होती है, तो ये बहुत अधिक होता है, यानी काफी अधिक इसकी क्षमता होगी। और इसकी क्षमता को मेजर कैसे करते हैं बच्चे, इसका जो इसका जो मेमोरी मेमोरी होता है, मेमोरी कैपेसिटी, वो किसमें मेजर करते हैं? तो मेमोरी कैपेसिटी तो इसका आजकल तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है बेटा, ठीक है। आजकल पेंटा फ्लॉप्स, याद रखिए, पेटा फ्लॉप्स, पेटा फ्लॉप्स में मेजर्ड हम लोग करते हैं बेटा, पेटा फ्लॉप्स। अब ये फ्लॉप्स क्या है? तो फ्लॉप्स बेटा याद रखना है आपको, floating operations per second, floating operations per second, floating, ठीक है, फ्लोटिंग ऑपरेशंस पर सेकेंड होता है बेटा। तो इसमें मेजर्ड किया जाता है, ऑपरेटिंग पर सेकेंड होता है, और इसी में हम आपको मेजर्ड करते हैं किसको, तो सुपर कंप्यूटर के कैपेसिटी को, क्षमता को मेजर करेंगे। अब यहां थोड़ी सी बातें जान लीजिए बच्चे, सबसे पहले सुपर कंप्यूटर का विकास किसने किया था? तो ठीक है, सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर का विकास, सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर का विकास किया, सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर का विकास किसने किया, कंप्यूटर का विकास किया, एकदम याद रखिएगा सेमोन क्रे ने। विकास सेमोन क्रे ने किया, सेमोन क्रे नामक वैज्ञानिक ने किया था। ध्यान में रखना बेटा, किसने किया? तो सेमोन क्रे नामक वैज्ञानिक ने किया था। किसका विकास? तो सुपर कंप्यूटर का विकास किया था बच्चे। ये देखिए पहला सुपर कंप्यूटर क्रे वन, याद रखना है कौन सी, तो क्रे वन, क्रे वन है, और यह क्रे नामक कंपनी के द्वारा किया गया था। तो प्रथम सुपर कंप्यूटर, प्रथम सुपर कंप्यूटर ध्यान में रखिए बेटा, प्रथम सुपर कंप्यूटर पूरे विश्व की बात मैं कह रहा हूं। तो ये हो गया कौन? तो बच्चे प्रथम सुपर कंप्यूटर हो गया आपको, ठीक है, क्रे वन, एकदम ध्यान में रखिएगा क्रे वन। और ठीक है, भारत की बात अगर करेंगे तो भारत का सुपर कंप्यूटर कौन? भारत का प्रथम सुपर कंप्यूटर, प्रथम सुपर कंप्यूटर परम एट थाउजेंड है बेटा सुपर कंप्यूटर। ये कौन है? तो एकदम ध्यान में रखिएगा, ये आपको है, ठीक है, परम, परम, ठीक है, परम एट थाउजेंड बच्चे, परम एट थाउजेंड, एकदम ध्यान में रखिएगा, परम एट थाउजेंड। अब वर्तमान में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? और परम एट थाउजेंड, थोड़ी सी बातें देख लीजिए, परम एट थाउजेंड जो है इसका विकास किसने किया था? तो बच्चे परम एट थाउजेंड याद रखिएगा, ये भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है, फर्स्ट सुपर कंप्यूटर है, फर्स्ट सुपर कंप्यूटर है। और ठीक है, ये ध्यान में रखिए, दो बातें यहां पर आपको याद रखनी चाहिए। प्रथम सुपर कंप्यूटर है और इसका विकास किया था सीडेक पुणे ने, सीडेक पुणे ने किया था बेटा, सीडेक पुणे ने किया था, एक बात। दूसरी बात क्या कि यह कब विकसित किया गया था? तो ध्यान में रखिएगा, इसका विकास उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइंटी वन में किया गया था, नाइनटीन नाइंटी वन में किया गया था, ध्यान में रखिए बेटा, नाइनटीन नाइंटी वन में किया गया था। और अभी अभी अगर बात करें हम, ठीक है, इक्यानवे, इक्यानवे में विकसित किया गया था। बच्चे अगर हम थोड़ी सी बातें और आपको करें तो बच्चे ठीक है, वर्तमान में सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? वर्तमान में ठीक है आपको सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है वर्तमान में? तो सबसे तेज सुपर कंप्यूटर वर्तमान में आपको ध्यान में रखना है कि ये है, ठीक है, ये है आ, आप सबको पता होगा फ्रंटियर है। वर्तमान में कौन है? फ्रंटियर। बच्चे फ्रंटियर, ये यू एस ए का सुपर कंप्यूटर है फ्रंटियर। इससे पहले था फुगाकू, फुगाकू इससे पहले था बेटा फुगाकू, वर्तमान में दूसरे नंबर पर आ गया। और उसके बाद भी बहुत सारे हैं, ठीक है, त्यानहे, ठीक है, त्यानहे है जो चाइना का सुपर कंप्यूटर है। तो ये पहला सुपर कंप्यूटर वर्तमान में कौन है? यू एस ए का, आपको फ्रंटियर है। दूसरे नंबर पर फुगाकू ले लीजिए जापान का, ये जापान का है बच्चे। और अगर बात करें वर्तमान में भारत का सुपर कंप्यूटर, वर्तमान में भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, वर्तमान में भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बेटा, सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन है? सबसे तेज सुपर कंप्यूटर ये क्या है बेटे? तो ये आपको पता होगा कि सिद्धि, सिद्धि, सिद्धि ए आई, ठीक है, ए आई है, परम सिद्धि ए आई बोलिए या सिद्धि ए आई बोलते हैं बेटा। तो ये ध्यान में रखिए, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। चलिए फिर से क्वेश्चन को रिपीट करते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में विकसित प्रथम सुपर कंप्यूटर कौन था? तो क्रे वन था बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां देख लीजिए, बहुत सारी बातें मैंने आपको बताई, आपको ध्यान में रखना है बच्चे। मैं बार बार बोल रहा हूं कि इस ये जो आपका सेशन में चला रहा हूं, इसका उद्देश्य है आप science में इतने मजबूत बन जाएं कि भारत के किसी भी क्षेत्र में कोई भी एग्जाम आपका हो, आप मैक्सिमम स्कोरिंग वहां कर पाए। चलिए बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ते बेटा। विश्व का सबसे पुराना वेब ब्राउजर कौन है? देखिए लाजवाब लाजवाब प्रश्न बेटा, वह सबसे पुराना वेब ब्राउजर कौन है? तो बच्चे बटे एकदम ध्यान में रखना है कि विश्व का पहला, ठीक है, वेब ब्राउजर, प्रथम वेब ब्राउजर वो कौन होगा? तो बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा कि विश्व का पहला web browser world wide web है, वर्ल्ड वाइड वेब है, एकदम ध्यान में रखिएगा, विश्व का पहला, ठीक है, आपको वेब ब्राउजर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, बार बार ये पूछा जाता है। तो विश्व का पहला, याद रखिए, विश्व का पहला वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर है क्या? तो वेब ब्राउजर है, एकदम ध्यान में रखना है, वेब ब्राउजर आपको डब्ल्यू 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 है, वर्ल्ड वाइड वेब है, वर्ल्ड वाइड वेब है, एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा। बार बार ये आपको क्वेश्चन पूछता है कि देखिए वर्ल्ड वाइड वेब का निर्माण किसने किया था? तो टिम बर्नर्स ली ने बेटा, टिम बर्नर्स ली था, ध्यान में रखिएगा, टिम बर्नर्स ली नामक वैज्ञानिक ने इसका निर्माण किया था। चलिए बच्चे अच्छी बात है, यहां देखिए तो पहला वेब ब्राउजर कौन हो गया? तो आपको एकदम ध्यान में रखना है कि वर्ल्ड वाइड वेब हो गया। तो डब्ल्यू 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 का विकास कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यानवे में, नाइनटीन नाइंटी वन में इसका विकास किया गया। इसके बाद बहुत सारे वेब ब्राउजर आए। मोजाइक उन्नीस सौ तिरानवे में आया बेटा, मोजाइक उन्नीस सौ तिरानवे आया, ध्यान में रखिएगा।
M O S A I C Mosaic उन्नीस सौ तिरानवे में विकसित किया गया, एकदम याद रखिएगा। दूसरा वेब ब्राउजर कौन है? तो मोज़ाइक है। इसके बाद ओपेरा आया बेटा दो हज़ार में, ओपेरा ध्यान दीजिए, देखिए सब आपके ऑप्शंस में है। ओपेरा, ठीक है, दो हज़ार में विकसित किया गया। और अंत में नेटस्केप जो है, नेटस्केप जो है ये बेटा दो हज़ार सात में विकसित किया गया। तो ये ध्यान में रखिएगा, आपको बार बार क्वेश्चन पूछेगा कि प्रथम, ठीक है, वेब ब्राउजर क्या है, which is the oldest web browser in the world, तो वर्ल्ड वाइड वेब है, वर्ल्ड वाइड वेब है, ध्यान में रखिए बेटा। आगे बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है डायल अप कनेक्शन में डाटा स्थानांतरण की अधिकतम गति कितनी होती है। डायल अप कर रहे हैं, डायल अप कनेक्शन में आपको पता होगा कि डायल अप, ये देखिए डायल अप, ठीक है, डायल अप आपको कनेक्शन कह रहे हैं बेटा, और इसमें कितना स्पीड होगा किसका, तो बच्चे ठीक है डाटा का transfer of data, speed of transfer of data कितना होगा, तो speed of transfer of data, ध्यान दीजिए बेटा इस पर, ट्रांसफर ऑफ डाटा यानी डाटा जो आप ठीक है किस गति से डायल अप कनेक्शन में आप ट्रांसफर कर सकते हैं, तो छप्पन के बी पी एस, ध्यान दीजिए बच्चे छप्पन के बी पी एस, ठीक है। डायल अप सर्विस धीमी इंटरनेट सेवा प्रदान करता है, तो छप्पन के बी पी एस बच्चे, छप्पन के बी पी एस होता है, छप्पन के बी पी एस होता है, याद रखना है। Kilobytes per second, kilobytes per second, कितना किलोबाइट्स पर सेकेंड, तो छप्पन किलोबाइट्स पर सेकेंड होता है। और ये ध्यान में रखिएगा कि मैंने कहा कि डायल अप कनेक्शन जो है, डायल अप, ठीक है, डायल अप कनेक्शन ये क्या करता है, <coughs> डायल अप कनेक्शन आपको धीमी इंटरनेट सेवा प्रदान करता है, धीमी इंटरनेट सेवा प्रदान करता है, एकदम याद रखिएगा, इंटरनेट सेवा प्रदान करता है, एकदम याद रखना बेटा, सेवा प्रदान करता है, याद रखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। बार बार क्वेश्चन पूछेगा कि आपको डायल अप जो है वो किस प्रकार का इंटरनेट सेवा प्रदान करेगा, तो यह धीमी इंटरनेट सेवा प्रदान करता है, ध्यान में रखिए बच्चे, ठीक है। और ये किस प्रकार एस्टैब्लिश किया जाता है, तो यह मोडेम, देखिएगा पहले हम लोग क्या लगाते थे, मोडेम के द्वारा हम लोग ट्रांसफर करते थे, तो यह यह ठीक है, यह आपको कनेक्शन मोडेम के द्वारा सिस्टम को प्रोवाइड किया जाता है। यह कनेक्शन मोडेम, मोडेम बच्चे, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर के द्वारा सिस्टम को प्रदान किया जाता है, द्वारा सिस्टम को प्रोवाइड किया जाता है, सिस्टम को प्रोवाइड करते हैं, को प्रोवाइड करते हैं, एकदम ध्यान में रखिएगा, प्रोवाइड करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार यहां पर क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितने अक्षर की होते हैं बेटा? फिर से पिछला क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं। यहां देखिए मैंने कहा कि what is the maximum data transfer speed of dial up connection, तो छप्पन के बी पी एस, छप्पन के बी पी एस। चलिए अच्छी बात है। कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितने अक्षर की होते हैं बच्चे, कितने अक्षर की होते हैं? यहां देखिए कंप्यूटर के कीबोर्ड में बच्चे, कीबोर्ड कीबोर्ड याद रखना बेटे, ये देखिए कीबोर्ड, जब भी चर्चा करेंगे कीबोर्ड का तो आपको पता है कि ठीक है कीबोर्ड जो है ठीक उसी प्रकार से काम करता है जिस प्रकार प्रिंटर, प्रिंटर में देखिएगा जिस प्रकार आपको पहले हम लोग यूज करते थे टाइपराइटर, टाइपराइटर का जो कीबोर्ड होता है ठीक इसी प्रकार का कीबोर्ड होता है। कीबोर्ड में सामान्यतः एक सौ एक की होते हैं बच्चे। कुल कुल कितने होंगे? तो कीबोर्ड में कुल में कुल कुल की की बात कर रहा हूं मैं, टोटल की, कुल की, ठीक है, कुल की कितने होते हैं बच्चे? एक सौ एक। एकदम ध्यान में रखिएगा, कुल की एक सौ एक होगा। और ये की जो है मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं, अल्फा न्यूमेरिक, फंक्शन की और स्पेशल की। या की कितने प्रकार के? तो बेटा की जो होता है की मुख्य रूप से तीन प्रकार के, की तीन प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन बेटा? तो एकदम याद रखना होते हैं। पहला हो गया ठीक है अल्फा न्यूमेरिक, अल्फा न्यूमेरिक होता है, अल्फा न्यूमेरिक होता है। दूसरा क्या होगा? तो आपको फंक्शन की हो गया, फंक्शन क्या अल्फा न्यूमेरिक की हो गया, दूसरा हो गया फंक्शन की हो गया, और तीसरा जो होता है वो स्पेशल की होता है। कौन होता है? स्पेशल की होता है, स्पेशल की होता है बेटा, स्पेशल की होगा। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशल की होता है। अब बात यहां यह आती है कि अल्फा न्यूमेरिक की, ध्यान दीजिए बेटा, अल्फा न्यूमेरिक की की बात अगर करेंगे तो यहां हमको क्वेश्चन में पूछा जा रहा है अल्फा न्यूमेरिक की की बात नहीं कर रहा है, ये पूछ रहा है कि आपका जो कीबोर्ड, कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितने अक्षर की, अक्षर की देखिए कीबोर्ड में ठीक है how many alphabets की होता है, तो अल्फाबेट्स की कितने होंगे? तो छब्बीस होगा। कितने होंगे? छब्बीस होते हैं बेटा, एकदम ध्यान में रखिएगा, छब्बीस होते हैं। कुल मिलाकर के टोटल की कितने होते हैं बच्चे? एक सौ एक होते हैं। उसके बाद आपको जो अल्फाबेट की होता है वह कितना होगा? तो कुल मिलाकर के छब्बीस अल्फाबेट की होते हैं, याद रखना है। चलिए बच्चे, और कितने प्रकार के की होते हैं? तो मुख्य रूप से तीन प्रकार के, पहला अल्फा न्यूमेरिक, दूसरा फंक्शन, तीसरा स्पेशल की। चलिए आगे बढ़ते बेटा, यहां देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर की पहचान कीजिए। बच्चे proxy server T C P I P address उपलब्ध कराता है, एकदम सही है बेटा, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि कोई भी इंटरनेट का कनेक्शन अगर आप लेते हैं तो क्या होगा, तो ठीक इंटरनेट कनेक्शन में जो आपका इंटरनेट कनेक्शन में याद रखिएगा, इंटरनेट कनेक्शन में क्या होता है, इंटरनेट कनेक्शन में क्या होगा, तो आपको, ठीक है, आपको एक निश्चित, ठीक है, एक निश्चित, ठीक है, आपको प्रोटोकॉल से वो लैस होता है जिसको हम बोलते हैं टी सी पी I P, यानी ट्रांसफर कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल से वो क्या होता है, आपको एस्टैब्लिश किया जाता है। ध्यान में रखिए बेटे, टी सी पी I P से वो क्या होता है, एस्टैब्लिश किया जाता है, यानी इंटरनेट कनेक्शन बिना टी सी पी I P के संभव नहीं है। तो कोई भी प्रॉक्सी सर्वर में T C P I P, T C P I P transfer control protocol और I P address उपलब्ध कराता है, एकदम सही है। प्रॉक्सी सर्वर क्लाइंट से प्राप्त अनुरोधों को अन्य सर्वरों को, बेटा ये नहीं करेगा, अन्य सर्वरों को वह अग्रसारित नहीं करता है। प्रॉक्सी सर्वर में वो क्या होता है कि वहीं पर उसको क्या करेगा, वह फायरवॉल के द्वारा उसको रोक देता है। बच्चे टी सी पी I P किसी, याद रखिए टी सी पी I P किसी अन्य सर्वर को, किसी अन्य सर्वर को, ठीक है, अन्य सर्वर को, ठीक है, सर्वर को क्या करेगा, ठीक है, अटैच नहीं करता है, अटैच अपने से नहीं करता है, अपने से नहीं करता है बच्चे, ये रोकेगा किसके द्वारा, तो नहीं करता है, या फायरवॉल के द्वारा रोकता है बच्चे इसको, किसको है, किसके द्वारा, या फायरवॉल के द्वारा, याद रखिएगा फायरवॉल के द्वारा रोकता है, फायरवॉल के द्वारा रोकने का प्रयास करता है, द्वारा रोकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं आपके लिए। तो बच्चे यहां देखिए, पहला ऑप्शन तो सही है, लेकिन दूसरा आपको क्या हुआ, गलत हो गया। तो केवल एक सही है, केवल एक सही है, एकदम ध्यान में रखिएगा। केवल क्या हुआ यहां पर, ओनली वन, ठीक है, वन आपको जो आ, कथन है, स्टेटमेंट है, वो सही है। चलिए बेटा आगे देखते हैं। किसी नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता क्या कहलाता है? देखिए अच्छा क्वेश्चन है बेटा, किसी नेटवर्क पर कंप्यूटर का पता, कि नेटवर्क का पता क्या कहलाएगा? तो ये देखिए अभी तुरंत मैंने आपको कहा था थोड़ी देर पहले कि बेटा ठीक है, I P address, I P address जो है किसी सिस्टम पर उसके कंप्लीट इंफॉर्मेशन को बताता है बच्चे कि कहां से सिस्टम आया है, ठीक है, कहां से सर्वर कनेक्ट हुआ है, क्या हुआ है, ये सब बताया जाता है। ये देखिए, ठीक है, आपको क्या मैं कह रहा हूं बच्चे, ठीक है, नेट कंप्यूटर का पता याद रखिएगा, कंप्यूटर का पता एकदम ध्यान में रखना है बेटा, बार बार क्वेश्चन पूछेगा। कंप्यूटर का पता, पता यानी आपको हो गया I P address, I P address हो गया, एकदम ध्यान में रखिएगा, I P address हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कंप्यूटर का पता मतलब I P address. अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि I P address किसके द्वारा बना होता है, तो बेटा I P address binary संख्या द्वारा या बाइनरी संख्या द्वारा बना होता है और कुल बत्तीस बिट का होता है। ध्यान में रखिए बेटा, ठीक है, I P address जो होता है, I P address यह आधारित है, I P address आधारित है, किस पर आधारित है, तो आप I P address आधारित है, ध्यान में रखिए बेटा, आधारित है, किस पर आधारित है भाई जी, तो ये आधारित है आपको किस पर, तो याद रखिए बाइनरी नंबर पर आधारित है, बाइनरी नंबर पर आधारित है, किस पर आधारित है, तो बाइनरी नंबर पर। और यह ध्यान में रखिएगा, यह यह आपको बत्तीस बिट का होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, बत्तीस बिट का होता है। यानी how many bits, तो अगर पूछेगा कि how many bits of any I P address, तो आपको याद रखना है बत्तीस बिट का होगा, बत्तीस बिट का होगा। तो the address of a computer on network is I P address. बेटा यू आर एल क्या है? तो ये यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर है, U R L uniform resource locator है बच्चे, यानी आप किस लोकेशन से आप क्या कर रहे हैं, अटैच हो रहे हैं, तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर के द्वारा वो पता चलता है बेटा। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर हो गया। अब यहां पर दो तीन बातें और जाननी चाहिए। नेटवर्क में जुड़े प्रत्येक डिवाइस का ठीक अपना I P address अलग अलग होता है बेटा, ध्यान में रखिएगा। किसी भी नेटवर्क का क्या होगा, अपना I P address अलग अलग होगा। तो बच्चे आपको पता होगा कि कोई भी आप यू आर एल देखिएगा, कोई भी यू आर एल, ठीक है, यू आर एल क्या होता है, तो देखिएगा कोई भी आप यदि जैसे ही I P address, complete I P address डालिएगा तो वहां पर देखिएगा कि उसी पूरे कंप्लीट I P address को हम लोग क्या कहते हैं, यू आर एल कहते हैं। बच्चे देखिएगा आप लिखते हैं कैसे, एच टी टी पी, आज देखिएगा खोल करके, ये देखिए ऐसे ऐसे स्लैश स्लैश करते हैं, उसके बाद क्या होता है तो डब्ल्यू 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 कुछ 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 जो भी है इन्फॉर्मेशन वो, जैसे rukmini prakashan, यहाँ देखिए लिखा हुआ W W dot Rukmini Prakashan dot com, इससे पहले एच टी टी पी लगाते हैं, तो ये कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन होता है वह क्या कहलाता है, तो यू आर एल कहलाता है। तो ये ध्यान में आपको रखनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। एक गीगाबाइट में, ठीक है, डैश मेगाबाइट होता है। तो अच्छा क्वेश्चन है, एक गीगाबाइट। बच्चे आपको पता है कि एक, ध्यान दीजिएगा बच्चे, एक एक बाइट बराबर क्या होगा, तो आठ बिट होगा। एकदम याद रखिए बेटा, एक बाइट बराबर क्या होगा, तो आठ बिट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक, ठीक है, यहां देखिए एक किलोबाइट बराबर क्या होगा, तो बट्टे बेटे एक किलोबाइट बराबर दस सौ चौबीस बाइट होगा, दस सौ चौबीस बाइट होगा। फिर देखिए एक मेगाबाइट बराबर क्या होगा, तो दस सौ चौबीस किलोबाइट होगा, किलोबाइट होगा। अब देखिए एक, ठीक है, एक मेगा के बाद क्या होगा, आपको गीगा आ गया, तो एक गीगाबाइट बराबर क्या होगा, दस सौ चौबीस मेगाबाइट होगा, मेगाबाइट होगा। फिर देखिए दस सौ, आपको एक टेराबाइट बराबर क्या होगा, तो एक टेराबाइट, एक टेराबाइट बराबर क्या होगा, तो यहाँ ध्यान में रखना है एक टेराबाइट बराबर क्या होगा, तो दस सौ चौबीस गीगाबाइट होता है। और एक, ठीक है, एक टेराबाइट हो गया बेटा, तो एक पीटाबाइट बराबर क्या होगा, तो एक पेटाबाइट बराबर दस सौ चौबीस टेराबाइट होता है। तो यह ध्यान में रखिए, गीगाबाइट पूछा जा रहा है बेटा, दस सौ चौबीस तो होगा ये, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, क्या होगा दस सौ चौबीस, आपको दस सौ चौबीस आपका मेगाबाइट हो जाएगा, दस सौ चौबीस मेगाबाइट हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखनी चाहिए दस सौ चौबीस, यानी there are, ठीक है, One zero two four megabyte in a gigabyte. तो ये ध्यान में रखिए बच्चे, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा। यहाँ एक चीज और ध्यान में रखिएगा कि एक निबल बराबर क्या होता है, एक निबल बराबर होता है, आपको याद रखना, बार बार क्वेश्चन पूछेगा कि एक निबल बराबर क्या होगा, तो फोर बिट का होता है, फोर बिट होता है बेटा। और एक बिट बराबर क्या होता है, तो एक बिट जो है जनरली आपको जीरो वन होता है, यानी ये क्या होगा, बाइनरी संख्या है बेटे, जीरो वन जीरो वन, ये बाइनरी नंबर है बेटा। तो ध्यान में रखिएगा बिट किसका बना होता है, तो बाइनरी संख्या के द्वारा बने होते हैं। और गीगाबाइट, बाइट, ये सब क्या है, तो ये इंफॉर्मेशन जो आपको डाटा जो स्टोर्ड होगा उसको, उसका यूनिट है बच्चे, unit of data storage in, ठीक है, कंप्यूटर सिस्टम बच्चे बेटे, तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन गर्म रक्त प्राणी है? बच्चे अच्छा क्वेश्चन है, गर्म रक्त प्राणी है। यहां देखिए अच्छा क्वेश्चन है बेटा, कैसे पकड़ेंगे हम कि गर्म रक्त प्राणी कौन है? तो बच्चे सबसे पहले देखेंगे हम इसमें मछली। देखिए मछली पानी में रहता है, मछली पानी में, which of the following is a warm blooded animal, तो मछली पानी में रहता है तो ये अनियत ताप प्राणी है, अनियत ताप प्राणी है बच्चे, अनियत ताप, ठीक है, अनियत ताप प्राणी है, एकदम ध्यान में रखिएगा, प्राणी है मतलब ये क्या हुआ आपको कोल्ड ब्लडेड एनिमल होगा। फ्रॉग ये उभयचर है, आपको पता है, ठीक है, स्थल थल सब जगह रहता है, उभयचर है, तो ये प्रॉब्लम आपको हो जाएगा बच्चे, ये भी क्या है, अनियत ताप प्राणी है, ठीक है। फिर देखिए क्रोकोडाइल जल के अंदर रहता है, तो ये भी क्या होगा, अनियत ताप प्राणी है। लेकिन पिजन जो है वो क्या है आपका, तो नियत ताप प्राणी है। तो गर्म रक्त प्राणी कौन हो गया, तो यहाँ पर कबूतर हो गया। गर्म रक्त प्राणी कौन हो गया बेटा, एकदम याद रखना है, कबूतर होता है, याद रखिए। पक्षी वर्ग जो है वो नियत ताप प्राणी है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। पक्षी वर्ग जो है नियत ताप प्राणी यानी फिक्स्ड बॉडी टेम्परेचर एनिमल होगा या वार्म ब्लडेड एनिमल होगा। पक्षी जो भी पक्षी होगा बेटा वो क्या होगा, तो वार्म ब्लडेड एनिमल होता है, वार्म ब्लडेड एनिमल होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, वार्म ब्लडेड एनिमल होता है, ये याद रखनी चाहिए बेटा। अब देखिए पक्षी, पक्षी जो है आपको मैंने बार बार कहा है कि पक्षी ध्यान में रखिएगा, ये क्या है, तो यहां पर, ठीक है, यहां पर आपको याद रखना है कि हृदय, हृदय में कितने चैम्बर, पक्षी के हृदय में चैम्बर, तो हृदय में चैम्बर होगा यानी चैम्बर हो जाएगा कितना, तो ये देखिए यहां पर पक्षी में हृदय में चार चैम्बर होते हैं। कितने चैम्बर होते हैं, चार चैम्बर होते हैं। जबकि उभयचर में कितने होंगे, तो उभयचर में याद रखिए बेटा तीन होता है। सरीसृप में कितना होता है, तो तीन होता है। स्तनधारी में कितना होगा, तो आपको चार होता है। जब बेटा देखिए यहां पर, यहां पर थोड़ा सा देखिए क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल जो है ये अपवाद है, ध्यान दीजिए, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। आपको घड़ियाल या मगरमच्छ, मगरमच्छ मगरमच्छ आपको क्या है, तो बेटा मगरमच्छ जो है सरीसृप है, और सरीसृप में मैंने कहा तीन हृदय में चैम्बर होते हैं। सरीसृप, मगरमच्छ सरीसृप है, और इसमें इसमें ठीक है चार हृदय में चैम्बर होते हैं, जबकि सरीसृप में कितना होता है, तीन ही होता है। लेकिन यहां पर क्या होगा, मगरमच्छ अपवाद है, इसमें चार हृदय में चैम्बर होते हैं, चार हृदय में चैम्बर हैं। तो एकदम ध्यान में रखिए बेटा, चैम्बर होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार यहां से क्वेश्चन आपको पूछेगा कितने चैम्बर, तो चार चैम्बर होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। चल बेटा आगे देखते हैं। यहां देखिए निषेचित अंडा, ठीक है, अंडज युग्मनज में प्रत्यारोपित होता है, यानी the fertile fertilized egg gets implanted into the zygote. बच्चे दो बातें यहां पर ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले क्या बात होती है बच्चे, ठीक है, तीन चार बातें मैं आपको बता रहा हूं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले क्या होगा कि आपका निषेचन, निषेचन फर्टिलाइजेशन कहां होता है, तो निषेचन होता है, ये सब क्वेश्चन रेगुलर आपसे पूछेगा। निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन होता है कहां पर, तो बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा, यह होगा फैलोपियन ट्यूब में, फैलोपियन ट्यूब में। एकदम याद रखना, आपको बार बार यहां से क्वेश्चन पूछेगा कि कहां निषेचन होता है, तो फैलोपियन ट्यूब में होता है। निषेचन होगा कहां पर, तो बेटा एकदम याद रखना है फैलोपियन ट्यूब में होगा, कोई बात नहीं। अब ठीक है, निषेचन में क्या होता है, तो बच्चे आपको पता है कि मेल से मेल से प्राप्त हुआ स्पर्म स्पर्म प्राप्त होगा, और फीमेल से क्या प्राप्त होगा, यहां देखिए क्रॉस करा दीजिए, फीमेल से आपको ओभा प्राप्त होता, ओभा, और दोनों क्रॉस करा दिए तो ये बन गया जायगोट। क्या बना, जायगोट बना। और ये जायगोट भविष्य में क्या होता है, ठीक है, पांच से सात दिन के बाद यह बना लेता है एम्ब्रियो। क्या बना लेगा, ठीक है, मैक्सिमम सेवन डेज के अंदर ये क्या बना लेता है बच्चे बेटे, एम्ब्रियो बना लेता है। और ये एम्ब्रियो मतलब भ्रूण हो गया, भ्रूण हो गया। जायगोट मतलब क्या हुआ, युग्मनज हो गया बेटा, युग्मनज। और ये प्रत्यारोपित होता है कहां पर, तो ये प्रत्यारोपित होता है, ठीक है, कहां पर, तो बच्चे गर्भाशय में, याद रखिएगा गर्भाशय में, यूटरस में ये प्रत्यारोपित हो जाता है, यूटरस में, यूटरस में ये प्रत्यारोपित हो जाता है, एस्टैब्लिश हो जाता है। तो आंसर क्या होगा, तो ये यूटरस हो जाएगा। आंसर क्या होगा, तो यूटरस हो जाएगा। याद रखना बच्चे, यूटरस होता है। और बहुत इंपॉर्टेंट है, निषेचित अंडाणु को हम जायगोट कहते हैं। ध्यान में रखिएगा, आपका जो निषेचित अंडाणु है, ये देखिए युग्मनज किसको बोलते हैं, जायगोट किसको बोलते हैं, ये देखिए यहां पर है ना, ठीक है, जायगोट, जायगोट किसको बोलते हैं, ये युग्मनज हो गया बेटा, ये निषेचित अंडा, फर्टिलाइज्ड एग को, फर्टिलाइज्ड एग को, फर्टिलाइज्ड एग को ये हम कहते हैं क्या, तो बच्चे एकदम ध्यान में रखिएगा, इसे ही जायगोट या युग्मनज कहा जाता है। तो गर्भाशय में प्रत्यारोपित होगा, एकदम इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक प्रकार का जनन जिसमें एक प्रकार का जनन जिसमें एक पौधे के शरीर का हिस्सा एक नई वनस्पति को जन्म देता है, उसे क्या कहा जाता है। तो बच्चे एक प्रकार का जनन, बच्चे दे ध्यान दीजिए जरा, a type of reproduction in which part of a plant, यानी अगर पौधे के किसी भाग द्वारा, ध्यान दीजिए बच्चे क्या कह रहा हूं, पौधे के किसी भाग, किसी भाग, ये भाग कुछ भी हो सकता है, किसी भाग, यानी ये भाग हो सकता है पत्ता, ये भाग हो सकता है तना, ये भाग हो सकता है जड़, ठीक है, ये भाग हो सकता है आपको क्या होगा, या तो पत्ता होगा, तना होगा, जड़ होगा, या ये भाग हो सकता है कली, या ये भाग हो सकता है फूल, कुछ भी हो सकता है बेटा, ठीक है। तो ये पत्ता, तना, जड़, कली, फूल, किसी भी भाग से अगर, ठीक है, नए, ये देखिए नई वनस्पति का जन्म होता है, नई वनस्पति का जन्म होता है, नई वनस्पति का जन्म होता है बेटा, इसको क्या बोलते हैं, नई वनस्पति का, ठीक है, नई वनस्पति का जन्म। तो बेटा इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोडक्शन। बच्चे क्या बोलेंगे, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, यानी वनस्पतिक जनन कहा जाता है इसे, वनस्पतिक जनन कहा जाता है इसे, वनस्पतिक जनन कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा, वनस्पतिक जनन कहते हैं। जैसे आपको पता है कि गन्ना, जैसे प्याज, ये सब पता है आपको, इससे वेजिटेटिव क्या होता है आ, आपको बागम्बीला, इसके इससे क्या होता है, तो वनस्पतिक जनन होता है बेटा। विखंडन में क्या होगा, तो एक जो है वो दो भाग में टूट जाता है। मनुष्य में कैसा जनन होता है, तो लैंगिक जनन होता है। पुनर्जनन सबसे अधिक regeneration, regeneration power is maximum, बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा, is maximum, किसमें रीजनरेशन पावर मैक्सिमम पाया जाता है, तो रीजनरेशन पावर is maximum किसमें होगा, तो ये ध्यान में रखिए, मैक्सिमम होता है आपको प्लेनेरिया में, प्लेनेरिया। बार बार मैं बताता रहता हूं कि सबसे अधिक रीजनरेशन की क्षमता किसमें पाई जाती है, तो रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है प्लेनेरिया में। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, कौन सा ऊतक पौधों को कठोर और दृढ़ बनाता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। सबसे पहली बात क्या कि प्लांट, ठीक है, प्लांट आपको प्लांट टिश्यू की बात अगर करते हैं, पादप ऊतक की बात करते हैं, तो बेटा ये मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। पहला क्या होता है, तो पहला पादप ऊतक है, ध्यान रखिएगा, पहला जो पादप ऊतक है उसको बोलते हैं हम लोग, उसको बोलते हैं विभाज्योतक या मेरिस्टेमेटिक, विभाज्योतक, विभाज्योतक बोलते हैं बेटा। और ये क्या करता है, तो ये ठीक है आपको आ, पादप में वृद्धि, पादप में वृद्धि का कारक होता है, पादप में वृद्धि का कारक होता है, याद रखिएगा। वृद्धि का कारक कौन होगा, तो विभाज्योतक होगा। और यहाँ सेल बहुत ज्यादा तीव्र गति से डिवीजन करता रहता है। और विभाज्योतक को मैंने क्या कहा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहा बेटा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कहा कह दिया। और दूसरा जो होता है उसको बोलते हैं, ध्यान में रखिएगा, परमानेंट, यानी अस्थायी उत्तक की बात करें, परमानेंट टिश्यू की बात करें। विभाज्योतक भविष्य में क्या होता है, आपको अस्थायी उत्तक का निर्माण कर लेता है बच्चे। और ये अस्थायी यानी परमानेंट टिश्यू दो प्रकार के होते हैं बेटा, एक होता है सरल और दूसरा होता है जटिल, यानी एक होगा सिंपल और दूसरा क्या होगा, कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्प्लेक्स होता है। और जटिल मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, जाइलम और क्या हुआ, फ्लोएम होता है। जाइलम और क्या हुआ, फ्लोएम होता है। जबकि सरल मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले क्या होगा तो बच्चे पेरेन्काइमा, पेरेन्काइमा, और ये देखिए इसमें ये क्या होता है, स्पंजी होता है और हवा इसमें भरा रहेगा, स्पंजी और हवा, हवा भरा रहता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, हवा भरा रहता है, इसमें हवा भरा रहता है, एकदम याद रखिएगा। दूसरा क्या होगा तो दूसरा पेरेन्काइमा के बाद आ जाएगा बच्चे, पेरेन्काइमा के बाद आ जाएगा कोलेनकाइमा। कोलेनकाइमा ये लचीला होता है, क्या होगा, लचीला होता है बेटा। और याद रखिएगा कि यह लचीला होगा और इसमें क्लोरोफिल भी पाया जाता है। कोलेनकाइमा में कोलेनकाइमा क्या होगा, लचीला होगा और इसमें क्या पाया जाएगा बच्चे, तो क्लोरोफिल पाया जाता है। और आपको तीसरा जो होता है उसको बोलते हैं स्क्लेरेन्काइमा। क्या बोलते हैं, स्क्लेरेन्काइमा कहते हैं। और स्क्लेरेन्काइमा जो है ये आपको क्या होगा, मृत होता है और क्या होगा भाई जी, ये दृढ़ होता है, मृत और दृढ़ होता है। तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, कह रहा है उत्तक पौधों को कठोर और दृढ़ बनाता है, तो स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा बच्चे कोलेनकाइमा लचीला होगा, क्लोरोफिल पाया जाएगा, इसमें स्पंजी होता है, हवा भरा रहता है। जाइलम ये जल का प्रवाह करेगा, जाइलम जल का प्रवाह करता है, एकदम याद रखिएगा, जल का प्रवाह कौन करेगा, तो जाइलम करता है। और ये देखिए पेरेन्काइमा तो बता ही दिया, तो आंसर क्या हो जाएगा, स्क्लेरेन्काइमा। बच्चे फ्लोएम जो है ये जटिल पादप उत्तक है और अस्थायी जटिल पादप उत्तक होता है फ्लोएम और जाइलम। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, जो मैंने बात बताई है आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। चलिए बेटा नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से मत्स्य वर्ग की विशेषता क्या नहीं है। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, यहां देखिए मत्स्य वर्ग की विशेषता कौन सी नहीं है क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो मत्स्य वर्ग की विशेषताएं कौन कौन है बच्चे, पहले यही देख लेते हैं, तब जाकर के आपको हम लोग आगे बढ़ेंगे। बच्चे मत्स्य वर्ग जो है अभी तुरंत मैंने बताया था कि देखिए मत्स्य वर्ग में हृदय में दो चैम्बर होते हैं, पहले पहली बात। अब देखिए मत्स्य वर्ग की विशेषता हम बात, बात बताते हैं आपको बच्चे, इसको नोट डाउन कर लेंगे। मत्स्य वर्ग वर्ग की विशेषता, वर्ग की विशेषता क्या क्या होती है, तो बच्चे मत्स्य वर्ग की विशेषता में सबसे इंपॉर्टेंट है पहला नंबर ये होगा, तो इसमें क्या होगा, गलफड़ होगा, गलफड़ या गिल होता है बच्चे, गलफड़ होता है, यानी आपको इसी के माध्यम से या गिल के माध्यम से, गिल के माध्यम से ये क्या करता है तो बच्चे सांस लेता है, गलफड़ या गिल होगा। दूसरा देखिए हड्डी या उपास्थि अंतः कंकाल पाए जाते हैं। हड्डी ठीक है में क्या होगा, उपास्थि अंतः कंकाल पाया जाएगा, उपास्थि अंतः कंकाल पाया जाता है बच्चे, उपास्थि कार्टिलेजेस होता है, उपास्थि ठीक अंतः कंकाल पाया जाता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, अंतः कंकाल पाए जाते हैं, कंकाल पाए जाते हैं, एकदम याद रखिएगा पाए जाते हैं। यानी यहां पर क्या पाया जाएगा तो आ, आपको जो उपास्थि यानी कार्टिलेजेस के फॉर्म में रहता है, कार्टिलेजेस के फॉर्म में ये रहेगा, यानी लचीला, अस्थि। अस्थि कैसा होगा? तो वो काफी अधिक लचीला होगा। अस्थि कैसा होगा? तो काफी अधिक लचीला होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा, अस्थि आपका लचीला होगा, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा क्या होगा? तो हृदय, ठीक है, आपको सल्क बाह्य कंकाल होता है। सल्क क्या होगा? बाह्य कंकाल, एकदम ध्यान में रखिए बेटा। बाहर क्या पाया जाएगा? सल्क पाया जाएगा। सल्क क्या होगा? बाह्य कंकाल पाया जाता है। देखिएगा, ठीक है, आपको, ठीक है, जब मछली को हम रगड़ते हैं तो वो सल्क पाया जाता है बेटा, उस पर सल्क बाह्य कंकाल होगा। और तीसरी चौथी बात क्या जो मैंने आपको पढ़ाई अभी कि हृदय कितने चैम्बर के, तो हृदय दो चैम्बर का होगा। हृदय कितना? दो चैम्बर का होता है। तो ये इतनी बातें आप याद रखिए, दो चैम्बर होता है। हृदय में कितना होगा? दो चैम्बर होगा। ठीक है बच्चे, ये देखिए सबसे पहले बात क्या, आपको गलफड़ के द्वारा सांस लेगा, ठीक है, गलफड़ हो गया। दूसरा उपास्थि कंक अंतः कंकाल पाए जाते हैं, सल्क बाह्य कंकाल पाए जाते हैं। और हृदय में कितना चैम्बर? तो बच्चे हृदय में दो चैम्बर पाए जाते हैं। अब देखिए यहां पर बात करें, गलफड़ों के द्वारा सांस लेना सही है, हड्डी या उपास्थि का अंतः कंकाल ये भी सही है, सल्क का बाह्य कंकाल ये भी सही है। बच्चे मैंने सीडोकोलम कहा है? नहीं कहा है, तो ये नहीं पाए जाते हैं बच्चे। तो सीडोकोलम यानी नहीं पाए जाएंगे, यानी which of the following is not a characteristics of fish class की बात अगर करेंगे तो इसमें सीडोकोलम नहीं पाए जाते हैं। एकदम याद रखिए बेटा, इसमें सीडोकोलम नहीं पाए जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी बच्चों के लिए। चलिए ये ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक है। और ये जल में अंडा देने वाला वर्टिब्रेट भी है बच्चा, ये भी ध्यान में रखिएगा। ये लवणीय और मृदु जल दोनों में पाए जाते हैं, ठीक है। यह अगर हम यहां से आगे बढ़ें तो यह लवणीय जल, कौन सा जल? लवणीय जल, लवणीय जल और मृदु जल दोनों में पाया जाएगा। मृदु जल में पाया जाता है, मृदु जल में पाया जाता है, ध्यान में रखिएगा, मृदु जल में पाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। इसमें सीडोकोलम नहीं पाया जाता। सीडोकोलम मतलब क्या होता है? तो बच्चे अलग अलग इसका जो शरीर है वो अलग अलग कॉलम में बना हुआ ऐसा नहीं होता है बच्चे मछली में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर मुकुलन द्वारा, ठीक है, पुनरुत्पादित करता है और पुनर्जनन, ठीक है, कार्यान्वित करता है बेटा। यहां देखिए सबसे पहली बात क्या है कि हमको देखना पड़ेगा कि चाहे मुकुलन हो, चाहे रीजनरेशन हो, या चाहे आपको बाइनरी फिशन हो, ये किस प्रकार का जनन है। तो ये जनन है अलैंगिक बेटा, अलैंगिक जनन है, अलैंगिक जनन है। तो मैंने क्या कहा, अलैंगिक जनन यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात अगर करेंगे, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करेंगे तो ये मुख्य रूप से कितने प्रकार का होगा बच्चे? बहुत प्रकार का होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और इसमें मैंने कहा मुकुलन, पहली बात। दूसरी बात मैंने क्या कहा कि यहां जो है, ठीक है, बहुविखंडन, बहुविखंडन, फिर देखिए बहुविखंडन होगा, फिर क्या होगा तो द्विविखंडन होगा, द्विविखंडन होता है, द्विविखंडन होगा, फिर क्या होगा तो बच्चे ठीक है, ये इस तरह से जो भी घटनाएं होंगी, और पुनर्जनन, ये भी पुनर्जनन, ये भी क्या है तो आपको ठीक है इस प्रकार का पुनर्जनन बेटा, रीजनरेशन यानी बडिंग, ठीक है, मल्टीपल फिशन, ठीक है, बाइनरी फिशन और आपको रीजनरेशन।
ऑल are, ठीक है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बेटा। और यहां देख लीजिए जरा थोड़ी सी बात देखिए, प्लाज्मोडियम में मैंने कई बार आपको बताया है बेटा, यहां बहुविखंडन होता है, प्लाज्मोडियम में बहुविखंडन होता है, एकदम याद रखिएगा। वाह, प्लेनेरिया में आपको क्या होता है, रीजनरेशन होता है, पुनर्जनन होता है बेटा। सबसे अधिक, अभी तुरंत मैंने बताया था, सबसे अधिक पुनर्जनन की क्षमता किसमें पाई जाएगी, तो प्लेनेरिया में पाया जाएगा। खमीर, खमीर जो है इष्ट है, खमीर क्या है, इष्ट है बेटा, खमीर जो है इष्ट है, इसमें भी आपको क्या पाया जाता है, तो बहुविखंडन ही पाया जाता है, बहुविखंडन ही पाया जाता है। और बचा कौन, सिलेंट, ये देखिए हाइड्रा, हाइड्रा जो है निडेरिया संघ का जंतु है बच्चे, निडेरिया संघ का जंतु है। और आपको पता है कि हाइड्रा जो है इस तरह का संरचना होता है बेटा, यहाँ देखिए ये ये निकला हुआ है, टेंटिकल्स निकला हुआ है, और ये बड निकल गया, और ये बड बाहर निकल के एक नए, ठीक है, नए जीव का निर्माण कर लेता है, इसी को बोलते हैं बड, बड निकलना। ये देखिए यहाँ से यहाँ बड निकल गया, बड निकल गया, ये बड बाहर निकल करके एक नए जीव का निर्माण करता है, और इसी को हम बडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, बडिंग या मुकुलन कहते हैं। तो बार बार क्वेश्चन पूछेगा कि मुकुलन द्वारा किसका पुनर्जनन होता है, तो ध्यान में रखिए बेटा, हाइड्रा का पुनर्जनन होता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, निम्नलिखित में से कौन सा सरल अस्थायी उत्तक नहीं है। अभी तुरंत मैंने आपको बताया था बेटा कि सरल अस्थायी उत्तक की बात अगर करेंगे तो सरल अस्थायी उत्तक मुख्य रूप से सरल अस्थायी उत्तक कौन कौन होंगे बेटा, सरल अस्थायी उत्तक होगा मुख्य रूप से, ध्यान में रखिएगा, ये होगा कोलेनकाइमा, कोलेनकाइमा, फिर क्या होगा स्क्लेरेनकाइमा, स्क्लेरेनकाइमा बच्चे ये मृत होता है, दृढ़ होता है, ठीक है, हाँ। उसके बाद हो गया पेरेनकाइमा, ये जो है, ठीक है, हाँ, ये जो है सी एस पी, बार बार याद रखिएगा, पेरेनकाइमा सी एस पी, ये सभी हाँ पादप सरल अस्थायी पादप ऊतक होते हैं। जबकि जाइलम और फ्लोएम, जाइलम और फ्लोएम क्या होगा, तो ये जो है जटिल पादप ऊतक होगा, जटिल पादप ऊतक होगा, जटिल पादप ऊतक होता है, एकदम याद रखिएगा, जटिल पादप ऊतक होता है, पादप ऊतक, पादप अस्थायी ऊतक होता है, एकदम याद रखिएगा, जाइलम और फ्लोएम जटिल पादप अस्थायी ऊतक है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन में कहां पर है बेटा, तो स्क्लेरेनकाइमा ये सरल है, ठीक है। जीवितक, जीवितक मतलब देखिए सर्वाइवर, जीवितक क्या होना चाहिए, तो जनरली जनरली आपको सरल अस्थायी ऊतक नहीं है तो जाइलम नहीं है बेटा, जीवितक या पेरेन्काइमा कह सकते थे इसको। तो याद रखना है आपको, which of the following is not a simple permanent tissue, तो क्या हो जाएगा आपको जाइलम, ये परमानेंट, ठीक है, परमानेंट कॉम्प्लेक्स टिश्यू है बेटा, प्लांट टिश्यू है, ये ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, दिन में से कौन सा हार्मोन, निम्न में से कौन सा हार्मोन युवावस्था के समय लड़कों में दिखाई देने वाला दिखाई देने वाली उपस्थिति में बदलाव लाता है बच्चे। तो बच्चे आपको पता होगा कि ह्यूमन में, मतलब ह्यूमन की बात अगर कर रहे हैं, ह्यूमन की बात करें, इसमें हम मेल और फीमेल दोनों को छांट लेते हैं, मेल को अलग कर लीजिए और फीमेल को अलग कर लीजिए बेटा। तो फीमेल में आपको जनरली जो हार्मोन होता है वो सेक्स हार्मोन की बात अगर करते हैं, सेक्स हार्मोन की बात करते हैं तो यह मुख्य रूप से सेक्स हार्मोन की बात अगर करेंगे तो यह मुख्य रूप से अलग अलग प्रकार के होते हैं बेटा। कौन कौन होगा? तो ये देखिए प्रोजेस्टेरोन होता है, प्रोजेस्टेरोन होता है। फिर क्या होगा? तो आपको प्रोजेस्टेरोन, उसके बाद क्या होगा? तो आपको प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है, प्रोलैक्टिन हार्मोन होता है या एस्ट्रोजेन बोलते हैं बेटा, इसको बोलिए एस्ट्रोजेन, एस्ट्रोजेन हार्मोन होता है। और तीसरा हार्मोन क्या होता है? तो वो होता है रिलैक्सिन होता है। ये तीन प्रकार के हार्मोन मुख्य रूप से इसमें पाए जाते हैं। यदि मेल की बात करें तो मेल में तो केवल एक ही हार्मोन पाया जाता है, सेक्स हार्मोन, टेस्टो टेस्टोस्टेरोन बेटा, टेस्टोस्टेरोन पाया जाता है, केवल एक सेक्स हार्मोन पाया जाता है मेल में। मेल में केवल क्या एक सेक्स हार्मोन पाया जाएगा, जबकि फीमेल में कितने? तो तीन सेक्स हार्मोन होता है, प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन और रिलैक्सिन होता है। तो बेटा देखिए, जब भी युवावस्था में लड़कों की बात करेगा तो केवल एक हार्मोन, जितना भी गुण लाएगा, मोछ दाढ़ी ये सब जो भी वृद्धि करेगा सब कौन करेगा? तो टेस्टोस्टेरोन ही करता है। एकदम ध्यान में रखिएगा, कौन करेगा? टेस्टोस्टेरोन ही करता है। और ध्यान में रखिए बेटा, महिलाओं की बात अगर करेंगे तो टेस्टोस्टेरोन स्रावित कहां से होता है? तो ये वृषण से बाहर निकलता है। कहां से? वृषण से ये बाहर निकलता है। थायरोक्सिन की बात अगर करेंगे, ये थायराइड ग्लैंड से बाहर निकलता है, थायराइड ग्लैंड से यह बाहर निकलता है बेटे, थायराइड ग्लैंड से यह बाहर निकलेगा। और आपको पता है इंसुलिन की बात अगर करेंगे तो यह यह जो है पेनक्रियाज के बीटा सेल से बाहर निकलता है, यानी अग्नाशय पेनक्रियाज के बीटा सेल से बाहर निकलेगा बेटा। तो ये ध्यान में रखिएगा, इंसुलिन जो है वह वह क्या करता है? तो रक्त शर्करा का नियमन करता है, यानी रक्त में जो शर्करा है उसको क्या करेगा? ठीक है, स्टार्च को वह आपको तोड़ देता है ग्लाइकोजन में और हमारे शरीर में संचित रहता है। तो ध्यान में रखिए बेटा, जो भी ठीक है मोछ दाढ़ी, शरीर का क्या होना, चौड़ा होना और ठीक है शरीर में उत्तेजना का ठीक है निर्माण होना, ये सब काम करता है टेस्टोस्टेरोन। और ये जनरली किस एज में होता है? तो ध्यान में रखिएगा, यह पंद्रह से अठारह वर्ष में क्रियाशील होता है, यानी कितने वर्ष में? पंद्रह से अठारह वर्ष में क्रियाशील होगा। तो बच्चे एकदम याद रखना आपको कि टेस्टोस्टेरोन कब से कब? तो पंद्रह से अठारह। महिलाओं में कौन कौन? प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोजन और रिलैक्सिन। और टेस्टोस्टेरोन कहां से स्रावित होता है? तो वृषण यानी टेस्टिस से स्रावित होगा, टेस्टिस से स्रावित होता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। करा विटेकर द्वारा प्रतिपादित पांच किंगडम क्लासिफिकेशन में निम्न में से कौन सा समूह शामिल नहीं है? बेटा आपको विटेकर ने फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था। विटेकर ने क्या दिया था? तो बेटा एकदम याद रखना है, विटेकर ने ठीक है फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था, फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था। ध्यान में रखिएगा, एनिमल किंगडम सिस्टम इन्होंने दिया था, किंगडम सिस्टम दिया था, किंगडम सिस्टम दिया था। और इसमें क्या इन्होंने कहा था कि सबसे पहले मोनेरा कह दिया, उसके बाद प्रोटिस्टा कह दिया, फिर इसमें इन्होंने फंगी कहा, फिर इन्होंने एनिमेलिया कहा, फिर इन्होंने क्या कहा, प्लांटी कहा। तो बेटे ये देखिए, सबसे पहले मोनेरा, मोनेरा, उसके बाद क्या हुआ, प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा, उसके बाद क्या हुआ, तो बेटा उसके बाद आ जाइए फंगी, फंगी कवक, और उसके बाद आ जाइए क्या, तो ठीक है एनिमेलिया, एनिमेलिया, एनिमेलिया हो गया, और अंत में आइए कौन, तो बेटा प्लांटी। क्या होगा, प्लांटी। तो कुल मिलाकर के पांच इन्होंने, ठीक है, समूह में बांट दिया था। फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम किसने दिया था, विटेकर। बार बार क्वेश्चन पूछेगा कि किसने फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था, तो यहां देखिए इन्होंने, ठीक है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, फंगी भी किया, प्रोटिस्टा भी किया, एनिमेलिया भी किया, लेकिन प्रोटिस्टा किया बेटा तो नहीं किया प्रोटिस्टा। तो, तो ये बोलते हैं प्रोटोजोआ नहीं किया है इन्होंने, प्रोटोजोआ में वर्गीकरण नहीं किया है। तो याद रखना है विटेकर ने किसमें वर्गीकरण नहीं किया, तो फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम में आपको प्रोटोजोआ कहीं नहीं आता है बेटा, एकदम ध्यान में रखिएगा। Monera, Protista, Monera, Protista, Fungi, Animalia, Plantae, ये फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम किसने दिया, तो बच्चे फाइव एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था आपको विटेकर ने। अगर पूछेगा कि थ्री एनिमल किंगडम सिस्टम किसने दिया, तो बच्चे एकदम ध्यान में रखिएगा, ठीक है, हेकल ने दिया था, हेकल ने दिया था थ्री एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था, जबकि अरस्तु ने, ठीक है, टू एनिमल किंगडम सिस्टम दिया था बेटा। तो ये बातें याद रखिए। कार्लस लिनियस ने भी टू एनिमल किंगडम सिस्टम के ही बारे में बताया था। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। लैंगिक प्रजनन के दौरान जब दो अलग अलग जीवाणु कोशिकाएं संयोजित होती हैं तो क्या होगा, तो बच्चे आपको अभी तुरंत मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि देखिए, ठीक है, मेल से प्राप्त होता है क्या, स्पर्म, फीमेल से प्राप्त होता है क्या, तो ध्यान में रखिएगा कि फीमेल से प्राप्त होता है ओवा, और दोनों जब आपस में मिलता है तो जायगोट का निर्माण होता है। ध्यान दीजिए बेटा, जायगोट का निर्माण होता है, एकदम याद रखिएगा। मेल से क्या प्राप्त हुआ, तो मेल से प्राप्त हुआ, एकदम याद रखिए, स्पर्म, और फीमेल से क्या प्राप्त हुआ, तो फीमेल से प्राप्त हुआ ओभा, ओभा प्राप्त हुआ ओभा, और दोनों जब क्रॉस किया तो ये बना लिया जायगोट। क्या बनाया, जायगोट बनाया। याद रखिए बेटा, युग्मनज, इसको क्या बोलते हैं, युग्मनज कहा जाता है, युग्मनज कहा जाता है। बच्चे आपको पता है ये तो लैंगिक जनन में होता है, आपको ये पता है कि फल का निर्माण, फल का निर्माण किससे होता है, फल का निर्माण होता है, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, फल का निर्माण होता है किससे, तो भ्रूण से, एम्ब्रियो से, एम्ब्रियो से बनता है, यानी fruit is formed by embryo, embryo से बनेगा। लेकिन आपको, ठीक है, आपका जो बीज का निर्माण होता है, ठीक है, बीज का निर्माण होता है, बीज का निर्माण, ठीक है, बीज का निर्माण किससे होगा? तो ध्यान में रखिएगा, इसका निर्माण होता है बीज चोल से, बीज चोल से निर्माण होता है, बीज चोल से इसका निर्माण होता है, एकदम याद रखिए। ओव्यूल बोलते हैं, ओव्यूल। बच्चे ओभा से निर्माण किसका होगा? तो ओभा या आपको एम्ब्रियो से किसका निर्माण होगा? फल का। लेकिन आपको सीड्स का निर्माण होता है ओव्यूल से, सीड्स का निर्माण होता है ओव्यूल से। तो यहां देखिए कहां पर है बच्चे, लैंगिक प्रजनन के दौरान जब दो अलग अलग जीवाणु कोशिकाएं संयोजित होती हैं तो युग्मनज का निर्माण होगा। बहुत इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन से प्रजनन की विधि उच्च भिन्नताओं को उत्पन्न करती है? बेटा मैंने कहा अभी थोड़ी देर पहले पहले मैंने लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन के बारे में आपको बताया था। तो अगर लैंगिक जनन की बात करें, लैंगिक जनन, तो लैंगिक जनन लैंगिक जनन में क्या होता है? तो आपको यहां पर क्रोमोजोम्स मिक्स्ड होते हैं। क्रोमोजोम्स क्या होंगे? क्रोमोजोम्स आपको मिक्स्ड होता है, मिक्स्ड होते हैं बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्रोमोजोम्स क्या होते हैं? मिक्स्ड होते हैं, यानी आपको जो क्रोमोजोम है उसका मिक्सिंग हो जाएगा, जिसके कारण अत्याधिक विभिन्नताएं उत्पन्न होती है, अत्याधिक भिन्नताएं, अत्याधिक, ठीक है, भिन्नताएं उत्पन्न होती है। एकदम याद रखिए, भिन्नताएं आपको क्या होगा? प्रोड्यूस्ड होता है, उत्पन्न होता है। यानी सबसे अधिक, ठीक है, भिन्नताएं किसके द्वारा उत्पन्न होगा? तो आपको सबसे अधिक भिन्नताएं उत्पन्न होगा, एकदम याद रखिएगा, लैंगिक जनन में। क्यों? क्योंकि यहां पर mixing of, shuffling of chromosomes होता है, जिसके कारण आपको अत्याधिक भिन्नताएं उत्पन्न होती हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? लैंगिक जनन। Which of the following method of reproduction produces the highest variation की बात अगर करेंगे तो ये होगा बेटा लैंगिक जनन। बच्चे द्विविखंडन में क्या होता है? तो द्विविखंडन में क्या होगा? मान लीजिए अमीबा का द्विविखंडन होता है, बाइनरी फिशन होता है, एक भाग इधर चला गया, एक भाग इधर, क्या मिक्सिंग हुआ? ठीक है, नहीं होता मिक्सिंग बच्चे क्रोमोसोम्स का। पुनर्जनन में क्या होगा? तो एक जीव जो है, ठीक है, वो क्या किया, ठीक है, अपने अपने सम्मिलित मतलब कोई भी अंग से नया जीव का विकास हो जाना। अलैंगिक जनन मैंने बताया है, पुनर्जनन, द्विविखंडन, उसके बाद आपको, ठीक है, आपको बहुविखंडन, या ये सब क्या, ये सब कौन सी घटनाएं होंगी? तो ये सब all are known as asexual reproduction. सभी क्या कहलाएगा? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कहलाएगा, यानी अलैंगिक जनन कहलाता है। तो एकदम याद रखिएगा इसको। आगे बढ़ते बेटा, यहाँ देखिए स्क्लेरेन्काइमा में कोशिका भित्ति डैश के कारण मोटी होती है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। स्क्लेरेन्काइमा आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया, क्या बताया बेटा? यहां देखिए सबको हम लोग डील करेंगे। स्क्लेरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा मैंने अभी तुरंत बताया कि ये देखिए ये जटिल, ठीक है, जटिल पादप उत्तक है, जटिल, ठीक है, पादप अस्थाई उत्तक है। एकदम याद रखिए बेटा, जटिल पादप अस्थाई उत्तक है कि सरल है बेटा? सरल है।
ये क्या है? सरल पादप अस्थायी उत्तक है, सरल पादप अस्थायी उत्तक है, एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा, सरल पादप अस्थायी उत्तक, सरल पादप अस्थायी उत्तक है। कौन? तो आपको अस्थायी उत्तक है, ये आपका स्क्लेरेन्काइमा है। सरल पादप अस्थायी उत्तक किसको कहा जाता है? तो स्क्लेरेन्काइमा को कहा जाता है, एकदम ध्यान में रखिएगा। अब देखिए, अब क्या बात कर रहे हैं यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, तो ये जो स्क्लेरेन्काइमा है इसकी कोशिका भित्ति कह रहा है कि डैश के कारण मोटी होती है, ये कह रहा है क्वेश्चन में। बच्चा ये मृत होता है, ये क्या होता है? मृत होता है, मृत होगा, ठीक है, मृत होता है, ये दृढ़ होता है, काफी अधिक दृढ़, काफी ज्यादा स्ट्रांग होता है। तो कह रहा है स्क्लेरेन्काइमा में कोशिका भित्ति, बच्चे जब भी कोशिका भित्ति की चर्चा होती है तो ध्यान में रखिएगा लकड़ी को कठोर बनाने का काम कौन करेगा? तो लिग्निन करता है, याद रखना बेटा, ठीक है। लकड़ी को या ठीक है आपको स्क्लेरेन्काइमा को कठोर कौन बनाएगा, एकदम नोट डाउन कर रहे हैं इसको। ये देखिए लकड़ी या लकड़ी या आपको ठीक है स्क्लेरेन्काइमा को, स्क्लेरेन्काइमा को, स्क्लेरेन्काइमा को ठीक है दृढ़ बनाता है, स्क्लेरेन्काइमा को दृढ़ बनाता है। कौन दृढ़ बनाता है? दृढ़ बनाता है। कौन बनाएगा? तो ये बनाता है कौन? तो एकदम ध्यान में रखिएगा, ये बनाने का काम करता है लिग्निन। कौन करता है? लिग्निन करता है, एकदम ध्यान में रखिए बेटा, लिग्निन करता है ये काम। सेलुलोज क्या होता है? तो ये सेलुलोज जो है ये कार्बनिक यौगिक है बेटा, कार्बनिक यौगिक है। आपको सेलुलोज कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो ये कोशिका भित्ति बनी होती है, कार्बनिक यौगिक है, कोशिका भित्ति बनी होती है सेलुलोज की, एकदम ध्यान में रखिएगा। कोशिका भित्ति किसकी बनी होगी? तो सेलुलोज की बनी होगी। क्यूटीन ये क्या है? तो ये मोमीय पदार्थ है, मोमीय पदार्थ होता है, एकदम याद रखिए मोमीय पदार्थ होता है। और इस पर अगर जल होता है तो जल आपको आसानी से पिघल जाएगा या जल आपको अंदर जाने नहीं देगा। आपको जेरोफाइट्स में यानी रेगिस्तानी पादपों में क्या पाया जाता है? तो कहते हैं उसके त्वचा पर क्या पाया जाएगा? क्यूटीन पाया जाता है, जिसके कारण वह उस पर ठीक है जल का जल जो है उसके आ, बाहर निकल पाना बड़ा कठिन है बेटा, एकदम जल जैसे ही पड़ेगा वो उससे फिसल जाएगा। तो ध्यान में रखिएगा क्यूटीन जो है जेरोफाइट्स रेगिस्तानी पादपों में पाया जाता है, विशेष रूप से किसमें पाया जाएगा? रेगिस्तानी पादपों में पाया जाता है, विशेष प्रकार से रेगिस्तानी पादपों में ही पाए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। यहां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मानवों में पुरुष जनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है? एकदम याद रखिए, पुरुष जनन प्रणाली की बात जब भी हम लोग करते हैं तो कौन कौन पुरुष जनन प्रणाली में आएगा बेटा, एकदम ध्यान में रखिए, पुरुष जनन प्रणाली में कौन कौन आएगा। तो बच्चे इसको देख लेते हैं। सबसे पहले तो आपको पता है कि पुरुष जनन प्रणाली में वृषण का सबसे अधिक महत्व है। अब देखिए पुरुष जनन प्रणाली में कौन कौन आएगा, पुरुष जनन प्रणाली में कौन कौन भाग लेता है जनन प्रणाली में? तो क्योंकि आपको टेस्टोस्टेरोन से क्या निकलता है, अब तो वृषण, वृषण से क्या निकलता है, तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकलता है। तो पहला तो वृषण हो गया, दूसरा क्या हुआ, शुक्र शुक्राशय हो गया बेटा, शुक्राशय। तीसरा क्या हो गया, तो ठीक है आपको शुक्राणु हो गया या अंडकोश हो गया, अंडकोश हो गया, अंडकोश टेस्टिकल बोलते बेटा, ठीक है। चौथा क्या होगा, अधिवृषण हो गया, अधिवृषण हो गया, एकदम ध्यान में रखिए अधिवृषण होता है। और आपको <clears throat> उसके बाद क्या होगा, तो पांचवा नंबर मूत्राशय हो गया। <clears throat> मूत्र नलिकाएं, मूत्र नलिका ये भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, मूत्र नलिका, ये सब आपको आ गया। तो टेस्टिस, ठीक है, शुक्राशय, यहाँ देखिए टेस्टिस या टेस्टिकल, ठीक है, अंडकोश टेस्टिकल बोलते हैं बेटा, अंडकोश को टेस्टिकल बोलेंगे, वृषण को टेस्टिस कहा जाता है, टेस्टस, टेस्टस कहा जाता है बेटा, एकदम ध्यान में रखिएगा। शुक्राशय, ये देखिए शुक्राशय या शुक्रवाहिका, स्पर्मेटिक कॉर्ड हो गया, अंडकोश टेस्टिकल हो गया, अधिवृषण इपिडाइडिमिस हो गया बेटा, इपिडाइडिमिस, डाइडिमिस होता है, डाई इपिडाइडिमिस होता है बेटा, ये ध्यान में रखिएगा। और मूत्र नलिकाएं, तो ये सभी आपको किसमें पाए जाते हैं, तो पुरुष जनन प्रणाली में पाए जाते हैं। लेकिन ठीक है आपको क्या नहीं पाया जाएगा, तो ओवरी नहीं पाया जाता। ओवरी ओवरी किसमें पाया जाता है, तो ओवरी जो है वो female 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 reproductive organ है बच्चे। ओवरी क्या है, तो ओवरी जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, एकदम याद रखिएगा, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, यानी यह ठीक आपको स्त्रियों में पाए जाने वाली जनन ग्रंथि होती है। तो ये ध्यान में आप रखिएगा, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहाँ देखिए कह रहा अमीबा में प्रजनन कैसे होता है, तो अमीबा में प्रजनन कैसे होगा बेटा, तो अमीबा में प्रजनन अभी बार बार मैं आपको बता रहा हूं कि देखिए अमीबा जो है प्रोटोजोआ में आता है। अमीबा किसमें आता है, प्रोटोजोआ में आता है। अमीबा बेटा ये क्या हुआ, तो अमीबा, तो अमीबियस प्रोटियस कहा जाता है इसको, और ये प्रोटोजोआ में आता है, प्रोटोजोआ में आएगा। और ये देखिए ये अमीबा है, तो यहाँ क्या होगा, तो ये इधर भी बल्ज पड़ेगा, इधर भी बल्ज पड़ेगा, और ये दो दो भागों में टूट जाते हैं, ये दो भागों में टूट जाएगा, और ये इसका द्विविखंडन होता है। क्या होता है, द्विविखंडन होता है। बार बार मैं अभी बता रहा हूं आपको, द्विविखंडन होता है। तो यहाँ देखिए अमीबा में प्रजनन कैसे होता है, तो मुकुलन याद होगा बेटा, मुकुलन मैंने कहा था आपको, आ, मुकुलन मैंने कहा था किसमें होगा, तो मुकुलन होगा हाइड्रा में। किसमें होगा, हाइड्रा में। फिर देखिए लैंगिक जनन मैंने कहा था कि मनुष्य में क्या होता है, लैंगिक प्रजनन होता है। मनुष्य या पशु में, मनुष्य या पशु में क्या होगा, मनुष्य या पशु में आपको लैंगिक प्रजनन होता है खंडन द्वारा। तो आपको ठीक खंडन में क्या होगा, तो खंडन में क्या होगा, तो बार बार ठीक है बार बार वो टूटेगा, अलग अलग भागों में वो विभक्त होकर के नए जीवों का निर्माण कर लेगा बच्चे। तो ये ध्यान में रखिएगा। आपको क्या होगा, तो बच्चे ये द्विविखंडन के द्वारा होता है। यानी how does reproduction occurs in amoeba अगर बात करें तो बाय, ठीक है बाय क्या होगा, बाइनरी फिशन बोलते हैं इसको बेटा, क्या बोलते हैं, बाइनरी फिशन कहा जाता है, बाइनरी फिशन कहा जाता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, बाइनरी फिशन कहते हैं।
बार बार ये क्या होगा तो टूटेगा बच्चे, अलग अलग भागों में टूटेगा। जबकि ठीक है आपको ध्यान में रखिएगा कि मनुष्य की बात अगर करेंगे तो मनुष्य में क्या होता है तो आपका ठीक है लैंगिक प्रजनन द्वारा वह टूटता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, एक व्यक्तिगत तंत्रिका कोशिका डैश तक लंबी होती है। बच्चे ठीक है आपको पता होगा कि मनुष्य में, मनुष्य की कोशिका की बात अगर करेंगे मनुष्य में, ठीक है आपको सबसे ठीक है सबसे बड़ी कोशिका, सबसे बड़ी कोशिका की बात अगर करेंगे तो सबसे बड़ी कोशिका होता है कौन, तो लंबी नहीं बोल रहे हैं, सबसे बड़ी बोल रहे हैं, तो अंडाणु होता है, अंडाणु होता है, ओवरी होता है बच्चा, ओवरी होता है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है अंडाणु होगा या ओभा होगा बच्चे, क्या होगा, ओवरी नहीं ओभा, ओभा होता है, ओभा होगा, अंडाणु होता है बेटा, ये ध्यान में रखिएगा, ओभा होता है। और अगर बात करें सबसे लंबी, तो सबसे लंबी कौन होता है, तो मनुष्य में सबसे लंबी कोशिका कौन होगा, सबसे लंबी कोशिका होती है, ध्यान में रखिएगा, कोशिका ये होती है आपको तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका कोशिका, ठीक है, तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी होती है, तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी होती है। और ये कितना लंबा होगा, तो बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा बेटा, यह लंबा होगा लगभग सौ सेंटीमीटर के आसपास होता है, ठीक है। आपको पता होनी चाहिए कि तंत्रिका कोशिका की इकाई को हम क्या कहते हैं, तो न्यूरॉन कहते हैं, न्यूरॉन कहा जाता है, एकदम ध्यान में रखिए बेटा, क्या कहते हैं, तो न्यूरॉन कहा जाता है। तंत्रिका कोशिका की इकाई को हम लोग न्यूरॉन कहते हैं। और न्यूरॉन्स जो है यह इंफॉर्मेशन का संचार करता है बच्चे, संवेदनाओं को संचरित करने का काम करता है, संवेदनाओं को संचरित करेगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, पाचन के दौरान पित्त की भूमिका क्या होती है। बार बार मैं बताता हूं कि देखिए पित्त जो है, पित्त जो है वो क्या होता है बेटा, पित्त जो है, पित्त पित्त क्या करता है, तो पित्त जो है ये निकलता है कहां से, तो ये निकलेगा, ठीक है, पित्ताशय से निकलता है, गोल पित्ताशय में संग्रहित होता है, पित्ताशय में संग्रहित होगा। और निकलता कहां से है, तो बेटा एकदम याद रखिए, पित्त पित्त का निर्माण का निर्माण होता है यकृत में, का निर्माण कहाँ होगा, तो यकृत में होता है, यकृत में होता है, एकदम याद रखिए यकृत में होता है, पित्त का निर्माण यकृत में होगा। और यहीं से क्या होगा, तो आपको ठीक है आ, आपको पित्त पित्त जो है क्या करता है, भोजन को क्षारीय बनाता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, पित्त भोजन को क्षारीय बनाता है, पित्त भोजन को क्षारीय बनाता है, एकदम ध्यान में रखना बेटा, भोजन को क्या बनाता है, क्षारीय, और क्षारीय बनाता है। और यह बनाता है, यह वसा का पायसीकरण भी करता है, यह वसा का पायसीकरण करता है, यह वसा का पायसीकरण करता है, पायसीकरण करता है, यानी इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट करेगा, पायसीकरण करता है, यानी वसा के पायसीकरण करने का काम कौन करता है, तो आपको पित्त करता है बेटा, यानी वसा का पायसीकरण करेगा, कौन करेगा, तो आपको वसा का पायसीकरण करने का काम, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट करने का काम करेगा कौन, तो आपको पित्तरस करेगा। बच्चे इमल्सिफिकेशन मतलब क्या होता है, तो वसा को छोटे छोटे कणों में तोड़ना, वसा को छोटे छोटे कणों में तोड़ना, छोटे छोटे कणों में तोड़ने की घटना, छोटे छोटे कणों में तोड़ना, कणों में तोड़ना क्या कहलाएगा, तो पायसीकरण कहलाएगा। तोड़ना क्या कहलाएगा, तो पायसीकरण कहलाता है, एकदम याद रखिएगा। जबकि वसा का अवशोषण या वसा का पाचन कहां पर होता है, तो वसा का अवशोषण या वसा का पाचन होता है बेटा कहां पर होता है, छोटी आंत में। कहां पर होगा, छोटी आंत में होता है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, छोटी आंत में होता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए पूर्ण पाचन की बात कर रहा हूं मैं। वसा का पूर्ण पाचन कहां? पूर्ण पाचन याद रखिए बेटा, वसा का पूर्ण पाचन ये होता है कहां पर? छोटी आंत में होता है। और ठीक है, आपको पेनक्रियाज से भी एक हार्मोन निकलता है जिसको लाइपेज कहते हैं, वह वसा का पाचन करने का काम करता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, प्रजातियों में डैश जीवित रहने का लाभ प्रदान कर सकता है अथवा केवल अनुवांशिकता क्रम में योगदान प्रदान कर सकता है। तो बच्चे प्रजातियों में ध्यान में रखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। प्रजातियों में ठीक है परिवर्तन जीवित रहने को का लाभ प्रदान कर सकता है। परिवर्तन बेटा अगर ठीक है आपको स्पेसीज में किसी प्रकार का चेंज नहीं हो तो आपको सर्वाइव करना बड़ा कठिन है। यहाँ पर एक वैज्ञानिक थे, नाम था चार्ल्स डार्विन। उन्होंने उन्होंने ठीक है एक चार्ल्स डार्विन बेटा, चार्ल्स डार्विन, इन्होंने क्या किया तो डार्विन ने एक सिद्धांत दिया था, आप सभी बच्चों को पता होगा कि इन्होंने एक सिद्धांत दिया था survival for fittest, survival for fittest. बेटा जो क्या होगा, जो जीव जो है अपने आप को पर्यावरण परिवर्तित पर्यावरण के प्रति क्या करेगा तो स्थापित करेगा। जो जीव याद रखिए, जो जीव ठीक है अप, अपने आप को, जो जीव अपने आप को ठीक है अपने आप को परिवर्तित पर्यावरण में, परिवर्तित पर्यावरण में, परिवर्तित पर्यावरण में क्या करेगा, पर्यावरण में ठीक है पर्यावरण में खुद को खुद को ठीक है खुद को स्थापित करेगा, वही क्या होगा आपको जीवित रहेगा, स्थापित करेगा वही जीवित रहता है। एकदम ध्यान में रखिएगा, करेगा वही जीवित रहता है। तो यहाँ पर परिवर्तन तो होनी होनी चाहिए बच्चे, समय के साथ हर व्यक्ति को। आप भी देखिएगा कि नए नए पैटर्न पर एग्जाम शुरू हो गया है, तो बच्चे नए पैटर्न के अनुसार आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आप को ढालना पड़ेगा, तभी जाकर के आप क्या कर सकते हैं, सफलता अर्जित कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि परिवर्तन तो होना ही होना चाहिए, एकदम ध्यान में रखिएगा आप। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ देखिए क्या कहा जा रहा है क्वेश्चन में।
चलिए आगे बढ़ते बेटा। विभिन्न प्रकार के अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए डैश ऊतक की कोशिकाओं को अलग किया जाता है। तो अस्थायी ऊतकों के निर्माण, देखिए जनरली क्या होता है, मैं बार बार आपको बताता रहता हूं, अभी लगातार इस इस तरह के प्रश्नों पर हम चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। विभिन्न प्रकार के अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए डैश ऊतक की कोशिकाओं को अलग किया जाता है। तो ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, कौन सा टिश्यू? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के द्वारा आपको किसका निर्माण होता है? The cells of the meristematic tissue are separated to form different types of permanent tissues. एकदम याद रखिए बच्चे, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होगा इसमें। तो मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि देखिए आपको जो कोशिकाओं के द्वारा यानी अस्थायी ऊतक का निर्माण जब भी बात करें, ठीक है, वो किसके द्वारा होता है? तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के द्वारा होता है। यानी आपको विभाज्योतक, मेरिस्टेमेटिक क्या हुआ बेटा? विभाज्योतक, विभाज्योतक, ठीक है, विभाज्योतक जो है वो क्या करता है? विभाज्योतक, विभाज्योतक जो है वो क्या करता है? तो आपको उत्तकों का निर्माण करता है, अस्थायी उत्तकों का निर्माण करता है। एकदम याद रखिए बेटा, अस्थायी उत्तक का निर्माण करता है, अस्थायी उत्तक, ठीक है, का निर्माण करता है। एकदम याद रखिए बेटा, अस्थायी उत्तक का निर्माण करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये ध्यान में रखिएगा। जबकि स्क्लेरेन्काइमा मैंने क्या कहा कि ये दृढ़ होता है, दृढ़ होता है और क्या होगा? मृत होता है, दृढ़ मृत होता है, दृढ़ मृत होता है। और पैरेन्काइमा इसमें क्या होता है? वायु भरा रहता है, वायु भरा रहता है। एकदम याद रखिए बेटा, वायु भरा रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा। कोलेनकाइमा में क्या होता है? क्लोरोफिल पाया जाता है और ये लचीला होता है। चल बेटा आगे देखते हैं, ठीक है। यौन प्रजनन में अभिभावक का योगदान कितना होता है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी यौन प्रजनन की बात करेंगे, अभी तुरंत मैंने कहा था कि देखिए, ठीक है, यौन प्रजनन में जब भी यौन प्रजनन मतलब लैंगिक प्रजनन, यौन प्रजनन जैसे मनुष्य में प्रजनन होगा तो यौन प्रजनन होगा, इसी को वो यौन प्रजनन या क्या बोलते हैं, लैंगिक प्रजनन बोलते हैं, लैंगिक प्रजनन कहते हैं बेटा, लैंगिक प्रजनन कहते हैं। और जब भी लैंगिक प्रजनन की बात करते हैं हम, तो आपको मैंने कहा है कि यौन प्रजनन बोलिए या लैंगिक प्रजनन बोलिए, और यह मुख्य रूप से, ठीक है, इसमें यहाँ पर क्या हुआ, स्पर्म होता है और क्या होता है, तो ओवा होता है। और स्पर्म में कितना होता है, तो आपको पता है बाईस प्लस, ठीक है, बाईस प्लस एक्स क्रोमोसोम या ठीक है बाईस प्लस वाई दोनों होता है बेटा, या तो बाईस प्लस एक्स होगा या बाईस प्लस क्या होगा, वाई होगा। ओवा में क्या होगा, तो बच्चे बाईस प्लस एक्स होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, बाईस प्लस एक्स होता है। अब देखिए ये क्या होगा, तो बाईस प्लस एक्स है इसका और बाईस प्लस एक्स इसका है, जब ये मिक्स करके होगा तो ये क्या होगा, मेल चाइल्ड बोलते हैं, फीमेल चाइल्ड का निर्माण करेगा, फीमेल चाइल्ड बनेगा बच्चे, फीमेल चाइल्ड का निर्माण होगा, ठीक है। और जब ये बाईस प्लस वाई किससे, स्पर्म से यानी मेल से, और बाईस प्लस एक्स फीमेल से ये प्राप्त हुआ, तो बच्चे ठीक है आपको क्या बनेगा, तो आपको यहां पर बनेगा बॉय चाइल्ड बनेगा, बॉय चाइल्ड का निर्माण होगा। तो ये ध्यान में रखिएगा कि आधा किसने दिया क्रोमोसोम, बाईस प्लस एक्स या बाईस प्लस वाई मेल के द्वारा प्राप्त हुआ यानी फादर के द्वारा प्राप्त हुआ, और आधा जो है बाईस प्लस एक्स ये किसके द्वारा प्राप्त हुआ, तो मदर के द्वारा प्राप्त हुआ। तो उसके वंशज में जीन का तीन गलत बात है, ठीक है, उसके वंशज का आधा भाग बच्चे, वंश वंशज का आधा भाग यानी दोनों अपने आप में आधा आधा भाग मिक्स करके नए जीव का निर्माण होता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, एक बीजपत्रीय पौधा कौन होता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। एक बीजपत्रीय पौधा, तो लहसुन जो है मोनोकॉट पौधा होता है, एक बीजपत्रीय पादप होता है, याद रखना बेटा। लहसुन जो है ठीक है किस कुल का है, पहले ये देख लीजिए। लहसुन आपको एक बीजपत्रीय पौधा है, मोनोकॉट पौधा है। मोनोकॉट बेटा एक ही बीज उसमें होगा। मोनोकॉट में क्या होगा, एक बीज होता है, एक बीज होते हैं, एक बीज पत्र होते हैं बेटा। बीज पत्र क्या होता है आपको पता है, जैसे ही आपने ठीक है जमीन के अंदर ठीक है बीज को डाला तो इस प्रकार से ठीक है बाहर उसका प्लूम्यूल निकलता है, नीचे क्या हुआ जड़ निकलता है। तो ये जो पत्तियां निकलती है ऊपर की तरफ ठीक है इसको बोलते हैं बीज पत्र बोलते हैं बेटा। और ये एक बीज पत्री होता है, मोनोकॉट एक बीज पत्री। कौन कौन होगा, तो मैंने कहा लहसुन होगा, लहसुन होगा, और क्या होगा बेटा, तो प्याज होगा। और ये किस कुल के हैं, लहसुन और प्याज किस कुल के, तो लिलिएसी, याद रखिए लिलिएसी, बार बार क्वेश्चन पूछेगा, लिलिएसी कुल का होगा, लिलिएसी कुल का होता है बच्चे, ध्यान में रखिएगा, लिलिएसी कुल का होता है। और जितने भी ठीक है जर्मनी कुल के होते हैं, ध्यान दीजिए बच्चे, जितने भी जर्मनीय कुल के होते हैं सभी <coughs> सभी क्या होंगे, तो एक बीजपत्रीय होता है बच्चे। पाल्मी कुल का, पाल्मी कुल का, पाल्मी कुल में कौन होगा, और मैंने क्या कहा ठीक है आपको जर्मिनी कुल का, ग्रेमिनी, ग्रेमिनी, ग्रेमिनी मतलब क्या होता है, अनाज बेटा, अनाज, जैसे गेहूं, जैसे ध्यान से सुनिएगा, गेहूं, गेहूं हो गया आपको, गेहूं आपका हो गया, फिर देखिए ठीक है गेहूं, गेहूं हो गया, फिर देखिए मक्का हो गया, चावल हो गया, ज्वार हो गया, गेहूं चावल ठीक है मक्का, एकदम याद रखिए बेटा मक्का, फिर क्या हो गया ज्वार हो गया, ज्वार हो गया। ये सब क्या है, ये सभी एक बीजपत्रीय पादप होते हैं बच्चे, एकदम लिख लीजिएगा आप लोग। पाल्मी यानी ये देखिए पाल्मी में कुल में कौन कौन आएगा, तो सुपारी आएगा, ताड़ आएगा, खजूर आएगा, नारियल आएगा, सुपारी ठीक है, तार, सुपारी, सुपारी, तार, नारियल, ये सब आता है। तो ये सब क्या होंगे, ये भी एक बीजपत्री होता है, ये भी एक बीजपत्री होता है, मोनोकॉट्स होता है, एक बीजपत्री होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा, ठीक है, एक बीजपत्री होगा। लेकिन यहाँ पर डेजी ठीक है, कैरोट, हाँ, ये ये क्या होगा, ये सभी आपको द्विबीजपत्री होगा, यानी डायकोट डायकोटाइलिडॉन्स होगा, डायकोटाइलिडॉन्स होता है। तो एकदम नोट डाउन कर लीजिएगा बेटा, आपके लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। तो पाल्मी, ग्रेमिनी, ठीक है, हाँ ग्रेमिनी, पाल्मी में मैंने क्या कहा, सुपारी, ताड़, ये सब मैंने कहा बेटा, सुपारी, ताड़, ये सब कहा, ये सब नारियल, ये सब कहा बच्चे। तो ये सब क्या होगा, तो आपको एक बीजपत्री में आएगा। ग्रेमिनी में क्या आएगा, ठीक है, आपको गेहूं, चावल, मक्का, ज्वार, ये सब एक बीजपत्री आएगा। लेकिन डेजी, कैरोट, रोज, ये सब क्या होता है, तो बच्चे कैरोट मतलब गाजर हुआ, गाजर, गुलाब, डेजी, ये सब आपको द्विबीजपत्री में आता है, ध्यान में रखिएगा। थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए डैश आवश्यक है बच्चे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। यहाँ पर देखिए थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। थायरोक्सिन, थायरोक्सिन, थायरोक्सिन क्या होता है, ये कहां से निकलता है, तो थायराइड ग्लैंड से, यह थायराइड ग्लैंड से निकलता है, यह थायराइड ग्लैंड से निकलता है, एकदम याद रखिए, थायराइड ग्लैंड से निकलता है, ग्लैंड से निकलता है। और ये क्या करता है, तो यहां से आपको कौन सा हार्मोन निकलेगा, तो थायरोक्सिन हार्मोन निकला। और इसके संश्लेषण के लिए, इसके संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है, इसके संश्लेषण के लिए बेटा, संश्लेषण के लिए, ठीक है, आपको क्या है, संश्लेषण के लिए आयोडीन आवश्यक है। आयोडीन बहुत बहुत आवश्यक है, आयोडीन आवश्यक है। आयोडीन अगर नहीं होगा तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, तो आयोडीन आवश्यक है। और बेटा थायरोक्सिन हार्मोन करता क्या है, तो थायरोक्सिन हार्मोन कोशिकीय श्वसन को तीव्र करता है। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, तो ग्वाइटर रोग हो जाता है। थायरोक्सिन की कमी से क्या होगा, गलगंठ रोग हो जाता है। और मैंने क्या कहा, तो गलगंठ हो जाएगा। और मैंने क्या कहा कि थायरो ये थायरोक्सिन जो है ये क्या करता है, कोशिकीय श्वसन को तीव्र करता है। कोशिकीय श्वसन को क्या करेगा, तीव्र करने का काम करता है, कोशिकीय श्वसन तीव्र करता है, एकदम याद रखिए, तीव्र करता है बेटा, एकदम याद रखना है आपको। आयरन जो है ये क्या करता है आपको, ये हेमोग्लोबिन, हेमोग्लोबिन के संश्लेषण, हेमो हीमोग्लोबिन के संश्लेषण के लिए क्या है, आवश्यक है। कौन, तो बच्चे आपको आयरन, आयरन बहुत बहुत आवश्यक है। कैल्शियम, आपको पता है कैल्शियम जो है ये क्या करता है, कैल्सीटोनिन का संश्लेषण, कैल्सीटोनिन का संश्लेषण करता है। और याद रखना है कि ये हड्डियों के निर्माण के लिए बहुत बहुत आवश्यक होता है। हेलिना कुछ होता नहीं है बेटा, तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कारण मेंडल के नियम केवल तभी लागू होते हैं जब, बच्चे मेंडल का नियम कब लागू होगा, तो मेंडल साहब ने, मेंडल साहब को अनुवांशिकता का जनक कहा जाता है, एकदम याद रखिए, मेंडल को आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है, आनुवंशिकता का, आनुवांशिकता का जनक कहते हैं, एकदम याद रखिए बेटा, आनुवांशिकता का क्या कहते हैं, आनुवांशिकता का जनक कहते हैं, और जनक कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, आनुवांशिकता का जनक कहते हैं। और याद रखिए, तो मेंडल ने आपको दो तीन नियम दिए थे, मेंडल ने दो तीन नियम दिए थे। और बच्चे जब तक आपको शुद्ध अभिजन नहीं होगा, जनक अगर शुद्ध अभिजन नहीं होगा तो मेंडल का नियम लागू नहीं होगा। मेंडल ने सबसे पहले दिया था कौन सा नियम बेटा, मेंडल ने तीन नियम प्रमुख रूप से दिए थे। मेंडल का जो पहला नियम था, मेंडल का नियम, मेंडल का नियम कौन था, क्या था बेटा, पहला नियम था प्रभाविकता का नियम, प्रभाविकता का नियम, प्रभाविकता का नियम था। और इस नियम में मेंडल ने क्या कहा, ध्यान दीजिएगा, इस नियम में मेंडल ने क्या कहा कि अगर लंबा लंबा है और बौना बौना पादप है तो वो आपस में क्रॉस करके, ठीक है, पहले जनरेशन में क्या करेगा, ठीक है, संपूर्ण लंबा पादप का निर्माण करेगा। लेकिन दूसरे जनरेशन में अगर सौ सौ ठीक है सौ निषेचन होता है, ठीक है, संपूर्ण क्या होगा, लंबा प्राप्त होगा और स्व निषेचन होगा तो तीन अनुपात एक में क्या होगा, लंबा और बौना प्राप्त होता है। तो ये बातें याद रखिएगा आप लोग, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, ज्वाइंट पर हड्डी की सतह मुलायम होती है, क्यों होती है भाई? ज्वाइंट पर हड्डियों की सतह मुलायम क्यों क्यों होती है? तो आपको पता है होगा कि ज्वाइंट जो होता है, ज्वाइंट ज्वाइंट जो है, ठीक है, ज्वाइंट जो है आपको दो हड्डियां आपस में मिलती हैं और ज्वाइंट का पर मुलायम इसीलिए होगा क्योंकि बोन बोन अटैच होता है बेटा, बोन बोन अटैच होगा और बोन बोन जब अटैच होता है तो उसको हम लिगामेंट कहते हैं, लिगामेंट स्नायु कहते हैं। क्या कहते हैं? स्नायु कहते हैं, स्नायु कहते हैं। और जब भी बोन पर आपको लचीला होगा तो बोन पर लचीला क्यों होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा, बोन पर लचीला इसलिए होगा कि वहां कार्टिलेजेस का निर्माण होता है, कार्टिलेजेस का निर्माण होगा। कार्टिलेजेस मतलब ये उपास्थि हो गया बेटा, क्या होगा, उपास्थि हो गया, उपास्थि हो गया। और उपास्थि जो है मुलायम हड्डी होता है, आपने देखा होगा मुलायम मुलायम हड्डी होता है बेटा। और मुलायम हड्डी क्या होगा, ये याद रखिएगा कि बोन और, ठीक है, बोन और बोन और अगर मसल्स आपस में अटैच होता है तो उसको बोलते हैं टेंडन। क्या बोलते हैं? टेंडन कहते हैं बच्चे, पर टेंडन कहते हैं, टेंडन कहते हैं। ये देखिए टेंडन हो गया बच्चे, टेंडन कहते हैं, ध्यान में रखिएगा, टेंडन कहा जाता है, हाँ, कंडरा बोलते हैं। लेकिन आपको पता है मुलायम अस्थि जहां भी होगी उसको कार्टिलेजेस कहते हैं। देखिए जब मेरा कान कान मुलायम है तो इसका मतलब क्या है, इसमें क्या किसका ये बना होगा, तो ये कार्टिलेजेस का बना होगा। नाक मेरा देखिए, ठीक है, लचीला हड्डी है यहाँ पर, इस किसका बना होगा, तो कार्टिलेजेस का बना होगा। तो ये ध्यान में रखिएगा। तीन तीन बातें मैंने यहाँ बताई। अगर बोन बोन का बात करेंगे तो बोन बोन अटैच होता है लिगामेंट से, बोन और मसल की बात करेंगे तो वो टेंडन से अटैच होगा, तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, ठीक है, कह रहा निम्नलिखित में से कौन सा मोनेरा समूह से संबंधित नहीं है बेटा। यहां देखिए, ठीक है, मोनेरा, मोनेरा आपको पता होगा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने विटेकर की बात की थी, विटेकर का बात किया था बेटा। तो विटेकर का पहला समूह क्या था, मोनेरा, और दूसरा समूह था प्रोटिस्टा। बच्चे जितने भी, ठीक है, आपको प्रोकैरियोट्स होते हैं, प्रोकैरियोट्स होते हैं, ध्यान दीजिए मेरी बात पर, प्रोकैरियोट्स होगा वो सभी आपको क्या आएंगे, तो इसी वर्ग में आता है बच्चे, मोनेरा में आता है। प्रोकैरियोट्स में कौन होगा, तो बैक्टीरिया तो होगा ही होगा, साइनोबैक्टीरिया भी होगा, ठीक है, माइकोप्लाज्मा भी होगा, लेकिन डायटम नहीं होगा बेटा, डायटम नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा, डायटम आपका नहीं होगा, एकदम याद रखना बेटा, डायटम यहां पर नहीं होगा। डायटम किसमें आता है, तो डायटम जो होगा वो याद रखना है आपको, डायटम मोनेरा समूह से संबंधित, फिर से रिपीट कर रहे हैं बेटा इस क्वेश्चन को, ठीक है। यहां देखिए थोड़ा सा गड़बड़ है इस क्वेश्चन में, क्या है गड़बड़, तो ये डायटम्स, डायटम्स जो है ये भी, ठीक है, आपको पाया जाता है किसमें, तो बच्चे डायटम भी पाया जाता है, ठीक है, मोनेरा समूह में ही पाया जाता है, मोनेरा समूह में ही पाया जाता है, डायटम भी मोनेरा समूह में ही पाया जाएगा। ध्यान दीजिए मेरी बात पर बच्चे, डायटम भी मोनेरा समूह में ही पाया जाएगा। बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, मैं बात बता रहा हूं प्रोकैरियोट्स ही है बेटा, ये ये सारे क्या है, प्रोकैरियोट्स ही है। जरा देखिए मेरी बात पर समझिएगा, प्रोकैरियोट्स में कौन कौन होगा, तो बैक्टीरिया होगा, बैक्टीरिया होगा, फिर देखिए क्या होगा, साइनोबैक्टीरिया होगा, साइनोबैक्टीरिया होगा, साइनोबैक्टीरिया होगा, और फिर देखिए क्या होगा, आर्ची बैक्टीरिया होगा, Archie bacteria, Archie Archie bacteria होता है। तो ये सब आपको डायटम्स भी होगा बच्चे, इसी समूह में आएगा, डायटम्स भी होगा, लेकिन यहाँ माइकोप्लाज्मा नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा, माइकोप्लाज्मा नहीं होगा। माइकोप्लाज्मा किस वर्ग से आता है बेटा, तो माइकोप्लाज्मा जो है प्रोटिस्टा वर्ग में आता है, प्रोटिस्टा वर्ग में आता है बेटा। ये देखिए माइकोप्लाज्मा को क्या बोलते हैं, पी पी एल ओ बोलते हैं, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म कहा जाता है। न्यू तो, तो इसको क्या होता है, क्या कहते हैं बच्चे, तो पी पी एल ओ, ठीक है, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म होता है बेटा, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म इसको कहते हैं, pleuro pneumonia like organism, pneumonia pneumonia like organism कहते हैं बेटा, ठीक है, न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म कहते हैं। इसीलिए ये जो है आपको किस वर्ग में है, तो एकदम ध्यान में रखिएगा, ये मैंने कहा ये प्रोटिस्टा वर्ग में है, प्रोटिस्टा वर्ग में है, ना कि आपको किस में है, तो बच्चे मोनेरा समूह में है। तो मोनेरा समूह में बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और डायटम ये सभी आएंगे, माइकोप्लाज्मा आपको नहीं आएगा। एकदम ध्यान में रखना है बच्चे, बार बार इस तरह का क्वेश्चन आएगा। तो जीवाणु, एक्टिनोमाइसिटीज, आर्की बैक्टीरिया और साइनोबैक्टीरिया, ये सभी जो है आपको किस वर्ग में पाए जाते हैं, तो ये सभी आपको पाए जाते हैं मोनेरा समूह में। चलिए अच्छी बात है बेटा, आगे बढ़ते हैं। प्रसव पीड़ा की डैश की दीवारों के कारण होता है, प्रसव पीड़ा डैश की दीवारों में संकुचन के कारण होता है। देखिए प्रसव पीड़ा, प्रसव पीड़ा के समय, प्रसव पीड़ा में क्या होता है बेटा, आपको प्रसव पीड़ा में यानी लेबर पेन हो गया, और ये जनरली इस इस समय में क्या होता है, रिलैक्सिन हार्मोन, और इस समय में क्या होता है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ये काफी अधिक क्रियाशील हो जाएगा। ऑक्सीटोसिन हार्मोन काफी अधिक क्रियाशील हो जाता है बच्चे, और इसका सेक्रेशन भी आपके शरीर में बहुत अधिक होने लगता है। जो भी आपका फीमेल जो क्या है प्रेग्नेंट है, उसके शरीर में काफी अधिक इसका स्राव होने लगता है। और ये कहां से स्रावित होगा बेटा, तो ये स्रावित होता है, ध्यान में रखिएगा, ये स्रावित होता है कहां से, तो कॉर्पस ल्यूटियम से। ये जो है रिलैक्सिन है, मेनली रिलैक्सिन है, ये कॉर्पस ल्यूटियम से स्रावित होगा, कॉर्पस ल्यूटियम से स्रावित होता है, और ये कॉर्पस ल्यूटियम से स्रावित होगा, और ये क्या करेगा, तो ये गर्भाशय की दीवार को संकुचित करने का प्रयास करेगा, यानी गर्भाशय की दीवार दीवारों में संकुचन के कारण ही आपको क्या होता है, लेबर पेन होता है, जिसकी वजह से बच्चे को बाहर निकलने में आसानी होती है बेटा, लेबर पेन स्टार्ट हो जाएगा। और यह गर्भाशय में सिकुड़न उत्पन्न करता है। यह हार्मोन प्यूबिक सिम्फोसिस को मुलायम कर देता है। ध्यान में रखिएगा, ये जो रिलैक्सिन हार्मोन है ये क्या करता है, pubic symphysis, pubic pubic symphysis, pubic बेटा, ठीक है, क्या होगा, प्यूबिक सिम्फोसिस को मुलायम कर देता है। एकदम याद रखिएगा, प्यूबिक सिम्फोसिस को सिम्फोसिस को क्या कर देता है, मुलायम कर देता है और आपको बच्चे को बाहर निकलने में आसानी होती है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, प्रसव पीड़ा किस हार्मोन के कारण होगा, तो रिलैक्सिन। ये कहां से सेक्रेट होगा, तो कॉर्पस ल्यूटियम से स्रावित होता है। चलिए बेटा आगे देखते हैं, मानव शरीर में श्वसन वर्णक क्या होता है? तो मानव शरीर में श्वसन वर्णक होगा हीमोग्लोबिन। क्या होगा? हेमोग्लोबिन होता है। एकदम याद रखिए, मानव शरीर में श्वसन वर्णक कौन होता है? तो हेमोग्लोबिन होता है। हेमोग्लोबिन जो है, ठीक है, हेमोग्लोबिन जो है याद रखिए बेटा, हेमोग्लोबिन ये हेम प्लस ग्लोबिन होता है, हेम प्लस ग्लोबिन होता है। हेम जो है ये लौह आयन होता है, F E two plus ion होता है, और यही क्या करेगा, तो ऑक्सीजन को ऑक्सीजन को ठीक है आपको कैरी करता है, कैरी करने का काम करता है, कैरी करने का कार्य करता है। एकदम याद रखिए, कैरी करने का कार्य करता है कौन, तो बेटा आपको ठीक है आपका जो हेमोग्लोबिन होता है। मेलेनिन आपके त्वचा में क्या होता है, त्वचा त्वचा वर्णक है, ये त्वचा त्वचा वर्णक होता है कौन, तो मेलेनिन होता है। और यही इसी की वजह से क्या होता है, शरीर काला भी होता है। एकदम ध्यान में रखिएगा, इसी की वजह से आपका शरीर काला होता है। तो मनुष्य में श्वसन वर्णक कौन होगा, तो श्वसन वर्णक होता है, श्वसन वर्णक कौन होता है बेटा, तो आपको हेमोग्लोबिन होता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, यहाँ देखिए, द्रव्यमान दस के जी का एक ब्लॉक समान रूप से अपनी प्रारंभिक अवस्था में बीस सेकंड में दो मीटर पर सेकंड की गति तक बढ़ता है, तो जीरो से बीस सेकंड के अंतराल में विकसित औसत ऊर्जा कितनी होगी? तो बच्चे बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ देखिए औसत गतिज ऊर्जा कितना होगा, तो औसत गतिज ऊर्जा पर बात कर रहा है बेटा। यहाँ देखिए ठीक है, बीस सेकंड की बात कर रहा है, तो औसत गतिज ऊर्जा प्रति सेकंड पर बात कर रहा है, प्रति सेकंड कितना उत्सर्जित होगा। तो सबसे पहले तो काइनेटिक एनर्जी निकाल लीजिए, और ये चूंकि पावर पर चर्चा कर रहा है बेटे, प्रति सेकंड कह रहा है, तो ये टाइम कर लेते हैं बेटा, टाइम कर लीजिए। तो काइनेटिक एनर्जी अपॉन टाइम कर लीजिए, गतिज ऊर्जा बटा समय कर लेते हैं। तो गतिज ऊर्जा कितना होगा, हाफ एम और we square बटा टी, टी कितना है बीस है, तो हाफ एम का वैल्यू कितना है बेटा दस के जी है, और भी का वैल्यू कितना है तो दो का स्क्वायर है, बटा कितना हो गया तो बीस हो गया। निकाल लीजिए ना, क्या दिक्कत है बेटा। ये देखिए क्या हो जाएगा, दो पंच दस, पांच आ गया और पांच हो के कितना बीस कट गया, तो एक वॉट, ठीक है, एक वॉट ठीक है हो जाएगा ये, यानी एक वॉट पर सेकेंड कह दीजिए, कह सकते हैं आप, ठीक है, चूंकि एनर्जी पर बात कर रहा है तो एक वॉट पर सेकेंड हो गया, तो ध्यान में रखिएगा एक वॉट पर सेकेंड पर हम चर्चा कर रहे हैं, what into second होना चाहिए था, what into second होगा बेटा, what into second होगा, तो ये ध्यान में रखिएगा एक what into second, एक what into second, ये देखिए इस तरह से कर दीजिए, इंटू कर दीजिए बेटा। तो ध्यान में रखिएगा कि दस के जी द्रव्यमान का एक ब्लॉक समान रूप से अपनी प्रारंभिक अवस्था से बीस सेकेंड में इतना वेग कर लेता है, तो पहले तो गतिज ऊर्जा निकाल लेंगे। तो शक्ति अलग अलग तरीके से निकाला जा सकता है, शक्ति अलग अलग तरीके से भी आप निकाल सकते हैं, यानी पोटेंशियल एनर्जी बटा टाइम भी निकाल सकते हैं या काइनेटिक एनर्जी बटा टाइम भी निकाल सकते हैं। जिस तरह से निकालना चाहें उस तरह से आप शक्ति का निकाल सकते हैं। या आपको पता है क्या कि पावर बराबर क्या होता है बेटा, तो वर्क अपॉन टाइम होता है। पावर बराबर क्या होता है, तो Q into we upon क्या होगा, T हो जाएगा। या पावर बराबर क्या होता है, तो we square upon क्या होगा, आर भी हो सकता है। पावर बराबर क्या होगा, तो V into आई भी होता है। तो ये अलग अलग फॉर्मूला है किसके, शक्ति के। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, दो सौ बीस वोल्टेज आउटपुट वाले जनरेटर को ग्यारह सौ वॉट की पावर वाली मोटर से जोड़ने पर प्राप्त होने वाली विद्युत धारा की गणना कीजिए। तो देखिए विद्युत धारा की गणना करना है बेटा, तो क्या करना है, तो पावर P बराबर होता है V into I. V का वैल्यू क्या हुआ, V क्या हुआ, विभवांतर, क्या होता है विभवांतर, गुना क्या हुआ था, विद्युत धारा। विद्युत धारा अब तो निकाल लीजिए ना, एक सेकंड में निकल जाएगा। विद्युत धारा I बराबर क्या होता है, तो P बटे V हो जाता है। P का वैल्यू कितना है बेटा, तो ये देखिए P का वैल्यू है, ध्यान में रखिएगा ग्यारह सौ वॉट है, बटा क्या कर देते हैं दो सौ बीस कर देते हैं, काट दीजिए, ठीक है, पांच एम्पियर धारा हो जाएगा, पांच एम्पियर धारा हो जाएगा। तो आंसर क्या होगा आपको, ए नंबर आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, किसी वस्तु को गोलाकार दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखे जाने पर, ठीक है, उस अवतल दर्पण द्वारा निर्मित उसके प्रतिबिंब की स्थिति कितनी होगी। बच्चे आपको पता है कहां रख रहे हैं वस्तु को, तो अवतल दर्पण की वक्रता केंद्र पर रख रहे हैं। ये देखिए ये आपका अवतल दर्पण है, अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र पर रखते हैं, रख दीजिए इसको, ये वक्रता केंद्र है, यहां से चला प्रकाश की किरण, यहां से गुजर गया, और एक प्रकाश की किरण कहां से गुजरता है, तो बच्चे फोकस से। ये देखिए प्रधान अक्ष के समानांतर चलती हुई प्रकाश की किरणें कहां से गुजरेगा, फोकस से गुजरेगा। और ठीक है, फोकस से गुजरती हुई प्रकाश की किरणें प्रधान अक्ष के समानांतर होता है, प्रधान अक्ष के समानांतर होता है। और ये देखिए यहाँ पर प्रतिबिंब का निर्माण हो गया। तो प्रतिबिंब कैसा होगा, तो प्रतिबिंब होगा कैसा, तो बच्चे प्रतिबिंब कैसा होगा, तो ये ध्यान में रखिएगा, प्रतिबिंब होगा ठीक है कैसा, तो बच्चे उल्टा होगा। प्रतिबिंब कैसा होगा, तो वास्तविक होगा। प्रतिबिंब कैसा होगा, वस्तु के आकार के बराबर होगा, वास्तविक वस्तु के आकार के बराबर होगा, तो वस्तु के आकार के बराबर होगा। प्रतिबिंब कैसा होगा, आकार के बराबर होगा। और प्रतिबिंब कैसा होगा, तो एकदम ध्यान में रखिएगा, कहाँ बनेगा, तो वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र पर प्रतिबिंब का निर्माण होता है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा कहाँ बनेगा प्रतिबिंब, तो वक्रता केंद्र पर बनता है। ये देखिए वक्रता केंद्र पर बनेगा प्रतिबिंब। और जब भी अवतल दर्पण की बात करेगा तो इसमें यू होता है हमेशा क्या, निगेटिव, ठीक है, भी होता है पॉजिटिव भी होगा, पॉजिटिव जब होगा तो आभासी प्रतिबिंब बनेगा, और भी निगेटिव अगर होगा तो वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा, और एफ जो है ऑलवेज आपको निगेटिव होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, आठ सौ के जी का कार नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा है, ब्रेक लगाने के बाद, ठीक है, पांच सेकंड के बाद यह कार रुक जाती है, तो क्या निकालिए, तो बच्चे ठीक है बल निकालिए। तो बल क्या होता है, बल F बराबर होता है एम ए, F बराबर क्या होता है एम ए, ये बल का फॉर्मूला है। बल F बराबर द्रव्यमान गुना क्या होता है त्वरण, द्रव्यमान गुना क्या होगा त्वरण होगा, द्रव्यमान गुना क्या हो जाएगा, तो बेटा ये त्वरण हो जाएगा, द्रव्यमान गुना त्वरण होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, द्रव्यमान गुना त्वरण होता है। अब देखिए क्या करेंगे हम, तो द्रव्यमान द्रव्यमान और त्वरण हो जाएगा। द्रव्यमान का मान कितना है, तो आठ सौ के जी है, गुना त्वरण, आपको त्वरण त्वरण निकालना है तो वेग बटा क्या कर दीजिए, समय, v बटा टी, आठ सौ बटा क्या होगा, v into T कर दीजिए। तो v का वैल्यू कितना है, नब्बे, नब्बे को बदल लेते हैं, ठीक है, मीटर पर सेकेंड में, बटा पांच कर दीजिए बेटा, तो निकाल लीजिए ना, क्या दिक्कत है, अठारह पंचे नब्बे और पांच पांच काट दीजिए, क्या हुआ, आठ सौ गुना पांच कर दीजिए, यानी चार हजार न्यूटन हो जाएगा। आंसर हो जाएगा कौन सा, सी नंबर। क्या दिक्कत है इसमें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा बारह ओम के एक प्रतिरोध में एक एम्पियर की स्थिर विद्युत धारा प्रवाहित होती है, इस प्रतिरोध से एक मिनट में प्रवाहित होने वाला आवेश कितना होगा। तो बच्चे आपको पता है कि ये देखिए आवेश दिया हुआ है, ये क्या है, विद्युत धारा दिया हुआ है, आई दिया हुआ है, और ये क्या है, समय दिया हुआ है एक मिनट। तो आपको आवेश निकालना है, तो आपको पता है बेटा, क्या पता है कि विद्युत धारा आई बराबर क्या होता है, विद्युत धारा आई बराबर क्या होगा, तो आई बराबर होता है Q by T, आवेश बटा समय। तो Q निकालना है तो Q बराबर क्या होगा, I into T होगा। तो I का वैल्यू कितना है, एक, गुना समय कितना होगा, तो एक मिनट है, तो एक मिनट में कितना सेकंड, साठ सेकंड होता है, तो साठ कूलम्ब आवेश हो जाएगा। तो यहाँ देखिए साठ कूलम्ब आवेश हो जाएगा, क्या दिक्कत है इसमें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्या कह रहा है कि एक प्रतिरोधक की लंबाई L है, कोई बात नहीं है, L लंबाई है, ठीक है, उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्या है, तो टू ए है, टू ए, और प्रतिरोध कितना है, तो R है, A है और ये बोल रहा है। अब देखिए बेटा, आप सभी बच्चों को पता है कि प्रतिरोध R बराबर होता है, R बराबर रो L upon A होता है, कोई बात नहीं, नया प्रतिरोध बोल रहा है, क्या होगा, ठीक है, नया प्रतिरोध आर वन बराबर रो तो कभी बदलता नहीं, याद रखिए, ठीक है, पदार्थ के परिवर्तन होने पर ही रो बदलेगा, यानी विशिष्ट प्रतिरोध का मान, ठीक है, पदार्थ के समान रहने पर कभी नहीं बदलता है, यानी स्पेसिफिक रेसिस्टेंस या रेसिस्टिविटी डजंट चेंज, ठीक है, आपको according to change in substance. बच्चे सब्सटेंस अगर चेंज होगा, when substance is changes, यानी when material is changes, या व्हेन, ठीक है, conductor is conductor body is changes, then only resistivity changes. मतलब मान लीजिए कि कोई तार है कॉपर का, अब हम तार बदल लिए, किसका, सिल्वर का बदल लिए, तभी आपको रेसिस्टिविटी परिवर्तित होगा। अगर पदार्थ समान है, यानी मटेरियल अगर समान है, कॉपर कॉपर का ही तार है, तो कभी भी रेसिस्टिविटी या प्रतिरोधकता नहीं बदलता है, तो रो नहीं बदलेगा बेटा। यहाँ देखिए लंबाई और क्षेत्रफल के बदलने से नहीं बदलेगा, तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, तो बेटा ये देखिए टू ए, यहाँ देखिए एल अब बटा टू आ इंटू कर दीजिए क्या, टू ए कर देते हैं, कोई बात नहीं है भाई साहब। रो एल अपॉन क्या हो जाएगा, रो एल अपॉन क्या हो जाएगा, तो रो एल अपॉन ए कर लीजिए, बाहर इंटू क्या कर लीजिए, एक बटा चार कर लीजिए, यानी आपको क्या होगा, आर बटा फोर हो जाएगा, यानी आर वन बराबर क्या होगा, आर बटा फोर हो जाता है, तो आर वन बराबर क्या होगा, आर बटा फोर हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी नंबर आंसर होगा। देखिए किस तरह से क्वेश्चन बन रहा है, बहुत ईजी है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा।
चलिए, दो बल्बों में से एक दूसरे की तुलना में अधिक चमकता है, कौन से बल्ब का प्रतिरोध उच्च होगा? तो आसान क्वेश्चन है बेटा, तो आपको पता है P बराबर क्या होता है, V square बटा R होता है। तो जिसका प्रतिरोध अधिक होगा उसका पावर कम होगा, वह चमकेगा कम। ध्यान दीजिए क्या बोल रहा हूं मैं, प्रतिरोध अधिक, प्रतिरोध क्या हुआ, अधिक हुआ, ठीक है, तो पावर क्या होगा, कम, हाँ चमक कम, चमक कम होगा, एकदम ध्यान में रखिएगा, चमक क्या होगा, कम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए प्रतिरोध, ठीक है, कम, प्रतिरोध क्या होगा, कम, प्रतिरोध कम, तो प्रतिरोध क्या हुआ, कम हो गया, और ठीक है पावर क्या होगा, अधिक होगा, चमक क्या होगा, अधिक होगा, चमक क्या होगा, अधिक होगा। तो अब देखिए क्या करना पड़ेगा आपको, आपको क्या करना पड़ेगा यहां से, दोनों का प्रतिरोध गलत बात है, चमक प्रतिरोध पर निर्भर नहीं, गलत बात है, ठीक है। यहाँ देखिए दो बल्बों में एक दूसरे की तुलना में, ठीक है, अधिक चमक होता है, कौन से बल्ब का प्रतिरोध उच्च होता है, तो डीम बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा, उच्च होगा, डीम बल्ब का प्रतिरोध क्या होगा, उच्च होगा। याद रखना बेटा, ये कंसेप्ट एकदम याद रखिएगा, बार बार पूछा जाता है इस पर। एक वस्तु को उत्तल दर्पण के सामने अनंत और दर्पण के ध्रुव के बीच स्थित एक बिंदु पर रखा जाता है, तो निर्मित होने वाला छवि क्या होता है? बेटा उत्तल दर्पण द्वारा हमेशा आभासी प्रतिबिंब का निर्माण होगा, ज्यादा कुछ करने की ही आवश्यकता नहीं है, याद रखिए बेटा। उत्तल दर्पण द्वारा हमेशा, उत्तल दर्पण द्वारा, ये एकदम याद रखिएगा, उत्तल दर्पण यानी कन्वेक्स मिरर के द्वारा, कन्वेक्स मिरर के द्वारा हमेशा, कन्वेक्स मिरर, उत्तल दर्पण यानी कन्वेक्स मिरर के, कन्वेक्स मिरर के द्वारा, कन्वेक्स मिरर उत्तल दर्पण के द्वारा हमेशा, द्वारा हमेशा कैसा प्रतिबिंब बनेगा, तो हमेशा आपको, ठीक है, हमेशा आपको कैसा बनता है, तो छोटा, छोटा और आभासी प्रतिबिंब बनता है, छोटा और आभासी प्रतिबिंब बनता है, और आभासी प्रतिबिंब का निर्माण होता है, आभासी प्रतिबिंब बनता है, एकदम ध्यान में रखिए बेटा, आभासी प्रतिबिंब बनता है किसके द्वारा, तो ठीक है उत्तल दर्पण के द्वारा हमेशा, ठीक है, आपको क्या बनेगा, आभासी और छोटा ही प्रतिबिंब बनता है, ऑलवेज, कभी भी बड़ा नहीं बनेगा। आभासी और बड़ा प्रतिबिंब दर्पण की बात अगर करेंगे तो केवल और केवल किसके द्वारा बनेगा, तो अवतल दर्पण के द्वारा बनेगा, अवतल दर्पण के द्वारा बनता है। यानी एक ही कंडीशन में जब वस्तु कहां पर हो, ध्रुव और फोकस के बीच बना हुआ हो। तो an object is placed in front of a convex mirror, ठीक है, at a point situated between infinity and the pole of the mirror, the image is produced, कैसा होगा, तो वर्चुअल होगा और क्या होगा, स्मॉल होगा। ध्यान रखिएगा बेटा इसको। यहां देखिए एक संपीड़ित स्प्रिंग में कौन सी ऊर्जा संचित रहती है, बेटा जैसे ही स्प्रिंग को संचित करेंगे, ठीक है, संपीड़ित करेंगे, स्प्रिंग को संपीड़ित करने पर, स्प्रिंग को संपीड़ित करने पर, ध्यान दीजिए बच्चे, स्प्रिंग को संपीड़ित करने पर क्या होगा, संपीड़ित करने पर, ठीक है, करने पर, ठीक है, केवल केवल केवल, ठीक है, उसमें स्थितिज ऊर्जा संचित रहता है, उसमें स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, एकदम ध्यान में रखिए बेटा, स्थितिज ऊर्जा संचित रहता है, स्थितिज ऊर्जा संचित रहता है, एकदम याद रखिए, संचित रहता है। कौन सा ऊर्जा, तो स्थितिज ऊर्जा संचित रहता है, ध्यान में रखिएगा, पोटेंशियल एनर्जी उसमें संचित रहेगा, याद रखना बेटा, बार बार ये क्वेश्चन पूछता है कौन सा एनर्जी संचित रहेगा, तो पोटेंशियल एनर्जी उसमें संचित रहता है, याद रखना, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा कि कौन सा ऊर्जा उसमें संचित रहेगा, तो ध्यान में रखिएगा बेटा, उसमें हमेशा पोटेंशियल एनर्जी संचित रहेगा। चलिए क्या होगा, तो संचित रहता है। चलिए कौन सा ऊर्जा, आपको स्थितिज ऊर्जा। U बराबर क्या होता है, हाफ के एक्स स्क्वायर होता है, जहां के क्या है बच्चे, स्प्रिंग में ऊर्जा किसके रूप में संचित रहेगा, स्प्रिंग में ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा संचित रहता है, ठीक है, वह one by two K X square, जहां के क्या है, के बराबर स्प्रिंग कांस्टेंट है, स्प्रिंग कांस्टेंट, और एक्स क्या है, तो आपको एक्स क्या है, संपीड़न है, संपीड़न, ठीक है, संपीड़न है बच्चा, तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ रहे हैं, यहाँ देखिए, ठीक है, दस मीटर पर सेकंड से गतिमान दो हज़ार केजी का ट्रक ट्रैफिक लाइट पर खड़ी एक कार से टकराता है, कोई बात नहीं है, टकराने के बाद दोनों एक साथ आठ मीटर पर सेकंड के वेग से चलती है, तो कोई बात नहीं है। देखिए बेटा क्या कह रहा है, तो द्रव्यमान ज्ञात कीजिए, हाँ द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। यहाँ देखिए क्या कह रहा हूं मैं, ये ट्रक है, ये ट्रक है, चल रहा है, ठीक है, कितना से, तो दस मीटर पर सेकेंड से, कोई बात नहीं है। ट्रैफिक लाइट पर खड़ी एक कार, ये देखिए कार है, कार का ये द्रव्यमान, इसका मान है एम, और कार का द्रव्यमान क्या मान लिए, एम वन मान लेते हैं, ठीक है, और ये टकराती है, टकराने के बाद दोनों का यानी एम प्लस क्या होगा, एम वन, और ये गमन कर रहा है किस वेग से, तो आठ मीटर पर सेकेंड से, इसका द्रव्यमान निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखिए पहले का संवेग, पहले का संवेग यानी एम गुना दस बराबर बाद का कुल संवेग यानी एम वन प्लस क्या होगा, कैपिटल एम इंटू क्या बेटा आठ कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए एम का मान कितना है, तो एम का मान दिया हुआ दो हज़ार के जी, दो हज़ार गुना क्या कर दीजिए दस बराबर क्या करते हैं एम वन, एम वन का मान निकालना है बेटा, प्लस क्या कर दीजिए दो हज़ार और गुना क्या कर दीजिए आठ से गुना कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, तो दो हज़ार गुना आठ, तो इससे निकाल लीजिए, फटाफट निकल जाएगा बेटा, ठीक है। तो ये देखिए एम वन आप प्लस क्या दो हज़ार, दो हज़ार बराबर दो हज़ार गुना एक सौ बोलते हैं दस बटा कितना आठ, कोई बात नहीं, दो चौके आठ कर दीजिए और दो पंच दस कर दीजिए, पाँच, ये देखिए इसको पाँच पाँच सौ हो गया, ठीक है, और ये क्या हो गया पच्चीस सौ यानी एम वन प्लस क्या दो हज़ार बराबर पच्चीस सौ, तो उधर घटा दीजिए बेटा, ठीक है, एम वन बराबर कितना होगा पच्चीस सौ घटा कितना तो दो हज़ार बराबर कितना पाँच सौ के जी हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा पाँच सौ के जी आपका हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, ठीक है, क्या कह रहा है, एक पिंड ए जिसका द्रव्यमान दो के जी और पिंड बी जिसका द्रव्यमान तीन के जी है, एक दूसरे की ओर क्रमशः चार मीटर पर सेकेंड से और दो मीटर पर सेकेंड से वेग से बढ़ रहा है, एक दूसरे के टक्कर से टक्कर के समय प्रत्यास्थ संघट्ट होगा, बच्चे प्रत्यास्थ संघट्ट होगा, तो दोनों पिंडकों पिंडों की गति की दिशा के लंबवत विपरीत दिशा में एक बी की दिशा में आगे की ओर, ए की दिशा में आगे की ओर। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बेटा, क्या कह रहा है ध्यान दीजिएगा कि body A whose mass is two K G and body B whose mass is three K G, ठीक है, moving towards with each other, ठीक है। ये देखिए ये मूव कर रहा है, एक दूसरे की ओर मूव कर रहा है। ये देखिए क्वेश्चन कह रहा है एक दूसरे की ओर मूव कर रहा है और दोनों में बोल रहा है कि क्या प्रत्यास्थ संघट्ट होगा। कौन सा संघट्ट होगा? प्रत्यास्थ संघट्ट होगा। ये भी क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि बोथ हैविंग क्या आपको इलास्टिक कोलिजन हो रहा है, इलास्टिक कोलिजन हो रहा है, तो कैसे मूव करेगा? तो बच्चे आपको पता है कि जैसे जब वे विपरीत दिशा में होंगे एक दूसरे से, प्रत्यास्थ संघट्ट तभी होगा जब वो विपरीत दिशा में गमन करेगा, ठीक है। हाँ, मूव इन अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। ये देखिए ये इधर से चलेगा, ये अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा, ये इधर से चलेगा, ये इधर से चलेगा, यानी तभी आपको क्या होगा, दोनों के बीच टकराव होगा और प्रत्यास्थ संघट्ट होगा। और बच्चे प्रत्यास्थ संघट्ट में मैंने क्या बताया, ध्यान दीजिएगा, प्रत्यास्थ संघट्ट में मैंने क्या बताया है कि दो चीज आपको क्या होगा, कंजर्व्ड रहेगा। प्रत्यास्थ संघट्ट में क्या क्या होगा, तो क्या आपका काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम, काइनेटिक एनर्जी एवं आपको मोमेंटम क्या होगा, मोमेंटम दोनों कंजर्व्ड रहता है। याद रखना बेटा, काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम दोनों क्या होगा, संरक्षित रहता है। किसमें? तो प्रत्यास्थ संघट्ट में। एकदम याद रखना इस बात को। तो विपरीत दिशा में होनी चाहिए, किस दिशा में? विपरीत दिशा में होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। गति का द्वितीय समीकरण डैश के बीच संबंध बताता है। तो बच्चे तीन समीकरण होते हैं गति के। गति के कितने समीकरण? तीन। गति के तीन समीकरण है, तीन समीकरण मुख्य रूप से हैं। और कौन कौन है? तो आप सभी बच्चों को पता है गति का समीकरण तीन है। पहला है v बराबर u plus क्या होगा, at, यानी वेग और समय के बीच संबंध बताता है, वेग समय संबंध बताता है। दूसरा क्या होगा, s बराबर ut plus क्या, हाफ ए टी स्क्वायर, ये किसके बीच बताएगा? तो ये देखिए विस्थापन और समय के बीच संबंध बताएगा। तीसरा v square बराबर u square plus two A S. बेटा मैं बार बार बोलता हूं वेग और क्या होगा, ये स्थिति के बीच संबंध बताता है। तो क्वेश्चन में पूछ रहा गति का द्वितीय समीकरण, तो ये देखिए स्थिति बोल दीजिए या विस्थापन बोल दीजिए और समय के बीच संबंध बताएगा, ठीक है। पहला अक्षर विस्थापन हो गया, दूसरा अक्षर लास्ट वाला अक्षर हो गया समय, तो विस्थापन समय संबंध ये बताएगा। कहाँ है? तो वेग समय नहीं बच्चे, स्थिति वेग नहीं बच्चे, स्थिति और समय के बीच ये संबंध बताता है, यानी पोजीशन टाइम के बीच रिलेशन बताएगा। कौन सा? तो आपको गति का, ठीक है, गति का द्वितीय समीकरण। नेक्स्ट देखिए बेटा, एक वस्तु पानी में इस प्रकार तैरती है कि उसका एक तिहाई हिस्सा पानी के नीचे रहता है, तो वस्तु का घनत्व पानी के घनत्व से एन गुना है। बच्चे मैंने बार बार बोला है कि देखिए, ठीक है, वस्तु का वस्तु का जल में डूबा हुआ भाग, ध्यान दीजिए, वस्तु का, ठीक है, जल में डूबा हुआ भाग एक तिहाई मतलब जितना भाग उसका जल में क्या हुआ, डूबा हुआ है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। वस्तु का, ठीक है, घनत्व की बात कर रहे हैं, वस्तु का, ठीक है, आपेक्षिक घनत्व है, रिलेटिव डेंसिटी क्या होता है, तो जब भी ये बात करेंगे हम तो वस्तु का, ध्यान दीजिए बेटा, वस्तु का जल में डूबा भाग, जल में डूबा भाग, जितना भाग जल में डूबा है, जल में डूबा भाग, ठीक है, कोई भी वस्तु है, और बटे क्या, वस्तु का वस्तु का कुल आयतन, जल में डूबा भाग का आयतन, याद रखिए, जल में डूबा भाग का क्या करते हैं आयतन, बटे बटे वस्तु का कुल आयतन के अनुपात को हम क्या कहते हैं, तो वस्तु का घनत्व या वस्तु का आपेक्षिक घनत्व कहते हैं बेटा। तो कुल, ठीक है, वस्तु का कुल भाग, याद रखिए बच्चे, वस्तु का कुल भाग या कुल आयतन कह दीजिए। तो बच्चे किसी भी वस्तु का कुल आयतन कितना होगा, मान लेते हैं भी है, ठीक है, और आपको वस्तु के डूबे हुए भाग का आयतन कह रहा है भी बटा थ्री, ये देखिए एक तिहाई भाग नीचे डूबा हुआ है, तो भी बटा थ्री भाग क्या हुआ, नीचे उसका डूबा हुआ है। तो एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा इसको। यहाँ देखिए, ठीक है, तो ये देखिए क्या होगा, भी बटा थ्री और बराबर भी बटा थ्री बटा क्या हुआ, भी हो गया। तो बेटा इसको काट दीजिए, क्या होगा, वन बटा थ्री हो जाएगा, यानी इसका आपेक्षिक घनत्व कितना होगा, तो वन बटा थ्री होगा, यानी एन का मान बोल रहा है कितना होगा, तो वन बटा थ्री हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए आ, ये देख लेते हैं, जब वस्तु की गति दोगुनी हो जाती है तो गतिज ऊर्जा, ठीक है, रहेगी। बच्चे वस्तु की वस्तु का क्या कह रहा है कि गति दोगुनी, तो काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है कितना, हाफ एम we square होता है। तो हाफ एम we square होगा तो हाफ नया काइनेटिक एनर्जी के ई वन बराबर हो जाएगा half into m into v, दो गुना कर देते हैं, टू we का स्क्वायर कर दीजिए, यानी क्या होगा four four into half m v square हो जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा पहले के गतिज ऊर्जा का कितना, चार गुना हो जाएगा। काइनेटिक एनर्जी वन बराबर, ठीक है, फोर काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा। तो ये बातें याद रखिएगा, चार गुना हो जाता, फोर टाइम्स हो जाएगा, फोर टाइम्स आपको गतिज ऊर्जा हो जाएगी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं बेटा। यहाँ देख लीजिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए, यदि पानी का घनत्व ten to the power three K G per metre cube हो, अच्छा क्वेश्चन है बेटा, यहाँ देख लीजिए, अच्छा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि पानी का घनत्व ten to power three K G per metre cube है, तो धातु का घनत्व इतना है, तो धातु का सापेक्ष घनत्व निकालिए। तो आसान क्वेश्चन होता है इस तरह का। अगर इस तरह के प्रश्न की बात करें तो रिलेटिव डेंसिटी बराबर क्या होता है, वस्तु का घनत्व, वस्तु का घनत्व बटे क्या होगा, तो बेटा जल का घनत्व होगा, जल का घनत्व होगा, एकदम ध्यान में रखिएगा, जल का घनत्व होता है। और ये देखिए क्या होगा, वस्तु का घनत्व होगा eight point five into ten to power three K G per metre cube बटे, ठीक है, आपको टेन पावर थ्री हो गया। ये देखिए इसको काट दीजिए, क्या बचा, एट पॉइंट फाइव बचा। तो ध्यान में रखिएगा एट पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो याद रखिएगा आपेक्षिक घनत्व बराबर, एक बार फिर से सुनिए, आपेक्षिक घनत्व बराबर क्या होता है, तो वस्तु का घनत्व बटे जल का घनत्व। बेटा आपेक्षिक घनत्व का आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं होता, एकदम याद रखिएगा, कोई मात्रक या बीमा नहीं होता, कोई मात्रक नहीं होता है। There is no any unit of, ठीक है, किसका, तो आपको आपेक्षिक घनत्व का एकदम ध्यान में रखना है आपको, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बेटा। <coughs> देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा <coughs> कथन ध्वनि और प्रकाश तरंगों के बारे में सही है? तो सबसे पहले ये बात देख लेते हैं कि ध्वनि ध्वनि कौन सा तरंग है? तो ध्वनि बेटा अनुदैर्ध्य तरंग है। ध्वनि कौन सा तरंग है? अनुदैर्ध्य तरंग है, और यह <coughs> लॉन्गिट्यूडनल वेव है, अनुदैर्ध्य तरंग है, ठीक है। यहाँ देखिए इंग्लिश में भी देख लीजिए, which statements are, ठीक है, क्या है आपको साउंड और आपके लाइट वेव्स के बारे में करेक्ट बोल रहा है, करेक्ट है, ट्रू है, ठीक है। तो बेटा सबसे पहले ध्यान में रखिएगा ध्वनि अनुदैर्ध्य तरंग है। यह कैसे गमन करता है? तो यह माध्यम के, ठीक है, समांतर गमन करता है, यह माध्यम के समांतर गमन करता है, एकदम याद रखिएगा, समांतर गमन करता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, गमन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा क्या हो गया? तो बच्चे प्रकाश हो गया, और प्रकाश जो है यह क्या होता है? तो बच्चे प्रकाश जो है, लाइट जो है, ये कैसे गमन करता है? तो यह, ठीक है, माध्यम के लंबवत गमन करता है, माध्यम के लंबवत गमन करता है, एकदम ध्यान में रखना बेटा, लंबवत गमन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, गमन करता है। कैसे गमन करेगा? तो माध्यम के लंबवत गमन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह कि यह कौन सा तरंग है? तो बेटा ये जो है अनुप्रस्थ तरंग है, लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल नहीं ट्रांसवर्स वेव है, अनुप्रस्थ तरंग होता है। कौन? तो आप क्या लाइट जो है, यहाँ देखिए sound wave is transverse wave, गलत बात है, साउंड वेव लॉन्गिट्यूडनल वेव है, sound wave is longitudinal wave, but light wave is transverse wave. Answer क्या होगा? बी होगा। ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होता है, लेकिन प्रकाश तरंग अनुप्रस्थ तरंग होता है। तो आंसर हो गया आपका बी नंबर। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है एक सुचालक से दो एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है, दो एम्पियर की विद्युत धारा का प्रवाह होता है, जिसके दोनों, ठीक है, दोनों अंत चार वोल्ट की गतिज ऊर्जा पर है। कोई बात नहीं, सुचालक की प्रतिरोधकता ज्ञात कीजिए। बेटा सुचालक की प्रतिरोधकता ज्ञात करना है, और आपको पता है कि ओम का नियम ध्यान में रखिएगा। इस तरह के प्रश्न में क्या करेंगे? ओम का नियम का प्रयोग करेंगे। ओम का नियम क्या कहता है कि देखिए प्रतिरोध, प्रतिरोध बराबर क्या होता है, ठीक है, प्रतिरोध बराबर क्या होगा? तो प्रतिरोध आर बराबर होता है V बटा आई। बेटा आम ओम का नियम क्या कहता है? V proportional to आई कहता है ओम का नियम, यानी V V proportional to I कहता है ओम का नियम, और V बराबर क्या हुआ? आर आई हो गया। और याद रखिए आर यहाँ प्रतिरोध है, आर क्या है? प्रतिरोध है, तो आर बराबर क्या होगा? V upon आई हो जाएगा, एकदम ध्यान में रखिएगा बेटा। अब देख लीजिए इस पर, तो V मतलब विभवांतर, विभव या विभवांतर, विभव या क्या होगा? विभवांतर होगा, विभवांतर होगा, बटा क्या हो गया? तो विद्युत धारा हो गया, विद्युत धारा हो गया। तो अब निकाल लीजिए ना क्या होगा। तो अब देखिए प्रतिरोध विभवांतर कितना है? फोर है बटा दो, यानी क्या हो गया? दो एम्पियर की धारा उत्पन्न होगी, बोलते दो ओम हो जाएगा, दो ओम आपका हो गया प्रतिरोध, आंसर हो जाएगा दो ओम। बटे आपको पता होगा कि ठीक है वोल्ट पर एम्पियर को हम क्या कहते हैं? तो ओम कहते हैं। वोल्ट पर एम्पियर को हम क्या कहेंगे? वोल्ट पर एम्पियर को हम क्या कहते हैं? तो बेटा ओम कहते हैं। एकदम याद रखना आपको, बार बार इस तरह का प्रश्न आएगा। नेक्स्ट देखिए, newton per metre square K G Newton metre square per K G square किसकी एस आई इकाई है? तो एक तरफ से देखते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक क्या होता है, सार्वभौमिक नियम क्यों है, जी बराबर होता है क्या, एफ आर स्क्वायर बटे M one into M two, ध्यान में रखिएगा बेटा। और बल का क्या मात्रा हो गया, न्यूटन इंटू क्या हो गया, मीटर स्क्वायर बटा क्या हो गया, तो केजी का स्क्वायर हो गया। तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम या नियतांक का मात्रक क्या होगा, newton metre square per K G square. बेटा एक चीज और ध्यान में रखिएगा कि जी जी जो है ये, ठीक है, जी का मान कितना होता है, तो जी का मान होता है six point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square per K G square. बेटा इसको ध्यान में रखिएगा, खोजा किसने, तो ये मान खोजा था न्यूटन ने, खोजा था न्यूटन ने। मान ज्ञात किया किसने, तो मान ज्ञात किया, ठीक है, आपको मान ज्ञात किया, ये ज्ञात किया था, मान ज्ञात किया किसने, तो हेनरी कैवेंडिश ने मान ज्ञात किया, हेनरी कैवेंडिश ने ज्ञात किया था। तो एकदम ध्यान में रखिएगा, हेनरी कैवेंडिश ने इसका मान ज्ञात किया था, एकदम याद रखिएगा। चलिए, तो गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम हो गया। संवेग, संवेग P बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुना वेग होता है। द्रव्यमान केजी हो गया, मीटर पर सेकेंड इसका मात्रक होगा। दबाव, दबाव प्रेशर होता है, प्रेशर बराबर फोर्स अपॉन एरिया होता है, बराबर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण यानी जी हो गया, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और ये क्या होता है, तो जी आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है। और जी क्या होता है बेटा, तो एकदम याद रखिएगा, F बराबर एम जी होता है, और जी क्या होगा, तो ये आपका इसका यूनिट हो जाता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, क्योंकि ये गुरुत्वीय त्वरण है बेटा। तो ध्यान में रखिएगा आंसर क्या होगा, तो A number universal law of gravitation का मान का यूनिट होता है कितना, तो newton metre square per K G square होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका गया या भूमि से अधिकतम एच ऊंचाई तक पहुंची, इसके ऊपर जाने के दौरान एच के थ्री बटे फोर पर वस्तु में होगी। बच्चे ये वस्तु को हमने ऊपर फेंका, आप सभी बच्चों को पता होगा कि यदि वस्तु को ऊपर फेंका जाए तो आपको पता है u का मान धीरे धीरे घटेगा, घटेगा बेटा। तो जब u का मान घटेगा तो आपको पता है कि ऊपर जाने पर u का मान घट रहा है, यानी काइनेटिक एनर्जी का मान घटेगा और आपको पोटेंशियल एनर्जी का मान बढ़ेगा। बेटा मध्य बिंदु पर ध्यान दीजिएगा, मध्य बिंदु पर क्या होगा, तो दोनों का मान पोटेंशियल एनर्जी बराबर काइनेटिक एनर्जी ये क्या होगा, तो बराबर होगा। लेकिन मध्य बिंदु से ऊपर अगर जाएंगे तो क्या होगा, ठीक है, मध्य बिंदु से ऊपर जाएंगे तो पोटेंशियल एनर्जी का मान आपको बढ़ेगा काइनेटिक एनर्जी की अपेक्षा। और यहाँ देखिए महत्तम ऊंचाई पर जब जाएंगे तो वस्तु में केवल क्या होगा, तो आपको केवल और केवल यहाँ पर क्या होगा, तो बच्चे पोटेंशियल एनर्जी ही होगा, और पी का वैल्यू क्या होगा, एम जी एच होगा, एम जी एच होगा। तो ये ध्यान में रखिएगा। तो मध्य बिंदु पर पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी क्या होगा, बराबर होगा, एकदम याद रखना बच्चे। तो स्थितिज ऊर्जा कम और गतिज ऊर्जा अधिक, स्थितिज ऊर्जा कम गतिज ऊर्जा गलत बात है। सामान्य स्थिति ऊर्जा में ये मध्य बिंदु पर होता है, मध्य बिंदु से ऊपर है बेटा, थ्री बटे फोर का मतलब क्या हो गया, मध्य बिंदु से ऊपर है, एक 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 बोलते एक तिहाई दूरी चला गया है वस्तु, तो स्थितिज ऊर्जा अधिक और गतिज ऊर्जा कम होगा। तो ये ध्यान में रखिएगा, स्थितिज ऊर्जा अधिक और गतिज ऊर्जा क्या होगा, कम होगा।
यदि यदि ये मध्य बिंदु से नीचे रहता तो काइनेटिक एनर्जी का मान अधिक होता, पोटेंशियल एनर्जी का मान कम होता, और मध्य बिंदु से ऊपर रहेगा तो पोटेंशियल एनर्जी अधिक होगा, काइनेटिक एनर्जी का मान क्या होगा, कम होगा जब ऊपर जाएगा बच्चे। तो ध्यान में रखिएगा कि मध्य बिंदु पर दोनों का मान क्या होता है, बराबर होता है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रही हो तो उसका त्वरण क्या होता है। बच्चे एक समान गति से अगर गति कर रही हो तो उसका त्वरण, ध्यान दीजिएगा, एक समान गति, बच्चे एक समान गति से गति कर रहा है तो एक समान गति से गति कर रहा है, ये देखिए इस तरह से, ठीक है, एक समान गति से गति कर रहा है तो आपको पता है ये v है और ये t है, और वेग में परिवर्तन की दर यहाँ पर, ठीक है, एक समान वेग से त्वरण बराबर क्या होता है, वेग में परिवर्तन होता है बेटा, तो v two minus v one हो गया, और वेग एक समान है तो वेग एक समान है तो जीरो बटा टी हो गया, dt हो गया, यानी आपको जीरो ही होगा। तो एक समान वेग का, ठीक है, त्वरण का मान क्या होता है, शून्य होता है। और ध्यान में रखिएगा, और ये देखिए आप आपको अगर वेग में परिवर्तन नियत हो, वेग में परिवर्तन नियत हो, डी डी बटा डी टी बराबर नियत होगा, तो त्वरण क्या होगा, त्वरण आपको त्वरण एक समान होगा, त्वरण क्या होगा, ए एक समान होगा, एक समान होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। तो यहाँ क्या हो गया आपको, ये हो गया। अगर वेग में परिवर्तन क्या होगा तो आपको कम हो जाए तो त्वरण क्या होगा, ऋणात्मक होगा, ए निगेटिव होगा बेटा, एकदम ध्यान में रखिएगा। ये क्या हो गया, निगेटिव हो गया, और निगेटिव त्वरण को ही हम मंदन कहते हैं, निगेटिव त्वरण को ही हम क्या कहते हैं, मंदन कहते हैं। तो एकदम याद रखनी चाहिए आपको, निगेटिव त्वरण को क्या कहेंगे, मंदन कहेंगे, याद रखना है आपको। यहाँ थोड़ी सी बातें आप जानिए, ए बराबर क्या होता है, v minus you बटा टी, आपको पता है। V का मान बेटा ग्रेटर देन you हो तो त्वरण ए क्या होगा, पॉजिटिव होगा। V का मान लेस देन you हो तो आपको पता है त्वरण ए क्या होगा, निगेटिव होगा, और इसे ही मंदन कहते हैं। और v बराबर u हो जाए तो त्वरण ए क्या होगा, जीरो होगा, और इसे ही तो एक समान वेग कहते हैं, इसे ही क्या कहेंगे, एक समान वेग कहेंगे। तो एक समान वेग के लिए त्वरण का मान क्या होगा, शून्य होता है। चलिए बहुत अच्छी बात, आगे देखते हैं। यदि आप एक गिलास को पानी, एक गिलास को पानी और बर्फ से पूरी तरह भरते हैं और बर्फ पूरी तरह गल जाता है तो क्या होगा बेटा, जैसे ही, ठीक है, क्या कह रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है if you if you fill a glass completely with water and ice and the ice is completely melted, what will be happen. तो आप सभी बच्चों को पता है कि बर्फ को जब आप पानी में डाल रहे थे उसी समय बर्फ ने क्या किया कि अपने आयतन के बराबर द्रव का विस्थापन कर दिया, और जब ये पूर्णतः पिघलेगा, पूर्णतः पिघलेगा तो इसके आयतन पर कोई पूर्णतः पिघलने पर, इसके आयतन पिघलने पर, ठीक है, आयतन क्या होगा, पर आयतन अप्रभावित रहेगा, आयतन क्या होगा, अप्रभावित रहता है, ठीक है, हाँ अप्रभावित रहता है, यानी कोई भी परिवर्तन इसके आयतन में नहीं होता है। तो ये ध्यान में आपको रखनी चाहिए, there is no any change in, ठीक है, आपको किसमें, तो वॉल्यूम ऑफ the, ठीक है, मेल्टिंग आइस बेटा, तो कोई परिवर्तन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यह जब डुबा रहे थे बर्फ को उसी समय इसने अपने बराबर आयतन के द्रव का विस्थापन कर दिया होगा। जब ये पिघलेगा तो उसका आयतन क्या होगा, बराबर ही रहेगा, कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो सारी बर्फ बच्चे जल स्तर पूर्ववत रहेगा, जल स्तर क्या होगा, पूर्ववत रहेगा।
ठीक है, ये देखिए the level, water level remains the same होगा, water level remains the same होगा, ध्यान दीजिएगा। उत्प्लावन बल का परिमाण तरल के डैश पर निर्भर करता है। आपको पता है बेटा, यदि किसी वस्तु को आप द्रव में डुबोएं, ध्यान दीजिएगा, यदि किसी वस्तु को द्रव में डुबोएं, तो ये वस्तु को द्रव में डुबा डुबा रहे हैं तो नीचे की ओर, आपको पता है नीचे की ओर लगता है वस्तु का भार, ऊपर की ओर लगता है उत्प्लावन बल। एकदम याद रखिएगा बेटा, ऊपर की ओर क्या लगेगा तो उत्प्लावन बल लगता है, बायंसी फोर्स लगता है, और बायंसी फोर्स बराबर होता है विस्थापित द्रव का भार। ध्यान दीजिएगा, विस्थापित द्रव का भार होता है, द्रव का भार होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। मैंने क्या कहा कि यदि किसी वस्तु को आप द्रव में डुबोते हैं तो ठीक है, वस्तु पर लंबवत ऊपर की ओर एक बल कार्य करेगा, जिस बल को हम उत्प्लावन बल बोलते हैं। यानी buoyancy force always acts upward onto the body. ठीक है, बी बराबर buoyancy force, B U O Y A N C Y, buoyancy force है। और ये जो है, ठीक है, लंबवत वस्तु पर ऊपर की ओर लगता है, लंबवत वस्तु पर ऊपर की ओर लगता है, लंबवत वस्तु पर, ठीक है, वस्तु पर ऊपर की ओर लगता है, ऊपर की ओर लगता है, एकदम याद रखिएगा, ऊपर की ओर लगता है। अब बेटा देखिए, ठीक है, ये क्या होगा, लगता है, तो आपको पता है विस्थापित द्रव का भार होगा, यानी m into जी हो गया। और ये द्रव्यमान क्या होता है, द्रव्यमान बराबर होता है घनत्व इंटू आयतन। बेटा ये आयतन क्या है, तो जितना वस्तु का द्रव में डूबा हुआ भाग है उसका आयतन है। और ये रो क्या है, तो लिक्विड है, किसका, लिक्विड का डेंसिटी है। और जी इंटू जी कर दीजिए बेटा, क्योंकि m बराबर हमने यहाँ पर रो इंटू we कर दिया है। और ये क्या है, तो बच्चे रो रो लिक्विड है, रो लिक्विड मतलब क्या हुआ, तो द्रव का आयतन, द्रव का घनत्व हो गया, द्रव का घनत्व हो गया। और भी इन, ठीक है, वस्तु का द्रव में डूबा भाग है बच्चे, वस्तु का द्रव में, वस्तु का द्रव में डूबा भाग, वस्तु का द्रव में डूबा भाग है, द्रव में डूबे, द्रव में डूबे भाग का आयतन है, डूबे भाग का आयतन है, एकदम ध्यान में रखिएगा इसको, डूबे भाग का यह आयतन होता है। तो बच्चे ठीक है, आपको वह उत्प्लावन बल दो कारकों पर निर्भर करता है। पहला, ठीक है, आपको द्रव का घनत्व, दूसरा वस्तु के डूबे भाग का आयतन। यहाँ देखिए तरल के डैश पर निर्भर करेगा, तरल का यहाँ पर क्या निर्भर करेगा, तो केवल और केवल घनत्व निर्भर करेगा, घनत्व पर निर्भर करेगा। यानी द, ठीक है, the result of buoyancy force या resultant buoyancy force depends on the density of the liquid. याद रखिएगा, द्रव के घनत्व पर निर्भर करेगा, द वस्तु के डूबे भाग के आयतन पर निर्भर करेगा और गुरुत्वीय त्वरण पर निर्भर करता है। चलिए, ब्रह्मांड में किन्हीं दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल, ठीक है, क्या होता है बच्चे, the force of gravity between two bodies in the universe. आपको पता है कि ठीक है, वस्तु के बीच गुरुत्वाकर्षण बल का नियम किसने दिया था, वस्तु के गुरुत्वाकर्षण बल का नियम किसने दिया था, गुरुत्वाकर्षण बल का नियम, ध्यान में रखिए बेटे, बल का नियम ये किसने दिया था? तो ये दिया था आपको न्यूटन ने, न्यूटन ने दिया था। और न्यूटन ने क्या कहा? तो न्यूटन ने कहा कि देखिए, ठीक है, न्यूटन ने कहा दो वस्तु है, ये इसका द्रव्यमान एम वन और इसका द्रव्यमान एम टू है, इसके बीच जो बल लगेगा F, वह ठीक है दोनों वस्तुओं के द्रव्यमानों के गुणनफल का समानुपाती होगा और उसके बीच की दूरी के वर्ग का व्युत्क्रमानुपाती होता है। एकदम ध्यान में रखिएगा, the force of force between two bodies is directly proportional to ठीक है product of masses of the body and inversely proportional to square of distance between them. तो ध्यान में रखिए बेटे, ब्रह्मांड में दो निकायों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल उनके द्रव्यमानों के योग, गलत बात है, उनके बीच की दूरी उनके द्रव्यमानों के गुणनफल का समानुपाती होगा, यानी प्रोडक्ट ऑफ their masses होगा, एकदम याद रखिएगा। और F बराबर ये दोनों को मिला देते हैं तो F बराबर G M one M two बटा क्या होगा, आर स्क्वायर होगा, जहां G को यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं, एकदम याद रखिए, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहा जाता है, एकदम याद रखिए बेटे, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कहते हैं। और G का यूनिट क्या होता है, कांस्टेंट कहते हैं। G बराबर क्या होगा, तो G बराबर हो गया एफ आर स्क्वायर बटे M one into M two, M one into M two बच्चे newton metre square per K G square होगा इसका वैल्यू। चलिए बहुत अच्छी बात है, यूनिट हो गया, इसका वैल्यू होता है six point six seven into ten to the power minus, ठीक है आपको इलेवन, ठीक है, newton metre square per K G square होता है। नेक्स्ट देखिए बेटा, दूरदृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति नेत्र के किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहां पर बनता है? तो बच्चे दूरदृष्टि, दूरदृष्टि क्या होता है भाई, दूरदृष्टि क्या होगा? तो दूरदृष्टि एकदम याद रखिएगा, इसको बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया। क्या बोलते हैं? हाइपरमेट्रोपिया या फार साइटेडनेस बोलते हैं। दूरदृष्टि दोष बेटा, दूरदृष्टि दोष क्या क्या घटनाएं होंगी इसमें? दूरदृष्टि दोष में दूर अच्छा दिखेगा, दूर कैसा दिखेगा? तो दूर आपको अच्छा दिखता है, ठीक है, दूर अच्छा, निकट आपको प्रभावित रहता है, निकट प्रभावित, निकट आपका प्रभावित रहता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, निकट क्या होगा? प्रभावित रहता है। दूर अच्छा दिखेगा और निकट प्रभावित होगा, दूर अच्छा दिखेगा, निकट प्रभावित होगा, एकदम याद रखिएगा। तो दूर दृष्टि दोष में क्या होगा भाई? तो दूर अच्छा दिखेगा, निकट आपको क्या होगा? प्रभावित होगा। और क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए बेटा, क्या होगा, ठीक है, आपको नेत्र लेंस, ध्यान दीजिएगा, नेत्र लेंस आपका पतला हो जाएगा, नेत्र लेंस पतला हो जाएगा, ठीक है, पतला हो जाएगा, जिसके कारण हो जाएगा, जिसके कारण क्या होगा, प्रतिबिंब रेटिना के बाद बनता है, प्रतिबिंब रेटिना के बाद बनेगा, नेत्र लेंस पतला हो जाएगा और फोकस दूरी आपकी क्या होगी, यहां पर इंक्रीज कर जाएगी, फोकस दूरी इंक्रीज हो जाएगा। और ठीक है, प्रतिबिंब प्रतिबिंब रेटिना के बाद बनता है, रेटिना के बाद बनता है, एकदम ध्यान में रखिएगा, रेटिना के बाद बनता है, बाद बनता है।
यानी image formed after retina, retina के पीछे बनता है बेटा, रेटिना के आगे बनता है ना, रेटिना के क्या होगा, पीछे नहीं, रेटिना के क्या होगा, आगे निर्मित होगा। तो एकदम याद रखना है, रेटिना के कहाँ बनता है, तो प्रतिबिंब रेटिना के बाद बनता है, याद रखना बेटा, रेटिना के ठीक है आगे। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा, in front of the retina, ये देखिए इसीलिए गड़बड़ हो रहा था, हिंदी देखिएगा तो गड़बड़ होगा। मैंने कहा कि चूंकि इतना ज्यादा फोकस दूरी हो जाता है कि इमेज जो है रेटिना के बाद बनता है, ये रेटिना है, रेटिना के बाद इस साइड में रेटिना के बनेगा बच्चे, तो इन फ्रंट ऑफ रेटिना पहले नहीं होगा, बिहाइंड the retina होगा, तो रेटिना के पीछे होगा। ध्यान में रखिएगा बेटा, ये कंफ्यूजन होता है जब, तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों ऑप्शन देखना पड़ेगा। मैंने कहा कि प्रतिबिंब रेटिना के बाद बनता है, यानी ये रेटिना है, रेटिना के बाद बनेगा, और इंग्लिश से देखिए क्लियर हो गया, इन फ्रंट ऑफ पहले नहीं हुआ, नहीं होगा बच्चे, क्या होगा, बिहाइंड the retina होगा, ठीक है। तो आपको आंसर हो जाएगा कौन, तो डी नंबर आपका आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए बेटा, ऊर्जा न तो उत्पन्न किया जा सकता न ही नष्ट की जा सकती है, वह एक दूसरे से, यह क्या कहलाता, ऊर्जा संरक्षण का नियम कहलाता। ध्यान में रखिएगा, ऊर्जा संरक्षण का नियम कहलाता है। और ठीक है बच्चे, ऊर्जा संरक्षण न तो ऊर्जा, ऊर्जा संरक्षण का नियम जो है इसके आधार पर क्या होता है, ऊर्जा संरक्षण का नियम इसके आधार पर क्या होगा, तो बच्चे एकदम याद रखना है कि total total energy, total mechanical energy, either आपको काइनेटिक एनर्जी और आइदर आपको पोटेंशियल एनर्जी का जो योगफल होगा वो हमेशा नियत होता है। इसे ही ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं, यानी total energy of the system is always conserved. बच्चे द्रव्यमान संरक्षण का नियम आपको पता है कि रिएक्शन से पहले, अभिक्रिया के पहले, अभिक्रिया के पहले, अभिक्रिया के पहले और अभिक्रिया के बाद, अभिक्रिया के पहले और ठीक है अभिक्रिया के बाद, ठीक है कुल द्रव्यमान नियत होता, और अभिक्रिया के बाद, अभिक्रिया के बाद, ठीक है अभिक्रिया के बाद कुल द्रव्यमान आपको क्या होगा, नियत होगा। द्रव्यमान नियत होता है, मास आपको नियत होता है, मास नियत होता है, और इसी घटना को हम क्या बोलते हैं, तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम कहते हैं। एंट्रोपी क्या होता है बेटा, एंट्रोपी एस बराबर क्या होता है, क्यू बाई टी होता है, क्यू बाई टी होता है, यानी कुल उष्मा बटे तापमान के अनुपात को हम एंट्रोपी कहते हैं। ये भी किसी निकाय का हमेशा नियत होगा, तो ये बातें याद रखनी चाहिए। तो आंसर होगा ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक कार एक बहिर्गत भाग से गिरती है और जीरो पॉइंट नाइन सेकेंड में भूमि पर गिरती है। मान लीजिए जी बराबर इतना है, इसके दौरान इसकी चाल कितनी होगी। बच्चे आपको पता है बहिर् बहिर्गत भाग से आपको ये गिर रहा है, यहाँ देखिए यहाँ से गिर रहा है, यहाँ से यहाँ तक आने में इसको कितना टाइम लगा, जीरो पॉइंट नाइन सेकेंड लगा। और आपको पता है v बराबर क्या होता है, तो u plus G T होगा। क्यों, महत्तम ऊंचाई पर बेटा मैंने कई बार बताया है, महत्तम ऊंचाई पर वेग का मान शून्य होता है। याद रखना बेटा, ये इस कॉन्सेप्ट को पकड़ के रखिए। महत्तम ऊंचाई पर u बराबर क्या हुआ, जीरो हो गया, तो v का मान देखिए नाइन पॉइंट एट या दस लेने के लिए बोल रहा है, दस ले लीजिए, गुना कितना सेकेंड, जीरो पॉइंट नाइन सेकेंड, तो बेटा ये नौ मीटर पर सेकेंड होगा, ठीक है, नौ मीटर पर सेकेंड आपका वेग होगा। V बराबर u plus G T, यानी गति के प्रथम समीकरण का यूज किए और v बराबर u plus G T से आप निकाल लिए वेग का मान। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
विकल्पों में निम्नलिखित कथनों में कौन सा गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम द्वारा समझाया नहीं गया है? बच्चे पृथ्वी की ओर, पृथ्वी के चारों चंद्रमा की गति, चंद्रमा और सूर्य के कारण ज्वार भाटा। बच्चे आपको पता है सूर्य और पृथ्वी, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण, सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण आपको क्या होता है? संयुक्त गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण आपको, गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण आपका क्या होता है? गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण आपको, प्रभाव के कारण क्या होगा? तो भाई जी ये चंद्रमा और सूर्य, और सूर्य और चंद्रमा के संयुक्त गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के कारण ही ज्वार भाटा होगा। वह बल जो हमें धरती से बांधे रखती है, वह बल जो हमें धरती से बांधे रखती है वह कौन है? तो ये भी गुरुत्वाकर्षण बल है। बच्चे आपको पता है कि W बराबर क्या होता है? एम जी होता है। W बराबर क्या होगा? एम जी होगा। पृथ्वी के चारों चंद्रमा की गति, ये भी गुरुत्वाकर्षण बल है बच्चे। सभी ये तीनों जो है आपको गुरुत्वाकर्षण बल है। लेकिन ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति, ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति, बच्चे सूर्य के चारों ओर ग्रह की गति होती है, ना कि, ठीक है, आपको ये सभी गुरुत्वाकर्षण बल हो गया, ग्रेविटेशन, ठीक है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के द्वारा ये गवर्न होता है, लॉ ऑफ ग्रेविटेशन के द्वारा यह गवर्न होगा, ग्रेविटेशन के द्वारा गवर्न होगा। लेकिन ग्रहों के चारों ओर, ग्रहों के चारों ओर सूर्य की गति नहीं होती, सूर्य के चारों ओर ग्रह की गति होती है, सूर्य के चारों ओर ग्रह की गति होती है, चारों ओर ग्रह गति करता है और ग्रह गति करेगा, ग्रह की गति होगी। यह गति कभी भी आपको किसके तरफ नहीं होता है? तो बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा कि ठीक है, ग्रह के चारों तरफ सूर्य गति नहीं करता, सूर्य के चारों तरफ गति करता है ग्रह, ठीक है, एकदम याद रखिएगा, सूर्य के चारों तरफ ग्रह गति करेगा, ध्यान में रखिए बेटा। ग्रह गति का नियम किसने दिया था? ग्रह गति का नियम, ग्रह गति का नियम यानी लॉ ऑफ, लॉ ऑफ, ठीक है, लॉ ऑफ प्लानिटरी मोशन, ग्रह गति का नियम किसने दिया था? तो ग्रह गति का नियम दिया था केपलर ने। किसने दिया था? केपलर नामक वैज्ञानिक ने दिया था। केपलर ने तीन ग्रह गति के नियम दिए थे। प्रत्येक, ठीक है, ग्रह जो है सूर्य के चारों तरफ दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है, ये नियम इन्होंने दिया था। और दूसरा नियम दिया था कि देखिए, ठीक है, क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर हमेशा क्या होगी? नियत होगी। तीसरा दिया था कि आवर्तकाल का वर्ग महत्तम अक्ष के घन का क्या होगा? समानुपाती होता है। तो ये ध्यान में आपको रखनी चाहिए। बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछा जाता है, बार बार आपसे इस तरह का प्रश्न पूछा जाता है, ध्यान में रखना बेटा। चलिए हम लोग बात कर रहे हैं आगे, तो ग्रह गति का नियम किसने दिया था? केपलर ने दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा सोलह ग्राम ऑक्सीजन में ऑक्सीजन के परमाणु होते हैं। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, सोलह ग्राम ऑक्सीजन में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होंगे? तो आप सभी बच्चों को पता है कि नंबर ऑफ एटम्स कैसे निकालते हैं सर। तो हम नंबर ऑफ एटम्स निकालते हैं, एकदम याद रखिएगा। क्या करेंगे तो number of moles, number of moles, ठीक है, और क्या होगा, गुना आपको एवोगाद्रो नंबर, ये होता है बच्चे, एवोगाद्रो नंबर होता है। तो अब देखिए नंबर ऑफ मोल्स, छोटका एम बटा क्या हुआ, बड़का एम, तो ऑक्सीजन ओ टू होता है, ऑक्सीजन ओ टू होता है, और दो गुना सोलह मॉलिक्यूलर वेट कितना हो गया, बत्तीस ग्राम हो गया बेटा। तो ये देखिए क्या कर दीजिए, ठीक है, गुना Avogadro number six point zero two two into ten to power twenty three, और एक अणु में परमाणु, एक अणु में परमाणु, ये भी होता फार्मूला के साथ, एक अणु में परमाणु, तो एक अणु ऑक्सीजन में कितना परमाणु है, दो परमाणु है बेटा। तो क्या करेंगे, तो सोलह बटे, ठीक है, आपको बत्तीस गुना क्या होगा, ठीक है, six point zero two two into ten power twenty three गुना क्या दो, काट दीजिए, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस कट गया, six point zero two two into ten power twenty three परमाणु हो गया। आंसर देखिए कहाँ पर है भाई, तो six point zero two two into ten twenty three है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा। एकदम ध्यान में रखिए बेटा, क्या कह रहा हूं मैं कि जब भी नंबर ऑफ एटम्स निकालना होगा तो क्या करेंगे, आपका प्रिंसिपल क्या कहता है कि नंबर ऑफ मोल्स निकाल लीजिए, नंबर ऑफ मोल्स निकाल लीजिए, गुना क्या कर लीजिए, एवोगाद्रो नंबर कर लीजिए, गुना क्या कर लीजिए, तो एक अणु में परमाणु, एक अणु में परमाणु की संख्या, परमाणु की संख्या कर लेंगे। तो ये ध्यान में आपको रखनी चाहिए। नंबर ऑफ मोल्स क्या होता है, छोटका एम बटा बड़का एम, गुना क्या है Avogadro number six point zero two two into ten twenty three गुना क्या दो कर लीजिए, आपको निकल जाएगा, ठीक है, इसका परमाणु का संख्या ध्यान में रखना है बेटा। नेक्स्ट देखिए, निम्न में किस कौन सी धातु उभयधर्मी ऑक्साइड का निर्माण करता है, तो बेटा उभयधर्मी ऑक्साइड कौन बनाएगा, एम्फोटेरिक ऑक्साइड की बात कर रहे हैं, उभयधर्मी यानी एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन कौन बनाएगा, एम्फोटेरिक ऑक्साइड कौन बनाता है, तो भाई साहब ये देखिए, ये आपको एल्युमिनियम, ये देखिए लेड, ये देखिए आपको जिंक, ये देखिए आपको टीना, ये सभी एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाता है। बटे A L two O three बेटा जिंक ऑक्साइड, बेटा एस एन ओ टू, बेटा लेड ऑक्साइड, ये सभी क्या होते हैं, तो अम्ल और क्षारक दोनों की भांति व्यवहार करेगा। एसिड और बेसिस, अम्ल और क्षारक दोनों की भांति व्यवहार करता है, क्षारक की भांति यह व्यवहार करता है, एकदम याद रखिए भांति व्यवहार होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है और बार बार पूछे जाने वाला है। तो आंसर क्या होगा, एल्युमिनियम हो जाएगा, एल्युमिनियम हो जाएगा, तो ध्यान में रखिएगा इसको। मेंडलीफ के आवर्त सारणी में निम्नलिखित समूह में किस तत्व को बाद में तालिका में जगह दिया गया है? देखिए मेंडलीफ ने एक्का नाम से, किस नाम से, एक्का, ठीक है, मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी में क्या किया, मेंडलीफ ने मेंडलीफ ने एक्का नाम से, मेंडलीफ ने एक्का, ई के ए, एक्का नाम से, नाम से तत्वों को, नाम से तत्वों को, तत्वों को, ठीक है, आवर्त सारणी में रखा, तत्वों को आवर्त सारणी में रखा बेटा, आवर्त सारणी में रखा, ध्यान में रखेगा किस नाम से, तो एक्का नाम से आवर्त सारणी में रखा। कौन कौन तत्व बेटा, तो कौन कौन, स्कैंडियम, ठीक है, गैलियम, स्कैंडियम, गैलियम और ठीक है आपको जर्मेनियम, ठीक है। स्कैंडियम को इन्होंने क्या कहा, तो स्कैंडियम को ध्यान में रखिएगा बेटा, स्कैंडियम को इन्होंने क्या कहा, तो एक्का बोरोन, क्या कहा दिया, एक्का बोरोन, ध्यान दीजिएगा, एक्का बोरोन के नाम से इन्होंने रखा था, एक्का बोरोन, ठीक है। और आपको गैलियम को क्या कहा था, तो बच्चे एक्का, ठीक है, एक्का, गैलियम को क्या कहा था, तो एक्का, ठीक है, एक्का सिलिकॉन, ठीक है, जर्मेनियम को, और एक्का एल्युमिनियम क्या हुआ, गैलियम को, एक्का एल्युमिनियम, गैल्युमिनियम, थे, एक्का एल्यूमिनियम एल्युमिनियम, एक्का एल्युमिनियम किसको, एक्का एल्युमिनियम हो गया कौन, गैलियम को, और एक्का सिलिकॉन, एक्का सिलिकॉन जर्मेनियम को इन्होंने कहा था। ध्यान में रखिएगा, ये तीन तत्व को इन्होंने बाद में रख मतलब रख दिया था एक्का नाम से, बाद में ये पता किया गया तो एक्का एक्का बोरोन स्कैंडियम, एक्का एल्युमिनियम गैलियम, एक्का सिलिकॉन जर्मेनियम होता है, एक्का सिलिकॉन जर्मेनियम होता है बेटा। तो स्कैंडियम, गैलियम और क्या हुआ, जर्मेनियम, स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम। मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में बेटा ध्यान में रखना है, बार बार क्वेश्चन पूछता है, परमाणु भार के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया। मेंडलीफ ने के आवर्त सारणी में सात आवर्त और ठीक है आपको नौ वर्ग थे, सात आवर्त और नौ वर्ग थे, ध्यान दीजिए बेटा। अब क्या करें, समान रूप से एक उदासीनीकरण अभिक्रिया को किस रूप में लिखा जाता है? तो जब भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की बात करते हैं, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की बात करेंगे, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की बात करें बेटा तो क्या होता है, तो acid plus base, acid plus क्या होगा, बेस होगा, तो ये सॉल्ट और वाटर का निर्माण करेगा, सॉल्ट और वाटर का निर्माण करेगा। यहां देखिए एच सी एल प्लस क्या होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, तो ये क्या बन गया, तो आपको लवण बन गया, सॉल्ट बन गया और ये जल बाहर निकल गया। तो ध्यान में रखिएगा कि आपको एच सी एल और सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलकर के लवण और जल का निर्माण करता है। तो जब भी उदासीनीकरण न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन की बात होगी तो क्षार प्लस अम्ल मिलकर के लवण और क्या बनाएगा, जल का निर्माण करेगा, लवण और जल का निर्माण करेगा। एकदम याद रखिए, when acid reacts with base then it forms, ठीक है, आपको salt and water, this reaction is known as neutralization reaction. बेटा एकदम याद रखना है, बार बार पूछेगा आपसे क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिए, एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होता है? अच्छा क्वेश्चन है, आपको पता है बेटा क्या कि हाइड्रोकार्बन मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, hydrocarbon is of two types. बच्चे हाइड्रोकार्बन है क्या, तो कार्बन प्लस हाइड्रोजन के यौगिक होते हैं हाइड्रोकार्बन, कार्बन प्लस हाइड्रोजन के यौगिक, यह मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं। पहला क्या होगा, तो आपको पता है पहला होता है क्या, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, संतृप्त, इसी संतृप्त हाइड्रोकार्बन को जिसमें कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड होता है इसको एल्केन कहते हैं बेटा, एल्केन कहते हैं। और इसका सूत्र क्या होता है, C N S two N plus two, C N S two N plus two होता है। दूसरा देखिए असंतृप्त होता है, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन, और इसमें या तो डबल बॉन्ड होगा, डबल बॉन्ड होगा कार्बन कार्बन में डबल बॉन्ड, या कार्बन कार्बन में ट्रिपल बॉन्ड होगा। अगर असंतृप्त की बात करें कार्बन कार्बन में डबल बॉन्ड, तो ये होता है एल्कीन। क्या होता है, एल्कीन होता है, और ये फॉर्मूला होता है C N S two N. और कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड में बात करेंगे तो इसको बोलते हैं एल्काइन। क्या होता है, एल्काइन होता है, और इसका फॉर्मूला होता है C N S two N minus two, C N S two N minus two होता है। देखिए क्वेश्चन में क्या कर रहा है, एल्केन, तो C N S two N plus two, C N S two N plus two हो जाएगा एल्केन का सूत्र। बेटा पहला कंपाउंड इसका मीथेन होगा सी एच फोर, दूसरा compound ethane C two H six ये होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कर रहा है, किसने अपनी आवर्त सारणी में अंतरालों के आधार पर भी कुछ और खोजे खोज खोजे जाने वाले तत्वों के अस्तित्व की भविष्यवाणी की थी? तो मेंडलीफ ने बेटा। मेंडलीफ का देख लेते हैं क्या क्या बात कर रहे हैं। डोबोरिनियर डोबोरिनर ने डोबोरिनर ने डोबोरिनर ने त्रिक नियम दिया था। डोबोरिनर ने क्या दिया था? त्रिक नियम, ट्रायड लॉ दिया था, त्रिक नियम दिया था। ध्यान में रखिएगा बेटा, त्रिक नियम दिया था। तीन तीन तत्वों की श्रेणी बनाई। मोसले ने परमाणु संख्या के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया, परमाणु संख्या के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया, एकदम याद रखिएगा, परमाणु संख्या के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया। न्यूलैंड ने अष्टक नियम दिया था। न्यूलैंड ने क्या दिया था? न्यूलैंड ने, ठीक है, अष्टक नियम दिया था, ऑक्टेव रूल दिया था, अष्टक नियम दिया था। ध्यान में रखिएगा बेटा, अष्टक नियम इन्होंने दिया था। किसने? न्यूलैंड ने। और ठीक है, आपको पता है कि मेंडलीफ ने तत्वों को परमाणु भार के आधार पर लगाया था बच्चे, परमाणु भार के आधार पर लगाने का काम किया था। और ठीक है, मेंडलीफ ने ही अपने आवर्त सारणी में बहुत सारे खाली स्थान छोड़ दिए थे जो बाद में नए नए तत्वों के आविष्कार को प्रभावित किया था। तो उनहत्तर का क्या हो जाएगा? सी नंबर आपका आंसर होगा। एकदम ध्यान में रखना है, बार बार इस तरह का प्रश्न आपसे पूछेगा। नेक्स्ट देखिए, जब कॉपर ऑक्साइड को हाइड्रोजन के साथ गर्म किया जाता है तो तांबा धातु और जल का निर्माण होता है। इस क्रिया में हाइड्रोजन का हाइड्रोजन के साथ क्या होता है बच्चे? हाइड्रोजन के साथ क्या होता है? देखिए कॉपर ऑक्साइड ले लीजिए, copper oxide C U two O ले लेते हैं, प्लस आपको क्या लिए तो बच्चे हाइड्रोजन के साथ गर्म करते हैं, हाइड्रोजन के साथ गर्म करते हैं। ये देखिए कॉपर तो बाहर निकल गया, C U two C U बन गया, अब प्लस एच टू ओ गैस बन गया। यहां देखिए बेटा, पहले हाइड्रोजन में जल था जी? नहीं था, हाइड्रोजन में जल आ गया। हाइड्रोजन में पहले जल ऑक्सीजन था? नहीं था बेटा। तो हाइड्रोजन में क्या हुआ, यहाँ पर ऑक्सीजन आ रहा है। हाइड्रोजन में जब ऑक्सीजन आ गया तो ये ऑक्सीडेशन हो गया, यानी हाइड्रोजन का आपको क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, यानी हाइड्रोजन में ऑक्सीजन की संख्या बढ़ गई, इस घटना को हम ऑक्सीकरण कहते हैं। तो यहाँ हाइड्रोजन का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण हो रहा है। हाइड्रोजन का क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण होता है। बेटा एकदम याद रखना है, ऑक्सीजन की संख्या में अगर वृद्धि होगी, इलेक्ट्रॉन त्याग होगा, और ठीक है विद्युत धनात्मक तत्व, विद्युत धनात्मक तत्व यानी इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट की संख्या में वृद्धि होगी। विद्युत धनात्मक तत्व की संख्या में अगर वृद्धि होती है, इस पूरी प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं, ऑक्सीडेशन कहते हैं। एकदम याद रखिए, ऑक्सीडेशन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, सीरियम, ठीक है, सीरियम अट्ठावन तत्वों को डैश ब्लॉक का सदस्य कहा जाता है। तो बच्चे ये सीरियम जो होता है वो एफ ब्लॉक का सदस्य है, सीरियम एफ ब्लॉक का सदस्य, एकदम याद रखिए सीरियम कौन सा ब्लॉक है, एफ ब्लॉक का। लेकिन यहीं पर अगर क्या रहता तो बच्चे एक्टिनाइड्स होता है तो वो क्या हो जाता है, तो आपको ठीक है एक्टिनाइड्स होता है, आपको पता है बेटा क्या कहते हैं, यहाँ देखिए लेंथेनम, लेंथेनाइड्स कहां से कहां तक होता है, तो लेंथेनाइड्स में आपको पता है संतावन से इकहत्तर होता है, संतावन से इकहत्तर, संतावन जो है वो लेंथेनम है, संतावन क्या है, लेंथेनम है। लेकिन वास्तविक रूप से आपको ठीक है ये चौदह तत्व जो है, चौदह तत्व कहां से शुरू होता है, ये अंठावन से शुरू होगा। अंठावन क्या है, सीरियम है बेटा, देखिए सीरियम है, सीरियम है, सीरियम है बेटा, देखो बोलते हैं सीरियम है, सी ई सीरियम है अंठावन। बच्चे ये कौन सा ब्लॉक है, फोर एफ ब्लॉक एलिमेंट है, फोर एफ ब्लॉक एलिमेंट होता है। लेकिन आपको जो ठीक है, जो आपका लेंथेनम है इसकी परमाणु संख्या संतावन है और ये डी ब्लॉक एलिमेंट है, डी ब्लॉक एलिमेंट है, एकदम ध्यान में रखिएगा, डी ब्लॉक एलिमेंट होता है। और ठीक है, ये जो आपको एलिमेंट्स है बच्चे, आपको पता होनी चाहिए कि पी ब्लॉक एलिमेंट में ठीक है आपको क्या होता है, तो धातु, अधातु और उपधातु तीनों आता है, धातु, अधातु और क्या होगा, उपधातु तीनों आएगा, धातु, अधातु और उपधातु तीनों आता है। जबकि एस ब्लॉक में ठीक है क्षार धातु और क्षारीय मृदा धातु, क्षार धातु और क्या होगा, क्षारीय मृदा धातु आएगा, क्षार धातु या क्षारीय मृदा धातु आता है, एकदम याद रखिए बेटा, कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। और डी ब्लॉक में क्या होगा, संक्रमण धातु होता है, संक्रमण धातु डी ब्लॉक में क्या होता है, तो संक्रमण धातु होता है, संक्रमण धातु होगा, एकदम याद रखिए संक्रमण धातु होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंसर हो जाएगा एफ ब्लॉक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या करा, लिथियम, सोडियम और पोटेशियम में क्या समानता है। तो बच्चे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम प्रथम वर्ग के तत्व हैं, प्रथम वर्ग के तत्व हैं लिथियम, उसके बाद सोडियम और पोटेशियम, ये क्या है, तो फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट है, फर्स्ट ग्रुप एलिमेंट है। और ये क्या है, तो बच्चे ये अल्कली मेटल्स है, अल्कली मेटल्स है। और ये क्या है, अल्कली मेटल्स है, क्षार धातु है, क्षार धातु है बच्चे, क्षार धातु होता है। और सबके अंतिम कक्षा में क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन होगा। तो देखिए यह अक्रिय तत्व है, गलत बात है, अंतिम कक्षा में दो या क्या होना चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो ऐसा है नहीं, ठीक है। ये क्षारीय मृदा तत्व है, गलत बात है, क्षारीय मृदा तत्व सेकेंड ए वर्ग का तत्व होगा, सेकेंड ए वर्ग का तत्व होगा, जैसे ठीक है आपको मैग्नीशियम, जैसे कैल्शियम, ठीक है, आ बेरिलियम, ये सब हो गया, सेकेंड ए वर्ग का तत्व होता है। बच्चे ये ऑक्साइड नहीं बनाते, गलत बात है, बनाते हैं, ठीक है। इनके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है, तो आंसर क्या होगा, बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम क्षार धातु होता है, फर्स्ट वर्ग का तत्व होता है, अल्कली मेटल्स है, क्षार धातु है, तो एकदम इसको ध्यान में रखनी चाहिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा क्या कह रहा है, यहां देखिए, ठीक है, जब मेंडलीफ ने अपना काम शुरू किया तब कितने तत्व थे। बच्चे मेंडलीफ ने जब अपना ठीक है आवर्त सारणी दिया था, तो मेंडलीफ के आवर्त सारणी में मैं अभी थोड़ी देर पहले ही बता रहा था कि मेंडलीफ ने ठीक है आपको क्या किया, परमाणु भार के आधार पर तत्व को व्यवस्थित किया, परमाणु भार के आधार पर तत्व का व्यवस्था किया, परमाणु भार के आधार आधार पर ठीक है तत्व को लगाया, तत्वों को व्यवस्थित किया, तत्वों को व्यवस्थित किया, किसके आधार पर, परमाणु भार के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया, एकदम याद रखिए व्यवस्थित किया। और मेंडलीफ की आवर्त सारणी में बच्चे नौ वर्ग और सात आवर्त थे, नौ वर्ग सात आवर्त। इन्होंने अपने समय तक के ज्ञात तिरसठ तत्वों को व्यवस्थित किया। कितने तत्व? तिरसठ तत्वों को व्यवस्थित करने का प्रयास किया, तो याद रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा two C U plus O two, two C U बन गया, किसका उदाहरण है बच्चे? ये देखिए टू सी यू बन गया, यानी जब दो या दो से अधिक अभिकारक आपस में संयोग कर एक यौगिक का निर्माण करता है तो उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं, संयोजन अभिक्रिया कहते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन कहते हैं। अब बच्चे देखिए अपघटन, यदि कैल्शियम कार्बोनेट को गर्म करते ये दो भाग में टूट करके दो यौगिक बनाता, calcium oxide plus carbon dioxide बनाता, तो यह अपघटन अभिक्रिया है। दोहरी विस्थापन क्या बोलते हैं? दो बार आयनों का विस्थापन होता है, दो बार आयन विस्थापित होता है, दो बार आयनों का विस्थापन होता है।
आयनों का विस्थापन होता है। तो ऐसी अभिक्रिया को हम विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। आयनों का विस्थापन होगा तो दोहरी विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। यदि अधिक क्रियाशील धातु कम क्रियाशील धातु को विस्थापित कर उस अभिक्रिया में जुड़ जाएगा तो ऐसी अभिक्रिया को हम क्या कहेंगे, तो बच्चे विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट देखिए, ठीक है, जल के सापेक्ष आणविक द्रव्यमान की गणना करें। अच्छा क्वेश्चन है बेटा, जल के सापेक्ष आणविक द्रव्यमान बच्चे एच टू ओ है, एच टू ओ है, जल है। अब देखिए दो गुना एक अब प्लस सोलह कर दीजिए, यानी क्या हो गया अठारह ए एम यू हो गया, एटॉमिक मास यूनिट हो गया। जल जो है, जल जल आपको पता है कि जल जो है वह, ठीक है, वह <coughs> क्या है तो सर्वात्रिक विलायक है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट होता है, सर्वाधिक विलायक। क्यों होता है सर्वाधिक विलायक जल? तो बच्चे ठीक है, इसका द्विध्रुव आघूर्ण का मान अधिक होता है। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होगा, द्विध्रुव आघूर्ण का मान अधिक होता है, एकदम याद रखिएगा, ठीक है। डायपोल मोमेंट का मान क्या होगा, आघूर्ण का मान अधिक होगा, मान अधिक होगा, जिसके कारण मान अधिक होगा, जिसके कारण आपको सर्वात्रिक विलायक होगा। फिर देखिए जल जो है वह क्या है, तो बच्चे जल जो है याद रखिएगा यह या इसके इसका क्वथनांक अधिक होता है, इसका क्वथनांक अधिक होता है, यानी बॉइलिंग पॉइंट इसका क्या होगा, क्वथनांक क्वथनांक अधिक होता है। क्यों होता है क्वथनांक अधिक? तो क्वथनांक अधिक इसीलिए होगा क्योंकि आपको पता है बेटा कि ये क्या होता है, तो ये ध्यान में रखिएगा, विशिष्ट उष्मा इसकी अधिक है, विशिष्ट उष्मा अधिक है, विशिष्ट उष्मा इसकी क्या होती है, अधिक होती है, जिसके कारण जल क्या होगा, तो बच्चे इसका क्वथनांक अधिक होगा। तो देख लीजिए कितना होगा, तो बच्चे ये हो जाएगा अठारह you atomic mass unit. एक एम यू बराबर कितना होता है, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा, एक एम यू बराबर होता है, एक एम यू बराबर होता है one point six six into ten to the power minus twenty seven K G होता है, तो ध्यान में रखिएगा, या माइनस ट्वेंटी फोर ग्राम होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा। यहां देखिए, एक विलयन में पानी की तीन सौ बीस ग्राम मात्रा में सामान्य नमक की मात्रा तैंतीस ग्राम है। द्रव्यमान प्रतिशत द्वारा द्रव्यमान के संदर्भ में विलयन की सांद्रता ज्ञात कीजिए। देखिए आसान क्वेश्चन है, विलयन की सांद्रता बराबर क्या होता है, तो विलयन की सांद्रता बराबर क्या होगा, तो सबसे पहले विलय का मान, विलय का द्रव्यमान, ठीक है, क्या होगा, विलय का द्रव्यमान, ध्यान रखिए बेटा, विलय का द्रव्यमान, विलय का मास बटा क्या हो गया, विलयन का मास, विलयन का द्रव्यमान, विलयन का द्रव्यमान हो गया, गुना क्या एक सौ कर दीजिए, गुना कर दीजिए एक सौ बेटा। तो विलय का मास कितना है, तैंतीस ग्राम है, विलयन का कितना हो गया, तो तीन सौ बीस और प्लस क्या तैंतीस, गुना क्या एक सौ, तो तैंतीस बटा क्या तीन सौ तिरपन, ठीक है, गुना क्या एक सौ, तो तैंतीस सौ, तो लगभग ये कितना हो जाएगा, तो बेटा एकदम इंपॉर्टेंट है, ये हो जाएगा nine point three five percent, nine point three five percent हो गया, कुछ भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इस असंतृप्त हाइड्रोकार्बन उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजन जोड़ते हैं। देखिए असंतृप्त हाइड्रोकार्बन दो चीज आपको पता है कि इसको बोलते हैं हाइड्रोजनेशन रिएक्शन। कौन सा? हाइड्रोजनीकरण बोलते हैं, हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन कहेंगे, हाइड्रोजनेशन कहते हैं। हाइड्रोजनेशन में क्या होगा, तो यह असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, डबल बॉन्ड, या असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है ट्रिपल बॉन्ड, ये क्या करेगा, तो हाइड्रोजन को आपस में जोड़ लेगा और फिर जाकर के क्या करेगा बेटा, तो एकदम याद रखिएगा, निकल उत्प्रेरक या आपको, ठीक है, पैलेडियम, ठीक है, निकेल या पैलेडियम की उपस्थिति में ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन का निर्माण कर लेगा। इसी के द्वारा हम लोग क्या करते हैं तो बच्चे, ठीक है, वनस्पति घी से डालडा का निर्माण करते हैं। वनस्पति घी बन गया क्या, वनस्पति घी से डालडा का निर्माण होता है और ये जलेगा कम बच्चा, डालडा का निर्माण होता है। तो निकेल और कैडमियम, निकेल और पैलेडियम, निकेल और पैलेडियम की मदद से हम इसमें जोड़ते हैं। किस क्या जोड़ते हैं तो हाइड्रोजन को जोड़ने का काम होता है और इस अभिक्रिया को क्या बोलते हैं, हाइड्रोजनीकरण रिएक्शन कहते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मेंडलीव की आवर्त सारणी में तालिका निकेल डैश से पहले दिखाया गया है। तो बच्चे तालिका में निकेल को कहाँ दिखाया गया है तो एकदम ध्यान में रखिएगा, फेरस, कोबाल्ट और निकेल, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, फेरस, कोबाल्ट और निकेल ये तीनों जो है लौह चुंबकीय पदार्थ बेटा। छब्बीस इसकी परमाणु संख्या, सत्ताईस और ये अट्ठाईस होता है। और ये क्या है, लौह चुंबकीय पदार्थ है, लौह चुंबकीय पदार्थ है, लौह चुंबकीय पदार्थ है। तो ठीक है, आपको यहाँ देखिए लौह चुंबकीय पदार्थ है तो ये कोबाल्ट से पहले इसको दिखाया गया है, निकल को कोबाल्ट से पहले दिखाया गया, एकदम ध्यान में रखिएगा, किससे पहले दिखाया गया तो कोबाल्ट से पहले दिखाया गया, तो ध्यान में रखिएगा बेटा, कोबाल्ट से पहले, ठीक है, निकेल को दिखाया गया, तो ये इंपॉर्टेंट है आपको। और मेंडल आपको न्यूलैंड ने क्या किया कि न्यूलैंड ने क्या किया था आपको कि फेरस को कोबाल्ट और <coughs> निकेल के साथ ना रख करके या क्लोरीन और फ्लोरीन के साथ रख दिया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, निम्न में से कौन सा कथन सही है। सीओ को सीओ टू को शुष्क बर्फ के रूप में जाना जाता है, एकदम सही है। सीओ टू गैस चूने जल को दुधिया करता था, ये भी सही है, क्योंकि ये देखिए कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जोड़ दीजिए तो ये बना लेगा कैल्शियम कार्बोनेट बना लिया, तो ये भी आपको सही है, दुधिया रंग होगा, कैसा होगा, दुधिया इसका रंग हो जाता है। चलिए बेटा, कैल्शियम कार्बोनेट को अकेले गर्म करने पर सीओ टू गैस प्राप्त होता है, तो ये भी सही है। तो आपको क्या होगा, तो एक शुष्क बर्फ के रूप में जाना जाता है, सही है। सीओ टू को शुष्क बर्फ के रूप में जाना जाता है, सीओ टू को सीओ टू गैस चूने जल को दुधिया कर देता है, ये तो हंड्रेड परसेंट सही है बेटा, ठीक है, सब सत्य है। आंसर क्या होगा, बी नंबर होगा। आंसर क्या होगा, बी नंबर आपका हो जाएगा, सभी सत्य हैं। ध्यान दीजिए बेटा, हथेली पर रखने पर निम्न में से कौन सा पिघल जाता है? आप सब बच्चों को पता है कि हथेली पर लेने पर, ठीक है, हथेली पर लेने पर क्या क्या पिघल जाएगा। हथेली पर लेने पर, ठीक है, लेने पर आपको गैलियम और सीजियम पिघल जाता है। गैलियम और सीजियम क्या होगा, पिघल जाता। बहुत इंपॉर्टेंट है आपको, पिघल जाता है, ये बार बार मैं बताता रहता हूं बच्चे, ठीक है। द्रव धातु की बात करेंगे तो द्रव धातु केवल कौन है, तो मरकरी है। मरकरी सभी तापमान पर आपको मरकरी होगा। लेकिन द्रव धातु की बात करेंगे तो द्रव धातु कौन होगा, तो द्रव धातु केवल और केवल ब्रोमीन होगा, ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, तो आंसर हो जाएगा गैलियम और सीजियम। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है। डैश तुलनात्मक रूप से उष्मा का कुचालक होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ये जो है आपको पता है कि लेड और मरकरी, ठीक है, आपको उष्मा का कुचालक होता है। बच्चे सबसे ज्यादा कुचालक उष्मा का कौन होगा, मरकरी, उसके बाद कौन होगा, तो लेड होगा। मरकरी आपको पता है इसका इसका जो है आपको उष्मीय चालकता लगभग होता है चौदह चार पॉइंट तीन, ठीक है, किलो चार पॉइंट तीन वाट पर मीटर स्क्वायर होगा। जबकि आपको लेड का कितना होता है तो चौदह पॉइंट, ठीक है, चौदह पॉइंट सिक्स, ठीक है, चौदह पॉइंट सिक्स आपको वाट पर मीटर स्क्वायर होता है। तो बेटा आपको याद रखना है कि मरकरी आपको तुलनात्मक रूप से क्या होता है, तो तुलनात्मक रूप से मरकरी और लेड जो है या उष्मा का कुचालक होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, नाइक्रोम किस मिश्र धातु का बना होता है? तो नाइक्रोम जो है, नाइक्रोम जो है किस मिश्र धातु का बना होता है? तो यहाँ निकेल क्रोमियम और निकेल क्रोमियम और क्या होगा तो बच्चे नाइक्रोम जो है निकेल क्रोमियम, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर, निकेल क्रोमियम मैग्नीज और फेरस का बना होता है। निकेल क्रोमियम मैग्नीज और फे, फेरस का बना होता है। नाइक्रोम का उपयोग किसमें करते हैं? तो नाइक्रोम का उपयोग करते हैं, ध्यान में रखिएगा, इसका उपयोग करेंगे विद्युत प्रेस में, विद्युत प्रेस में एक बात हो गई। फिर देखिए, ठीक है बच्चे, इसका उपयोग करेंगे विद्युत प्रेस में, फिर उपयोग करेंगे विद्युत हीटर में, हर जगह इसका उपयोग किया जाता है हीटिंग एलिमेंट के रूप में, विद्युत हीटर में, गीजर में, हर जगह इसका उपयोग करेंगे बेटा। ये हीटिंग एलिमेंट के रूप में यूज होता है, हीटिंग एलिमेंट के रूप में यूज होता है, हीटिंग एलिमेंट के रूप में इसका प्रयोग हम लोग करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ देखिए, निष्क्रिय गैस किस समूह में रखा जाता है? तो एट ए में। बेटा आपको पता अठारहवें वर्ग वर्ग अठारहवें वर्ग में किसको रखते हैं? तो आपको इनर्ट गैसेस को रखते हैं, इनर्ट गैसेस को रखते हैं। और इसमें कौन कौन आता है? इनर्ट गैसेस को रखते हैं। इसमें कौन कौन आता है? तो इसमें आता है, ठीक है, आपको helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन। क्रिप्टन, जेनन और क्या होगा? रेडॉन आएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा, helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडॉन आएगा। ये अक्रिय गैस है बेटा। जेनॉन जो है उसको स्ट्रेंजर गैस कहते हैं। रेडॉन सबसे भारी अक्रिय गैस होता है। आपके वायु आपके वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा अक्रिय गैस पाया जाता है? तो आर्गन पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कैलिफोर्नियम समूह का सदस्य कौन है? बेटा कैलिफोर्नियम जो है वो एक्टिनाइड समूह का सदस्य है। कैलिफोर्नियम आपको एक्टिनाइड में पाया जाता है और ध्यान में रखिए कैलिफोर्नियम आपके एक्टिनाइड में पाया जाएगा। और एक्टिनाइड होता क्या है? एक्टिनाइड्स, एकदम याद रखना है बच्चे, एक्टिनाइड्स आपको पता है फाइव एफ ब्लॉक एलिमेंट है, फाइव एफ ब्लॉक एलिमेंट को कहा जाता है एक्टिनाइड्स। और एक्टिनाइड जब भी चर्चा हम लोग करते हैं तो ध्यान में रखिएगा कि यह जो है, ठीक है, एक्टिनाइड्स होता है, यह जो है आपको क्या होता है बच्चे? तो ये रेडियो सक्रिय तत्व होता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है, रेडियो सक्रिय तत्व होता है, रेडियो सक्रिय तत्व होता है। जबकि हेलाइड जो होगा ये हेलोजेन है, क्या है? हेलोजेन में आता है। और जबकि अक्रिय गैस क्या होगा? तो अठारहवें वर्ग का तत्व, अठारहवें वर्ग का तत्व होता है। हेलोजेन जो है यह सत्रहवें वर्ग का तत्व होता है, सत्रहवें वर्ग का तत्व होता है, एकदम याद रखिए सत्रहवें वर्ग का तत्व होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए बेटा, किसके द्वारा दिए गए तत्वों के वर्गीकरण के अनुसार मूल तत्व को उनकी परमाणु संख्या के अनुसार बढ़ते क्रम में रखते हैं? तो ये आपको मोसले है। मोसले ने आधुनिक आवर्त सारणी दिया था जो परमाणु संख्या पर आधारित है बेटा।
आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी किस पर आधारित है? आधुनिक आवर्त सारणी ये आधारित है परमाणु संख्या पर। किस पर आधारित है? परमाणु संख्या पर यह आधारित है। और ये भी ध्यान में रखिएगा कि आधुनिक आवर्त सारणी में अठारह वर्ग हो गया और सात आवर्त होता है, अठारह वर्ग और सात आवर्त होता है। तो बेटा एकदम ध्यान में रखिएगा, अठारह वर्ग और सात आवर्त होता है। डेबोरिनियर ने त्रिक दिया था, मेंडलीफ ने परमाणु भार के आधार पर तत्वों को व्यवस्थित किया था, न्यूलैंड ने अष्टक नियम दिया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक रासायनिक अभिक्रिया के दौरान अभिक्रियाओं अभिक्रियाओं और उत्पादों के द्रव्यमान का योग योग अपरिवर्तित रहता है, उसे क्या कहते हैं? मैंने बताया था द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। बेटा ये देखिए लेबोजियर ने दिया था, लेबोजियर ने द्रव्यमान संरक्षण दिया था, ध्यान में रखिएगा, लेबोजियर ने द्रव्यमान संरक्षण का नियम दिया था, एकदम याद रखना है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम किसने दिया? तो लेबोजियर ने दिया था, संरक्षण का नियम दिया था, संरक्षण का नियम दिया था किसने? तो लेबोजियर ने दिया था। बेटा मान लेते हैं कि कार्बन ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर रहा है, यहाँ देखिए कार्बन और ऑक्सीजन से अभिक्रिया किया, कार्बन कितना हुआ बारह ग्राम, ऑक्सीजन कितना हुआ सोलह गुना दो यानी बत्तीस ग्राम, कुल मिला के कितना हुआ कार्बन डाइऑक्साइड, ये चौवालीस ग्राम हो गया। यानी उत्पाद अभिक्रियाओं का कुल द्रव्यमान प्रतिफलों के कुल द्रव्यमान के क्या होगा? बराबर होगा, और इसी नियम को द्रव्यमान संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। नेक्स्ट देख बेटा, फिनॉल से प्राप्त होने वाला विस्फोटक क्या है? तो फिनॉल से प्राप्त होता है, याद रखिए टी एन टी टॉलवीन से प्राप्त होता है, टी एन टी टॉलवीन से प्राप्त होता है, टॉलवीन, ठीक है। टॉलवीन को जब हम, ठीक है, आपको सांद्र सल्फ्यूरिक और सांद्र नाइट्रिक अम्ल से अभिक्रिया कराते हैं तो टी एन टी बनता है। बच्चे टी एन जी, ठीक है, ये नाइट्रोग्लिसरीन से प्राप्त होता है, नाइट्रोग्लिसरीन से प्राप्त होगा क्या आपको टॉलवीन ये प्राप्त होता है, टी एन जी प्राप्त होता है। और नाइट्रोग्लिसरीन को या टी एन जी को नोबेल्स ऑयल कहते हैं, नोबेल का तेल कहते हैं, नोबेल्स ऑयल कहते हैं, नोबेल का तेल टी एन जी को कहा जाता है। बच्चे पिक्रिक अम्ल भी प्रमुख आपको क्या है, तो प्रमुख आपको क्या होगा, तो पिक्रिक अम्ल भी प्रमुख, ठीक है, प्रमुख आपको विस्फोटकों में से एक है। लेकिन पूछ रहा है कि ठीक है आपको कौन बनेगा बच्चे, ये पिक्रिक अम्ल ही आपको किससे बनता है? फिनॉल से बनता है, फिनॉल से, फिनॉल से, फिनॉल से बना विस्फोटक, फिनॉल से बना विस्फोटक क्या कहलाएगा? बना विस्फोटक टी एन पी कहलाता है, टी एन पी ट्राइनाइट्रोफिनॉल विस्फोटक ये टी एन पी कहलाएगा, टी एन पी ट्राइनाइट्रोफिनॉल कहलाएगा। और ये प्रभावशाली विस्फोटक होता है, और इसे प्रभावशाली विस्फोटक होता है, प्रभावशाली विस्फोटक होता है। और ये ध्यान में रखिएगा कि ये क्या होगा, तो ये पिक्रिक एसिड होगा, पिक्रिक एसिड होता है बेटा, पिक्रिक एसिड होता है, और ये डेंजरस होता है, इसीलिए आंसर क्या होगा आपका बी नंबर आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, यहाँ देखिए किस ताप पर एच टू ओ का घनत्व अधिकतम होता है, तो आपको पता है बेटा एच टू ओ का घनत्व, एच टू ओ का, एच टू ओ मतलब जल हो गया, जल जो है, जल का घनत्व, जल का घनत्व क्या होगा, चार डिग्री सेल्सियस पर मैक्सिमम होता है, चार डिग्री सेल्सियस पर क्या होगा, महत्तम होगा, महत्तम होगा। और अगर हम फ़ारेनहाइट की बात करें तो फ़ारेनहाइट की बात करें तो याद रखना है कि उनचालीस पॉइंट दो डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। फ़ारेनहाइट में बात करें तो केल्विन में बात करें तो दो सौ सतहत्तर केल्विन पर, और अगर फ़ारेनहाइट पर बात करें तो याद रखिएगा उनचालीस पॉइंट दो डिग्री फ़ारेनहाइट पर आपको क्या होगा, मैक्सिमम जल का घनत्व होता है, मैक्सिमम जल का घनत्व होता है, और आयतन यहाँ पर मिनिमम होगा। नेक्स्ट देखिए बेटा, निम्नलिखित उपग्रह श्रृंखलाओं में किससे किससे भारतीय प्रक्षेपण यान का उपयोग कर करके पहले भारतीय उपग्रह का शुभारंभ किया गया? तो बच्चे सबसे पहले आपको पता है कि आर्यभट्ट का खोज किया गया था। किसका? आर्यभट्ट, आर्यभट्ट का निर्माण किया गया था बेटा। किसका निर्माण किया गया था? आर्यभट्ट का निर्माण किया गया था। लेकिन क्वेश्चन में पूछ रहा है कि उपग्रह श्रृंखला में से किससे भारतीय प्रक्षेपण यान, भारतीय प्रक्षेपण यान कौन है? भारतीय। ये देखिए आर्यभट्ट को भले ही भारत का प्रथम उपग्रह कहा जाता है, लेकिन ठीक है आपको यहाँ पर रोहिणी को सबसे पहले भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा छोड़ा गया था। तो आंसर होगा रोहिणी। एकदम बहुत अच्छा क्वेश्चन है बेटा। यहाँ देखिए क्या कह रहा हूं मैं कि आर्यभट्ट जो है भारत का प्रथम उपग्रह था, भारत का प्रथम आर्यभट्ट भारत का प्रथम उपग्रह था जो उन्नीस सौ पचहत्तर में छोड़ा गया था। उन्नीस सौ पचहत्तर में कोरू कोरू रूस से जाके बैकानूर से इसको हम प्रक्षेपित किए थे। लेकिन कहा रहा है कि भारत भारतीय प्रक्षेपण यान द्वारा सबसे पहले रोहिणी को अंतरिक्ष में स्थापित किया गया था। किसको? रोहिणी को। और इसे इसके लिए सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का प्रयोग किया गया था, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल का प्रयोग किया गया था। तो एकदम याद रखिएगा बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है बायोचिप में क्या होता है? तो बायोचिप में आर एन ए, डी एन ए और प्रोटीन सभी पाए जाते हैं बच्चे। ठीक है, कार्बनिक कंप्यूटर याद रखिएगा, ऑर्गेनिक कंप्यूटर का निर्माण बायोचिप से ही किए जाने की संभावना। ऑर्गेनिक कंप्यूटर और कंप्यूटर का निर्माण, कंप्यूटर का निर्माण निर्माण में आपको सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाएगा? निर्माण में बायोचिप महत्वपूर्ण है, बायोचिप महत्वपूर्ण है, एकदम याद रखिए बायोचिप महत्वपूर्ण है। और इसी के द्वारा आपको क्या होगा, तो निर्माण किया जाएगा किसका? ऑर्गेनिक कंप्यूटर का, कार्बनिक कंप्यूटर का निर्माण किए जाने की संभावना है। तो इसका आंसर हो जाएगा कि biochip is made up from R N A, D N A and protein. चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, इंद्र क्या है? तो इंद्र जो है एक रडार है, भारत का एक रडार सिस्टम है बेटा। इंद्र जो है वो रडार सिस्टम है, याद रखिएगा। इंद्र, इंद्र, राजेंद्र, राजेंद्र, ठीक है, राजेंद्र, ये देखिए राजेंद्र, और एक और लेते हैं बेटा, इंद्र ले लीजिए, राजेंद्र ले लीजिए, और ठीक है एस फोर हंड्रेड लीजिए, हाल ही में हाल ही में रूस से लिया गया रडार सिस्टम है। ये सभी रडार हैं। जबकि आपको पता है मिसाइल कौन होगा, तो पृथ्वी, अग्नि, ये सब मिसाइल होगा। टैंक कौन होगा? भीष्म आपका टैंक है। चालक चालक रहित विमान कौन होगा? तो निशांत आपको भारत का प्रथम चालक रहित विमान है। तो ये सब ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक है बच्चे। पृथ्वी, अग्नि, ठीक है, नाग, ये सब क्या हुआ? मिसाइल हो गया। जबकि रॉकेट लॉन्चर कौन हो गया? तो मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर कहा जाता है पिनाका को, पिनाका को मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर कहा जाता है। तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बच्चे, निम्नलिखित में से कौन सा ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम के संबंध में सत्य है? ये अंतरिक्ष आधारित नेविगेशन प्रणाली है। ग्लोबल, यह चक्रवात की भविष्यवाणी कर सकता है, इन आवाज ये देखिए नक्शे तैयार कर सकता है, यह कार के नेविगेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बच्चे जब भी गगन की बात करते हैं हम लोग, गगन की बात करेंगे या ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम की बात करेंगे, जी पी एस की बात करेंगे, तो यह लोकेशन को प्राप्त करता है। ध्यान में रखिएगा, यह ठीक है, यह यह क्या करेगा, नेविगेशन प्रणाली तो करेगा ही करेगा। इन वाहनों की आवाजाही आवाजाही का नक्शा तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, सही बात है। यह कार में नेविगेशन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यह चक्रवात की भविष्यवाणी कर सकता है, ये गलत है बच्चे। वेदर फोरकास्टिंग, ध्यान दीजिएगा, वेदर फोरकास्टिंग, वेदर फोरकास्टिंग ध्यान दीजिएगा, वेदर फोरकास्टिंग के लिए अलग अलग सिस्टम होता है। जी पी एस का प्रयोग हम लोग नहीं करते, इसके लिए पोलर सैटेलाइट का प्रयोग किया जाता है। पोलर सैटेलाइट का प्रयोग करते हैं बेटा, जी पी एस सैटेलाइट सिस्टम का प्रयोग नहीं करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? ठीक है, आपको याद रखना है कि इसके लिए हम लोग पोलर सैटेलाइट का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट देखिए बेटा, नैनो प्रौद्योगिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो बच्चे नैनो प्रौद्योगिकी ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नैनो मतलब होता है ten to the power minus nine, ten to the power minus nine होता है। तो nano nano technology, nano technology आ, बहुत इंपॉर्टेंट है। वह टेक्नोलॉजी जो ten to the power minus nine के स्तर का हो, ten to power minus nine के स्तर का हो, उसे हम नैनो टेक्नोलॉजी कहते हैं। बच्चे नोरियो तानागुची ने इस शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। बच्चे याद रखना है कि नैनो टेक्नोलॉजी के फादर, नैनो टेक्नोलॉजी के फादर किसको कहते हैं? तो यह याद रखिए बेटा, इसको कहते हैं हेनरिक, तो हेनरिक रोहरर को, हेनरिक रोहरर को, हेनरिक रोहरर को नैनो टेक्नोलॉजी का फादर कहा जाता है, रोहरर को। बच्चे सी एन आर राव को भारत में नैनो टेक्नोलॉजी का पिता कहा जाता है, ठीक है। Father of nano technology in India, father of nano technology in India कहा जाता है। नैनो टेक्नोलॉजी इन इंडिया किसको कहते हैं? तो नैनो टेक्नोलॉजी इन इंडिया कहते हैं किसको? तो एकदम ध्यान में रखिएगा, यह कहते हैं सी एन आर राव को। और नारियो तानागुची ने, ठीक है, सर्वप्रथम नैनो प्रौद्योगिकी शब्द का उपयोग किया था और ये जापान के वैज्ञानिक थे बेटा। और ये देखिए सी एन आर राव हो ही गया। रिचर्ड फैनीमैन ने सबसे अधिक नैनो टेक्नोलॉजी में कार्य किया है। तो किस वैज्ञानिक ने सबसे अधिक नैनो टेक्नोलॉजी में कार्य किया? तो रिचर्ड फैनीमैन ने ही किया है। बच्चे रिचर्ड फैनीमैन ने ही सबसे पहले एक शब्द का प्रयोग किया था कि there is a lot of space in the bottom, ठीक है, इसी के आधार पर नैनो टेक्नोलॉजी को एक आधार प्रदान किया गया था। तो ये ध्यान में रखिएगा, बार बार आपसे क्वेश्चन पूछेगा। चलिए, सतह से सतह पर मार करने वाला, ठीक है, रक्षा मिसाइल कौन है बेटा? तो यहाँ देखिए आपको पता है कि आकाश जो है सतह से सरफेस टू एयर मार करता है, नाग जो है सरफेस टू सरफेस मार करता है, पृथ्वी जो है, ठीक है, सरफेस टू सरफेस मार करता है। बच्चे ये देखिए सरफेस टू एयर मिसाइल मार करेगा। तो यहाँ देखिए सरफेस टू सरफेस दो है, नाग और, ठीक है, पृथ्वी दोनों है बेटा, नाग और पृथ्वी है। तो कह रहा है मिसाइल डिफेंस सिस्टम में मिसाइल कौन है बच्चे? नाग जो है एंटी टैंक बैलिस्टिक मिसाइल है, एंटी टैंक बैलिस्टिक मिसाइल है। तो पृथ्वी ही इसका आंसर होगा। और पृथ्वी मुख्य रूप से तीन वर्जन में अवेलेबल है बच्चे। पृथ्वी का निर्माण उन्नीस सौ, याद रखिए उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। पृथ्वी का निर्माण उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। और ठीक है, पृथ्वी का निर्माण कब किया गया था? उन्नीस सौ अट्ठासी में। और इसका निर्माण उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। और ये ध्यान में रखिएगा कि यह आई जी एम डी पी यानी integrated guided missile development programme के आधार पर यह, ठीक है, इसका निर्माण किया गया था। तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, उंगलियों के निशानों को बहुरंगी सतह पर उभारने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो इसके लिए हम लोग फ्लोरोसेंट पाउडर का प्रयोग करते हैं। इसके लिए हम फ्लोरोसेंट पाउडर का प्रयोग करते हैं, ध्यान में रखिएगा। इसके लिए किसका प्रयोग करेंगे? फ्लोरोसेंट पाउडर का प्रयोग करते हैं जनरली। ठीक है, उंगलियों के निशानों को बहुरंगी सतह पर उभारने के लिए हम लोग फ्लोरोसेंट, ठीक है, आपको पाउडर का ही उपयोग करते हैं। चारकोल जो होता है, ठीक है, कार्बन के आ, कार्बन से चारकोल प्राप्त किया जाता है। बच्चे लकड़ी को जब हम, ठीक है, लकड़ी को जब हम असंतृप्त वायु में जलाते हैं या उसका भंजक आसवन करते हैं तो चारकोल प्राप्त होता है, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सुमेलित कीजिए। देखिए एंथ्रेक्स जो होता है, एंथ्रेक्स किसमें किस कौन सी बीमारी होती है? देखिए निम्नलिखित को कूट कीजिए बेटा, यहाँ पर देखिए ये ये है तो ये नहीं दिया हुआ है। तो एंथ्रेक्स जो है, एंथ्रेक्स रानी खेत, ध्यान में रखिए बेटा, रानी खेत बीमारी, फुट एंड रॉट बीमारी, ये केस किसमें होता है? ऑल एनिमल्स होगा, ठीक है। रानी खेत जो बीमारी होता है वह क्या होता है? चिकन में होता है, चिकन में होता है, ठीक है, चिकन में होता है। मुर्गियों में रानी खेत रोग होता है, मुर्गियों में रानी खेत रोग होता है, एकदम ध्यान में रखिएगा। मुर्गियों में क्या होगा? रानी खेत रोग होता है। और ठीक है, आपको एंथ्रेक्स जो होता है, ध्यान दीजिए बच्चे, इस पर फिर से बात कर रहे हैं, ठीक है। आपको ये देखिए दो दिया हुआ, सिप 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 दो बार दिया हुआ। चलिए थोड़ा सा हिंदी देखते हैं, ठीक है। एंथ्रेक्स रोग जो होता है, ठीक है, भेड़ बकरी है ना, तो यहाँ देखिए foot and rot disease, anthrax जो है सभी पशुओं में होगा, इस तरह से काम कीजिए, सभी पशुओं में। डर्मेटाइटिस, बच्चे डर्मेटाइटिस जो है त्वचा संबंधी रोग है, और डर्मेटाइटिस किसमें होगा? भेड़ बकरी में होगा, भेड़ बकरी दोनों में होता है। रानीखेत मुर्गियों में होगा। फुट एंड रॉड जो है होता है वह, ठीक है, क्या होगा? भेड़ में होगा, यानी पशुओं में होता है बेटा। फुट एंड रॉड जो है भेड़ में होगा, तो ये ध्यान में रखिएगा। चलिए अच्छी बात है बच्चे। एंथ्रेक्स रोग जो होता है ये आपको किसके कारण होगा? तो मैं बार बार आपको बताता रहता हूं कि विषाणु जनित रोग है, विषाणु बोलते हैं, ये जो है जीवाणु जनित रोग है, बेसिलस एंथ्रेसिस के कारण होता है, जीवाणु जनित रोग है। जबकि आपको डर्मेटाइटिस ये त्वचा से संबंधित रोग है, रानीखेत ये विषाणु जनित रोग है, फुट एंड रोड डिजीज ये भी क्या है, तो एकदम याद रखिए फुट एंड रोड डिजीज जो है यह, ठीक है, आपको भेड़ और बकरी में, ठीक है, क्या होता है? जीवाणु जनित रोग होता है, जीवाणु जनित रोग। फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, एंथ्रेक्स जीवाणु से कारण होता है, रानीखेत विषाणु के कारण होगा, फुट एंड रोड ये क्या होगा? जीवाणु के कारण यह रोग होता है, तो बच्चे याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, कह रहा है कि जमुना पारी, ये अच्छा बात है बच्चे, जमुना पारी ये क्या है? तो जमुना पारी एक प्रकार का, ठीक है, एक प्रकार का कहिए, ठीक है, जमुना पारी, ठीक है, हम लोग दूध के लिए पालते हैं ऐसी बकरी का नस्ल। ये देखिए सभी बकरी के नस्ल ही है बेटा, यहाँ देखिए सभी बकरी के ही नस्ल है। जमुना पारी क्या होता है? दुधारू बकरी होता है, यानी जमुना पारी बकरी का हम लोग क्या करते हैं? दूध प्राप्त करने के लिए इसको हम लोग पालते हैं। पश्मीना, ये देखिए बाल या बाल के लिए हम लोग करते हैं बच्चे, जनरली ऊन प्राप्त किया जाता है, ठीक है। पश्मीना का हम लोग जनरली बाल प्राप्त करते हैं, यानी ऊन। सिमरोही मांस प्राप्त करने, सिरोही मांस प्राप्त करने के लिए हम इसको पालते हैं। पश्मीना देखिए बाल, और मलाबा ये खाल के लिए। तो एक तरफ से रिपीट कर रहे हैं, जमुनापारी क्या होगा? दूध, सिरोही ठीक है आपको क्या हुआ? मांस, तो ये ध्यान में रखिएगा। आंसर क्या होगा बेटा इसका?
तो आंसर क्या होगा? ये देखिए यहाँ पर दिया हुआ आंसर, ये देखिए आंसर होगा जमुना पारी। मैंने कहा दूध के लिए एक का चार, तो एक का चार, एक का चार दो जगह पे है। सिरोही, सिरोही किसके लिए? तो बेटा सिरोही जो है अभी तुरंत मैंने बताया मांस के लिए, तो बी का तीन, बी का तीन, तो एक का चार बी का तीन दोनों में है, ठीक है। फिर देखिए पश्मीना जो है आपको बाल के लिए सी का दो, सी का दो, यहाँ देखिए सी का दो, तो आंसर होगा ए नंबर। चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ते बेटा। यहाँ देख लीजिए माइकलसन मोर्ले का प्रयोग किससे संबंधित है बेटा? तो माइकलसन मोर्ले ने आपको पता होगा कि इथर परिकल्पना के पतन को इन्होंने सिद्ध किया था। माइकलसन मोर्ले ने इथर इथर परिकल्पना, पहले क्या पता था बेटा कि जब ठीक है आपको सूर्य की प्रकाश, सूर्य का प्रकाश सूर्य से आता है तो यह एक माध्यम होता है जिसको इथर माध्यम कहते हैं, उससे गुजरते हुए पृथ्वी तक पहुंचता है। बाद में पता चला कि वैक्यूम से गुजरता है, तो इसको प्रूव्ड किसने किया? तो माइकलसन मोर्ले प्रयोग ने प्रूव्ड किया था, ध्यान में रखिएगा, यह हाइगन्स ने दिया था। उस परिकल्पना के पतन का मुख्य कारण कौन था? तो माइकलसन मोर्ले। आपेक्षिकता का सिद्धांत किसने दिया था? तो आइंस्टीन ने दिया था बेटा, आइंस्टीन ने दिया था, ध्यान में रखिएगा आइंस्टीन ने दिया था। व्यतिकरण की घटना ये किसने दिया था? तो व्यतिकरण इंटरफेरेंस यंग ने दिया था, यंग नामक वैज्ञानिक ने। विद्युत चुंबकत्व के सिद्धांत ये दिया था आपको मैक्सवेल ने। किसने दिया? मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकत्व का सिद्धांत दिया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं बेटा, विद्युत क्षेत्र विक्षेपित कर सकता है। यहाँ देखिए ठीक है, एक्स किरण आपको उदासीन होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है, ठीक है, गामा किरण उदासीन होता है, लेकिन बीटा अल्फा किरण जो है इस पर धनात्मक आवेश होता है, धनात्मक आवेश होता है। तो उदासीन को कोई विस्थापित नहीं कर सकता है, जबकि धनात्मक किरण को विस्थापित किया जा सकता है। और यह हीलियम आयन है। कौन सा आयन है? हीलियम आयन है बेटा, एकदम याद रखिएगा। इसरो का प्रमुख प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पर है? तो इसरो इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है? इसरो की स्थापना देख लीजिए एक तरफ से, इसरो की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में, ISRO Indian Space Research Organisation है बच्चे, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। और बच्चे बहुत सारी बातें यहाँ पर है, जैसे ठीक है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? तिरुवनंतपुरम में है। इसरो ठीक है नोदन, ठीक है नोदन कॉम्प्लेक्स कहाँ पर है? महेंद्रगिरी में है। और यहाँ देखिए क्या हुआ, तो क्या कह रहा है प्रक्षेपण केंद्र, इसरो प्रक्षेपण केंद्र शहर को कहा जाता है, क्या कहते हैं शहर को? श्री हरिकोटा, श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में श्री हरिकोटा है बच्चे। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ ठीक है उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे में बच्चे, उन्नीस सौ ठीक है उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी, उन्नीस सौ इकहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी, शहर की स्थापना। बच्चा ये कहाँ पर है? तो पुलिकट झील में स्थित है, आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थित है। तो दो तीन बातें यहाँ याद रखिए। इसरो का जो प्रक्षेपण केंद्र है वो कहाँ स्थित है? तो इसरो का प्रक्षेपण केंद्र वह शहर में है बच्चे। इसरो नोदन केंद्र कहाँ पर है? तो महेंद्रगिरी में। अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहाँ है? तो आ, क्या बोलते हैं अहमदाबाद में है। अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहाँ है? तो अहमदाबाद में। राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र कहाँ पर है? तो ध्यान में रखिए हैदराबाद में है। मास्टर नियंत्रण, ठीक है, मास्टर नियंत्रण सुविधा केंद्र कहाँ पर है? तो दो जगह, कर्नाटक के हासन में और ठीक है आपको कर्नाटक के हासन में और आपको भोपाल में, मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है। यानी मास्टर नियंत्रण केंद्र, एम सी एफ बोलते हैं, मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी, ये कहां पर स्थित है? तो कर्नाटक के हासन में और मध्य प्रदेश के भोपाल में स्थित है। तो बच्चे लगातार मैं डिस्कशन करा ही रहा हूं आप लोगों को, और ये लाजवाब आपका सेशन है बच्चे, एक सौ क्वेश्चन का लगातार बिना रुके बिना झुके लगातार करते रहिए बच्चे। मैं बार बार बोल रहा हूं कि ये जो टेस्ट है वो लाजवाब है, इसके सारे प्रश्नों को का डिटेल्ड सॉल्यूशन आपको, पॉइंट वाइज सॉल्यूशन आपको मिला होगा, आप उसको देखिए, खूब अच्छे तरीके से नोट डाउन कीजिए और बार बार प्रैक्टिस कीजिए। यकीन मानिए आपकी सफलता आप निश्चित रूप से सुनिश्चित होगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।